जवानी में इश्क होना लाजमी है, जवानी में इश्क होना लाजमी है, पर वो इश्क किताबों से हो जाए तो दिल टूटने का जख्म नहीं और कैरियर बनने का पुरस्कार मिलता है। की इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp GROUP को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसे ज्वाइन कर लें। चलिएगा पहला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि in any triangle ABC A plus B plus C into tan A by two plus tan B by two equal to, कह रहा है कि किसके इक्वल होगा, यह है A plus B plus C. अच्छा ये A plus B plus C हो गया, इसकी जगह पे हम क्या रख सकते हैं, टू एस रख सकते हैं, है ना, टू एस रख सकते हैं। भाई ये क्या होता है, सम ऑफ साइड्स है, किसी ट्राइंगल की भुजाओं का सम है, ठीक है। इसके बाद इनटू में आएंगे, देखेंगे यहाँ पे टेन ए बाई टू रखा है तो टेन ए बाई टू का फार्मूला ओपन कर दिया जाए। क्या होता है, एस इंटू, हाँ ए बाई टू है ना, तो ए वाले में फाइन होता है ऊपर, तो एस माइनस बी और एस माइनस सी, और नीचे कॉस होता है तो ये आ जाएगा S into S minus A, ठीक है, plus tan B by two, root लगाया जाए, टेन बी बाई टू का मतलब हो जाएगा एस माइनस सी और S minus A divided by S into S minus B. अब देखिए नीचे से हम देख रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं, देखो एस माइनस सी यहाँ भी है, एस माइनस सी यहाँ भी है, कॉमन ले लें, ले लिया जाए तो यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं। क्या यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं, एक तो टू एस चुपचाप अपनी जगह पर रहने दिया जाए, एस माइनस सी रूट का कॉमन है तो हमने रूट का एस माइनस सी ले लिया कॉमन, और नीचे रूट एस कॉमन ले लीजिए, रूट एस कॉमन ले लीजिए, ले लिया रूट एस हमने नीचे से कॉमन ले लिया, ठीक है। ऊपर बचा क्या है अब हमारे पास, यहाँ बचा एस माइनस बी बटे S minus A plus S minus C निकल चुका है, एस माइनस ए बटे एस माइनस बी, ठीक है। यानी कि अब बचा है हमारे पास, ऊपर बचा रूट के अंदर यहाँ पे बचा है एस माइनस बी बटे एस माइनस ए प्लस, और यहाँ पे बच गया root S minus A divided by S minus B, इतना बचा, ठीक है। अब इसको काट दें तो यहाँ पे रूट एस बचेगा ऊपर, तो ये बन गया two root S, root S हो गया और रूट के अंदर ही एस माइनस सी, यहाँ पे एलसीएम लेते हैं। देखिए एस माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा तो ये बन जाएगा एस माइनस बी, और इधर देखेंगे एस माइनस ए से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा एस माइनस ए का होल स्क्वायर, रूट हट जाएगा, डिवाइडेड बाई रूट के अंदर आ जाएगा कितना, एस माइनस ए और एस माइनस बी। ये दोनों देखिए टू एस की जगह पर जब आप A plus B plus C रखेंगे तो ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, एक तो हमारे पास ये टू है ही पहले से, two into two S, S और एस टू एस हो जाएंगे, और उसकी जगह पर रखेंगे A plus B plus C, तो यहाँ पे ऊपर सिर्फ सी बचेगा, है ना, सी सिर्फ सी बचेगा, तो ये हो गया टू सी, है ना। और रूट के अंदर है हमारे पास कितना, रूट के अंदर है यहाँ पे रूट के अंदर है S into S minus C, S into S minus C, ठीक है, और यहाँ से तो सब निपट गया, सी बाहर निकल चुका है, और डिवाइडेड बाई यहाँ बचा एस माइनस ए और एस माइनस बी, इतना बचा। और ये किसके बराबर होता है, S into S minus C, है ना। ये हमको पता है कि ये हो गया हमारा टू अस्सी, और ये होता है ऊपर देखो कॉस है ना, तो ये होता है cot C by two, two C cot C by two, two C cot C by two, ये कॉट सी बाई टू का सूत्र है, रूट के अंदर S into S minus C बटा S minus A into S minus B. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहले में जो ऑप्शन नंबर होगा वो सी क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलेगा, आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए एक बार बता देंगे आवाज वगैरह क्लियर आ रही है ना, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम तो नहीं? Very good evening all of you. हाँ ठीक है, एक बार वॉइस के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन जरूर दे देंगे, ठीक है, क्लियर आ रही है ना। चलेगा, वन में सी का ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया, ठीक है साहब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं टू। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा था कि इन अ ट्रायंगल एबीसी, कह रहा है एक ट्रायंगल एबीसी है, if angle C is equal to 90 degree. अच्छा देखिए एंगल सी 90 डिग्री है तो हमारे दिमाग में क्लिक कर जाना चाहिए क्या कि जो angle A plus angle B होगा वो कितना होगा, वो भी 90 डिग्री होगा, क्योंकि किसी ट्रायंगल के तीनों एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है, 180 होता है। अगर सी 90 डिग्री हो गया तो ए प्लस बी भी क्या होगा, 90 डिग्री होगा। और हमें वैल्यू किसकी निकालनी, टेन ए बाई टू की। टेन ए बाई टू के लिए देखिएगा हम यहाँ पे ए है हमारे पास और बी है और सी है। हम चाह रहे हैं कि ऊपर साइन ए बाई टू बने, साइन ए बाई टू बने मतलब कि अगर हम ए की जगह पे ए के रख दें, के साइन ए, बी की जगह पे के साइन बी, सी की जगह पे के साइन सी, तो मुझे उम्मीद दिख रही है कि ऊपर टेन ए बाई टू है ना, तो ऊपर साइन ए बाई टू बनना चाहिए, नीचे क्या बनना चाहिए, कॉस ए बाई टू। तो उम्मीद दिख रही पहले ऑप्शन से, और हम पहला ऑप्शन ट्राई करके देखते हैं, है ना, पहले ऑप्शन को ट्राई किया जाए। तो साइन रूल से हम इसकी जगह पे क्या रख सकते हैं, ए की जगह पे पहला ऑप्शन देखते हैं, by option A, option A, A बटे में लिखा है बी प्लस सी, है ना। ए की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, के साइन ए, के साइन ए, और नीचे रख सकते हैं के ले लो कॉमन, के साइन बी, के साइन बी, तो हमने के ले लिया कॉमन, तो ये हो गया हमारा साइन बी और प्लस के साइन सी, और साइन सी का मान दिया 90 अंश, तो ये साइन 90 लग दी, रख दीजिए, लगे हाथ, है ना, ये काट दिया जाए, ठीक है। ऊपर क्या है हमारा साइन ए, अच्छा, और नीचे कितना हो जाएगा भाई, ये साइन बी हो जाएगा। साइन बी, बी की जगह पे हम रख सकते हैं 90 माइनस ए, है ना, ए में कन्वर्ट हो जाए पूरा। एंगल बी, देखिए यहाँ से बी कितना मिल जाएगा, 90 माइनस ए, और साइन 90 का मान 1 हो जाएगा। ये डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये साइन ए आ जाएगा डिवाइडेड बाई कॉस ए, Cos A plus one. अब हाफ एंगल में चेंज कर दिया जाए, ऊपर भी साइन को हाफ एंगल में चेंज कर दिया जाए, two into sine A by two और कॉस ए बाई टू, और नीचे हाफ एंगल में जब हम चेंज करेंगे तो ये आ जाएगा two cos square A by two minus का वन, है ना, और प्लस वन वहां पहले से है। अब देखिएगा, अब देखो ये प्लस वन और माइनस वन दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, फिर ये टू से टू कट जाएगा, जब ये कट जाएंगे तभी काट पाएंगे, अभी नहीं, है ना। फिर cos A square A by two से एक कॉस ए बाई टू कट जाएगा और ऊपर साइन ए बाई टू बचा, नीचे स्क्वायर था तो एक पावर इसकी बची कॉस ए बाई टू, और ये बन गया हमारा क्या, साइन ए बाई टू बट्टे कॉस ए बाई टू, ये टेन ए बाई टू बन गया, है ना। यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो एकदम सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी कि टू में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए, ठीक है। सी एस से, आ, अरे सर कैसे हो, चलेगा, शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, ठीक है सर, थैंक यू। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री के देखेंगे, कह रहा है कि in a triangle A B C if A is equal to नब्बे। अच्छा, तो देखिए हमने एक, अ, सूत्र पढ़ा था बारहवीं की क्लास में जब हम लोग थे, है ना, दो हज़ार दस वाली किताबें जो लोग पढ़े होंगे, हमने नेपियर की एनालॉगी पढ़ी थी, नेपियर्स एनालॉगी, एनालॉगी ये पढ़ी थी। उसमें क्या था भाई, यहाँ पे tan B minus C by two है ना, तो सूत्र होता था अपने पास, सूत्र क्या होता था, tan tan B minus C बटे दो, बी माइनस सी बटे दो इक्वल टू, यहाँ पे साइड्स होती थी, क्या होता था, बी माइनस सी बटा बी प्लस सी, और यहाँ होता था इन दोनों एंगल के अलावा काट के साथ हाफ एंगल में आता था वो एंगल, तो बी और सी है तो कॉट ए बाई टू आ जाता था, ठीक है। ये वैल्यू हमको निकालनी है, तो बी माइनस सी बटे हो जाएगा बी प्लस सी, और ए का मान कितना है नब्बे, नब्बे बटे दो का मतलब क्या हो जाएगा कॉट पैंतालीस, और कॉट पैंतालीस का मान कितना होता है वन होता है ना, तो बी माइनस सी बटा B plus C into one, तो कितना आ जाएगा बी माइनस सी बटा बी प्लस सी, यानी कि तीसरे में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलेगा, है ना, एक बार क्लास को शेयर कर देंगे सभी लोग, ठीक है, चलेगा। तो यानी कि थ्री में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थ्री का जो बी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। Very good doctor Anju madam बिल्कुल सही, अरुण सर बिल्कुल सही। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे, कह रहा है कि इन अ ट्राइंगल एबीसी, एक ट्राइंगल एबीसी है जहां पे हमको दिया गया है कि ए इज इक्वल टू इतना, बी इज इक्वल टू इतना, सी इज इक्वल टू इतना, then the value of sine A. तो हमसे कह रहा था कि साइन ए की वैल्यू क्या होगी ये बताना है, है ना। क्वेश्चन नंबर चार है। अच्छा, इसमें आ, लास्ट में हम लोगों ने ऑप्शन को संशोधन किया था, डी वाला ऑप्शन जो है हमने नन ऑफ द अबव रखा था, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ द अबव।
चलिएगा, अटेम्प्ट करेंगे इस क्वेश्चन को, है ना। कह रहा था कि इन अ ट्रायंगल एबीसी, एक ट्रायंगल एबीसी है जहां पे हमको साइन ए निकालना है, है ना। ये एक ट्रायंगल है हमारे पास। अब ये देख लीजिए, क्या ये सच में कहीं ऐसा तो नहीं जो भी ट्रायंगल है, देखते हैं इस ट्रायंगल को, सबसे बड़ी भुजा ये हमारी 30 है और इसके बाद है 18, 18 और इसके बाद है 24, है ना। ये हो जाए 24। एक बार हम ये देख लेते हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि अगर इन दोनों को वर्क करें यानी कि एक राइट एंगल ट्रायंगल बन जाए, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल में हमें एरिया निकालना बड़ा आसान हो जाता है, है ना। एक बटे दो बेस इंटू हाइट। तो एक बार इसका देख लेते हैं। तो 24 का स्क्वायर करेंगे तो ये 576 होता है और 18 का करेंगे तो 324 होता है, दोनों को जोड़ देंगे तो ये बिल्कुल सही है, है ना, कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है और इसका राइट एंगल ट्रायंगल का जो एरिया होगा वो क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया होता है एक बटे दो बेस इंटू हाइट। बेस कितना है 24, हाइट कितनी है 18, ठीक है। अच्छा, हमें साइन ए निकालना है तो हमने एक एरिया का फार्मूला और पढ़ा है, क्या होता है एक बटे दो साइन ए निकालना है ना, तो इसके अलावा जो साइड बच रही है वो इंटू में आएंगी। B C sine A equal to एक बटे दो गुणे हो जाएगा चौबीस गुणे अट्ठारह, है ना। हमें यहाँ पे साइन ए निकालना है, ठीक है। चलेगा, एक बटे दो से तो एक बटे दो को काट दिया जाए, साइन ए बराबर ये हो जाएगा हमारा 24 और ये हो जाएगा 18 गुणे अट्ठारह divided by B into C. B कितना है 24 और सी कितना है, सी हमारा 30 है, है ना। तो 24 से तो 24 काट दिया जाए और छह त्रिक अठारह, छः पंचे तीस, है ना। जो साइन ए का वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, तीन बट्टा पाँच आएगा, ठीक है। तो चौथे में कौन सा ऑप्शन सही होगा, none of the above option सही हो जाएगा। चौथे का जो डी ऑप्शन होगा वो करेक्ट होगा, है ना। चलेगा, क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे। क्या कि if R is the radius, ये बताइएगा क्वेश्चन एकदम ओवरली क्वेश्चन है, इसे बताना है आपको, नॉर्मली क्वेश्चन एकदम, है ना। कह रहा है कि if R is the radius of the circum circle, कह रहा है जो कैपिटल आर है वो परिवृत्त की त्रिज्या है of a triangle A B C and delta is its area, है ना, कि डेल्टा जो है उसका एरिया है। तो बताइए संबंध क्या होता है कैपिटल आर बराबर, बताइएगा कैपिटल आर बराबर क्या सूत्र होता है, है ना, बताइएगा इसे थोड़ा सा तेजी से बताइए, दौड़ा के एकदम फटाफट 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 चलेगा। हम्म, बेहतरीन क्वेश्चन। तो ये होता है रिलेशन हमारा ए बी सी, आर बराबर होता है A B C upon four delta, है ना। Capital R is equal to क्या होता है, A B C upon four delta. बिल्कुल सही जवाब आया यहाँ पे अरुण सर का, शानदार सर, है ना। तो पांचवें में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि if three A tree A and B are same sides of the river, है ना, एक नदी के सेम किनारे पे हैं, तो मान लेते हैं कि एक ही किनारे पे हैं, तो ये नदी का एक किनारा है जहाँ पे दो पेड़ हैं, एक पेड़ है हमारा ए और एक पेड़ है अपना अपना बी, ठीक है, same side of the river. From the point C in the river the distance of tree A and B are, है ना, एक पॉइंट सी है इसी नदी पे, है ना, इस नदी पे कहाँ एक पॉइंट सी है जहां से इसकी जो डिस्टेंस है, है ना, वो क्रमशः ए की जो डिस्टेंस है वो 250 है और जो बी की डिस्टेंस है वो 300 है, ठीक है। अच्छा, मतलब कि एक बात तो समझ में आ गई हमको, एक मिनट, हम्म, अब देखेंगे, ठीक है, ये ए के सामने है तो ये साइड ए हो जाएगी, बी के सामने है तो ये साइड बी हो जाएगी। Then तीन सौ metre respectively. If the angle C is in पैंतालीस डिग्री, ये कह रहे हैं कि अगर जो एंगल सी है वो 45 डिग्री है, find the distance between the tree, तो हमको इन दोनों वृक्षों के बीच की दूरी निकालनी है कि ए और बी के बीच की दूरी क्या है, मतलब हमें निकालनी है भुजा सी, है ना, साइड सी निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोसाइन रूल लगाएंगे। कोसाइन रूल मतलब जो एंगल दिया होता है, तो एंगल हमको दिया है कॉस 45 यानी कि कॉस सी, तो कॉस 45 बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A square plus B square minus C square divided by two A B, है ना। अच्छा, कॉस 45 का मान कितना होता है, एक बटे अंडर रूट दो, एक बटे अंडर रूट दो is equal to A square, तो ए है तीन, तीन सौ, तीन सौ का वर्ग कितना हो जाएगा, तो तीन सौ का वर्ग हो जाएगा हमारे पास, बस नौ के आगे चार जीरो बन जाएंगे, ठीक है। हाँ, प्लस बी स्क्वायर ये ढाई सौ है, छः सौ पच्चीस हो जाएगा, छः सौ पच्चीस दो जीरो और आ जाएंगे, माइनस सी स्क्वायर हो जाएगा divided by two A B, two into A, भुजा ए हमको दी गई है तीन सौ और बी दी गई है दो सौ पचास। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसको काट देंगे अंडर रूट दो से, तो यहाँ पे अंडर रूट दो बचेगा, इनका मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पिचहत्तर सौ पिचहत्तर, उसके आगे कितने आ जाएंगे, एक दो तीन जीरो आ जाएंगे, है ना, पिचहत्तर हजार ये आ जाएंगे और अंडर रूट दो इनके साथ रहेगा, इक्वल टू इन दोनों को हम क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, इनको जोड़ लेंगे, है ना। कितना है ये, ये हो जाएगा हमारा नब्बे हज़ार ये है और बासठ हज़ार पाँच सौ ये है, नौ छः पंद्रह, यानी कि ये बन जाएगा हमारा पंद्रह हज़ार, एक लाख बावन हज़ार, एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ रुपये ये बन जाएंगे, पाँच सौ, ठीक है। मल्टीप्लाई कर लिया हमने, माइनस का हो जाएगा सी स्क्वायर है, जीरो जीरो हो जाएंगे, पाँच हो जाएगा और ये दो हो जाएगा और नौ छः पंद्रह हो जाएंगे, ठीक है, माइनस सी स्क्वायर हो जाएगा। इनका मल्टीप्लाई करेंगे, अंडर रूट दो का मान उसने कहा कि एक दशमलव एक चार रख लेना, है ना, एक दशमलव एक चार, तो हम यहाँ पे रखेंगे पिचहत्तर हज़ार गुणे एक दशमलव चार चार, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए माइनस का सी स्क्वायर, ठीक है, इनका मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा सी स्क्वायर को इधर लीजिए, बाकी उसको उधर भेज दीजिए, सी स्क्वायर, और ये एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ में घटा देंगे पचहत्तर पचहत्तर हज़ार में एक दशमलव चार चार से जब हम गुणा करेंगे तो गुणा करने पे ये आएगा एक लाख, एक लाख, ये कितना पंद्रह ये है, पच्चीस सौ ये माइनस ये आ जाएगा हमारा, करिएगा इसे आप, ये इतना आ जाएगा। दोनों को हम जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सब्ट्रैक्ट घटाने पे आ जाएगा चवालीस पाँच सौ आ जाएगा। दोनों का फिर वर्गमूल ले लीजिएगा तो जो वर्गमूल आएगा, देखिए 201 है 210 है, है ना, तो ऐसा लग रहा है कि नॉर्मल 200 तो आएगा आएगा, फिर 4500 है हमारे पास, तो मतलब कि जो सबसे ज़्यादा मोस्ट प्रोबेबल ऑप्शन है भाई सी और डी तो हो ही नहीं सकते, है ना, चूंकि 400 है तो लगभग 200 तो आना आना है, तो इसमें 4500 है तो लगभग ये 10 के आसपास बनेगा जाके, 210 है ना, निकाला भी जा सकता है वर्गमूल भाग विधि से, है ना, इसका तो भाई 10 तो चुपचाप निकाल लीजिए, बाकी इसका दशमलव में निकाल लीजिए। तो सी बराबर जो आ जाएगा वो आएगा वर्गमूल यही आएगा हमारा दो सौ दस दशमलव नौ दशमलव पाँच मीटर आएगा, यानी कि छः का पहला वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिएगा आगे बढ़ेंगे साहब, देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, हाँ छः में ए वाला ऑप्शन सही हो गया, क्वेश्चन नंबर जरूर लिखेंगे। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा, कह रहा था कि a tree stand vertically on a hill side which makes an angle of 15 degree with the horizontal. कह रहा है कि अ ट्री स्टैंड वर्टिकली, एक वृक्ष सीधा खड़ा है, एक वृक्ष को पहले खड़ा कर दिया जाए ऑन द हिल, तो ये हमारी हिल है, ठीक है, ये हिल हो गई, ठीक है, ये पहाड़ी है और एक वृक्ष सीधा खड़ा है, ठीक है, और tree stand vertically on a hill side which makes an angle, जो हिल है वो 15 डिग्री का एंगल बना रही है, ये यहाँ पे 15 डिग्री का एंगल बना रही है, ठीक है, with the horizontal from the point on the ground, points जो ग्राउंड का जो पॉइंट है वहां से 35 मीटर, ये 35 metre down the hill from the base of the tree, the angle of elevation from the top of tree, ये पेड़ हो गया मान लीजिए, यहाँ पे पेड़ बना देते हैं, ठीक है, तो ये जो यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन जो है उन्नयन कोण है वो 60 अंश है। अच्छा ये पूरा एंगल कितना हो गया हमारा, 60 अंश हो गया। अच्छा ये 60 हो गया तो सीधी सी बात यह है कि ये कितना हो जाएगा 45, कितना हो जाएगा? 45। और ये कितना हो जाएगा भाई? ये तो 90 ही होगा, चूंकि सीधा खड़ा होगा तो ये 90 हो जाएगा। ये 45 हो गया, ये 90 हो गया, पूरे में देखिए 60 हो गया, 90 हो गया, तो ये एंगल कितना बचा? 30, 30 डिग्री बचा। हमसे पूछा है the height of the tree, है ना, हाइट ऑफ द ट्री हमें निकालना है, हाइट ऑफ द ट्री यानी कि पेड़ की ऊंचाई निकालनी है। तो देखिए ये ट्राइंगल देख रहे हैं ना, इस ट्राइंगल में आप नाम दे दीजिए ए बी सी और ये डी। ए बी सी डी में आप छोटा वाला ट्राइंगल देखिए, in triangle A C D, in triangle A C D, त्रिभुज ए सी डी में आप लगा दीजिए साइन रूल। साइन रूल क्या होता है? साइन रूल क्या होता है? पहले तो आप साइड लीजिए, है ना। हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है C, height of the tree. Height of the tree कितनी है? ये वाली हमें निकालनी है, ये निकालनी है एच, है ना। लगा दीजिए इसमें आ, साइन रूल लगाइए, मिल जाएगा। दो एंगल पता है, एक साइड पता है, आराम से निकाला जा सकता है। देखिएगा ये 35, भाई ये भुजा और उसके सामने का एंगल लो, उसका सामने का एंगल कितना है 30, इसका साइन लो तो साइन 30 हो जाएगा, ठीक है, साइन 30 इक्वल टू। अब आ जाइए आप इस एंगल के सामने, तो इसके सामने की भुजा क्या है? एच, एच मतलब वही पेड़ की ऊंचाई, एच इक्वल टू साइन 45, साइन 45 हो गया। अच्छा, इसका मान साइन 30 का मान जब एक बटे दो रखेंगे तो ऊपर मल्टीप्लाई होगा, एक बटे दो नीचे रखेंगे एक बटे दो, दो ऊपर चला जाएगा, 35 दूनी हो जाएगा ये 70 इक्वल टू, और ये हो जाएगा साइन 45 का मान एक बटे अंडर रूट दो, तो अंडर रूट दो ऊपर चला जाएगा, अंडर रूट दो एच हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे अगर हमको एच निकालना है, हम क्या करेंगे, ये 70 हो गया, 70 बटे अंडर रूट दो को ले आएंगे, इक्वल टू एच हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, रेशनलाइजेशन कर देंगे हर का, है ना भाई आंसर तो आ चुका है लेकिन रेशनलाइजेशन करने के बाद ही मिलेगा। तो 70 बटे अंडर रूट दो और ऊपर नीचे अंडर रूट दो से गुणा, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा भाई, नीचे आज ये आ गया 70 अंडर रूट दो बटा दो, इसको काट दिया जाए तो ये आ जाएगा 35 अंडर रूट दो मीटर, है ना। यानी कि हाइट ऑफ द ट्री जो होगी वो कितनी होगी, 35 इंटू रूट टू मीटर, यानी कि सेवन का जो ऑप्शन नंबर सही होगा वो सी सही होगा, है ना। चलिएगा आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। क्लियर हुआ ना ये? आगे बढ़ते हैं साहब, क्वेश्चन नंबर देखते हैं 8। कह रहा है कि if any triangle A B C, कह रहा है कि एक ट्राइंगल है हमारे पास, एक त्रिभुज है ए बी सी में, हमसे कह रहा है कि B square sine two C plus C square sine two B किसके बराबर होगा। चलिएगा, in triangle A B C, त्रिभुज ए बी सी में देखिएगा, त्रिभुज ए बी सी में, हाँ सातवें में ए सही हो, सी सही होगा सर, बिल्कुल सही है। चलिएगा सर इसे अटेम्प्ट करिएगा अरुण सर, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि B square sine two C, B square sine two C plus C square sine two B. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे सब टू बी टू सी है और यहाँ पे देखिए सिंगल एंगल आ रहा है, मतलब कि बाई टू करना है इनको, मतलब तोड़ लिया जाए। तो ये आ जाएगा बी स्क्वायर और इन टू साइन टू सी को तोड़ देंगे तो आ जाएगा two sine C into cos C plus इसके साथ भी सी स्क्वायर और आ जाएगा ये two sine B cos B. ठीक है। अच्छा, साइन रूल हमने पढ़ा है, साइन रूल हमने पढ़ा है क्या? साइन रूल हमने पढ़ा है A by sine A equal to B by sine B equal to C by sine C, sine C है ना, इक्वल टू होता है के, ये पढ़ा है हमने। अच्छा, यानी कि और इसका अपोजिट भी पढ़ा है हम लोगों ने, है ना। ये भी कह सकते हैं कि क्या साइन ए अपान जो यूज करेंगे वही यूज करेंगे हम ना, ऊपर वाले को नहीं यूज कर रहे, इसे यूज कर रहे हैं, थोड़ा रखना आसान होगा। Sine B upon B equal to sine C upon C equal to K. ठीक है, अब एक छोटा सा काम करते हैं, जहां पे साइन सी है वहां पे क्या रख सकते हो, सी के, और जहां पे साइन बी है वहां क्या रख सकते हो, बी के। यहां से देखिए इनसे बी के मिल जाएगा और इससे सी के मिल जाएगा, रखते हैं यहाँ पे। तो एक काम करें हम यहाँ पे, ये है B square into two sine C की जगह पे क्या रख दिया हमने, सी के, और ये कॉस सी अपनी जगह पे है, प्लस टू को चुपचाप रहने दिया जाए, टू सी स्क्वायर और साइन बी की जगह पे हम रख देंगे बी के, और साथ में है हमारे पास कॉस बी। अब देखिए दो यहां से कॉमन ले लें, दो कॉमन लीजिए, बी कॉमन लीजिए, सी कॉमन लीजिए, के कॉमन लीजिए। यहां क्या बचा, देखिए सी के तो कॉमन निकल गया, दो भी कॉमन ले गए, यहां बी बचा, बी कॉस सी प्लस यहाँ पे सी कॉस बी, और ये आपने पढ़ा होगा क्या, B cos C plus C cos B, ये ए के बराबर होता है, भुजा ए होती है ये, है ना। तो कितना आ जाएगा टू बी सी के इंटू ए, इसकी जगह पे क्या रख सकते हैं, ए रख सकते हैं। अच्छा, अब ए यहां से देखिए क्या आएगा, यहां से ए आएगा, अगर यहां से आप इन दोनों अनुपातों से ए निकालेंगे तो ए बराबर क्या आएगा, साइन ए बटे के। फिर से कन्वर्ट कर दिया जाए, के को हटाना है, है ना। इसकी जगह पे हम क्या रख सकते हैं भाई, ए की जगह पे हम रख सकते हैं साइन ए बटा के, के से के को काट दीजिए, ये हो जाएगा two B C sine A, two B C sine A. Eighth में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, एट्थ का जो बी होगा करेक्ट होगा, बिल्कुल सही जवाब सर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखा जाए नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन।
कह कि in any triangle A B C, कोई एक ट्राइंगल ए बी सी है जहां पे ए इतना है, बी इतना है, सी इतना है, then the value of cos B by two. अच्छा देखिएगा यहाँ पे कॉस बी बाई टू, चूंकि हमको पता है, एक बात तो पता है कि अगर हमें कॉस बी बाई टू निकालना है तो इसका सीधा सा सूत्र है हमारे पास, अगर तीनों भुजाएं दी गई हैं तो हम इसे निकाल सकते हैं S into S minus B, और जो साइड यहाँ माइनस में आती है उसके अलावा जो दोनों साइड बचती हैं वो इंटू में आती हैं। मतलब हमें अगर एस मिल जाए, ए बी सी तो हमको पता है, है ना, ए बी सी तो गिवन है, तो हमको अगर यहाँ से एस पता चल जाए तो हम इस कॉस बी बाई टू को निकाल सकते हैं। तो एस बराबर कितना आ जाएगा, सभी भुजाओं का सम कर लीजिए, है ना, सेमी पेरीमीटर होता है सोलह प्लस चौबीस प्लस बीस, अब बटा कितना हो जाएगा दो, तो सोलह और चौबीस कितने हो जाएंगे भाई चालीस, और ये चालीस और बीस कितने हो जाएंगे साठ, साठ बटा दो कितना आ जाएगा तीस। निकाला जाए इसको, ये आ जाएगा डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा भाई तीस, एक तो थर्टी हो जाएगा इंटू एस माइनस बी, यानी कि तीस माइनस चौबीस, तीस माइनस चौबीस का मतलब हो जाएगा छः, ए इंटू बी, ए कितना दिया गया है हमको सोलह, अब बी कितना दिया गया है चौबीस। अब काट देते हैं, जो कट रहा हो, जो नहीं कटेगा उसे बचाया जाएगा। ये छः कन्नम छः, छः चौका चौबीस हो जाएगा, है ना। फिर इसे काट दिया जाए, अब दो से काट दिया जाए, एक तो ये तीस हो गया हमारे पास, और तीस माइनस चौबीस छः हो गया और सोलह हो गया, और यहाँ पे ए इंटू बी, ए कितना है सोलह। अच्छा हो, जो भुजा होती है वो उसके अलावा रखते हैं ना, इस यहाँ बी है ना, यहाँ सी रखते हैं, यहाँ सी आ जाएगा, ठीक है ठीक है, हाँ यहाँ पे आ जाएगा बीस, ठीक है। अब काट दिया जाए, वही तो वर्गमूल से बाहर नहीं निकल रहा था, है ना। चलिए काट दिया जाए भाई, जो कट रहा होगा उसे काटा जाए। एक तो पहले सीधी सीधी बात है कि जीरो जीरो दोनों के काट दिए जाएं, ठीक है। फिर इसे काटा जाए, दो तीन छः हो जाएंगे, दो अट्ठे सोलह हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे दो बचा हुआ है, है ना, तो ऊपर कितना हो जाएगा, ऊपर तो तीन गुणे तीन यानी कि तीन आ गया, नीचे आठ दूनी सोलह हो गए, सोलह का चार आ गया ना, तीन बटा चार। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, नाइन का जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ में बी ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है सर, आगे बढ़ा जाए, चलिए हम्म आगे बढ़ते हैं साहब। क्वेश्चन नंबर दस था और वो कह रहा था कि A plus B plus A plus B minus C cot B by two equal to क्या होगा, है ना, कौन सा ऑप्शन सही होगा। ए बी सी डी करके चार ऑप्शन दिए गए थे। चलिएगा, A plus B plus C की बात अगर थोड़ी सी हम बात यहाँ पे कर लें अगर हम इसको a plus B plus C है ना तो इसकी जगह पे हम क्या रख सकते हैं? एक हमने ये पढ़ा है कि टू एस बराबर क्या होता है? A plus B plus C. अगर हम यहाँ से ए प्लस बी निकालना चाहें तो क्या आ जाएगा? टू एस माइनस सी, यानी कि इसी जगह पे हम रख सकते हैं जहाँ ए प्लस बी है उसकी जगह पे हम रख सकते हैं टू एस माइनस सी, और ये माइनस सी पहले से वहाँ बैठा है एक, है ना। फिर ये क्या है? कॉट बी बाई टू। तो कॉट बी बाई टू का मतलब क्या होता है कि वो सूत्र रख दिया जाए यहाँ पे। कॉट बी बाई टू होता है S into S minus B divided by cot B by two, है ना। एस माइनस बी हो जाएगा, डिवाइडेड बाई आ जाएगा एस माइनस ए और एस माइनस सी, ठीक है। चलिए यहाँ पे आ, एक मिनट आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए two S minus two C हो जाएगा, तो एक काम करें हम यहाँ से इसे कॉमन निकाल लेते हैं। क्या टू को कॉमन ले लें तो एस माइनस सी बचेगा, और जो ये एस माइनस सी बच रहा है इसको अंदर ले जाओ, रूट के अंदर ले जाओ। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, टू कॉमन लिया, ये हो गया two S minus two C, two लिया common, S minus C, S minus C को रूट के अंदर ले जा रहे हैं, तो एस वहां पहले से है, एस माइनस बी पहले से है, और एस माइनस सी जब रूट के अंदर जाएगा तो ये हो जाएगा एस माइनस सी का स्क्वायर और divided by S minus A और हो जाएगा एस माइनस सी। इसको इससे काट देंगे, एक घट जाएगा। ऊपर देखो अगर हम एस माइनस सी उसे दे दें, एक S minus S minus A ऊपर नहीं ऊपर गुणा कर दिया तो ऊपर डेल्टा बन जाएगा, है ना भाई। एस माइनस ए से ऊपर और नीचे गुणा कर दीजिए तो नीचे एस माइनस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर एस माइनस ए आ जाएगा, तो root S into S minus A, S minus B, S minus C, ऊपर तो बन गया डेल्टा और नीचे क्या बन गया एस माइनस ए, है ना। अच्छा देखिए यहाँ पे दो ये ऑप्शन जो है A plus B plus C cot B by two, इसके आने का प्रश्न नहीं उठता, है ना। यहाँ पे बी ऑप्शन हो सकता है या फिर सी ऑप्शन हो सकता है, इन दोनों में से कोई हो सकता है। ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे देखो a plus B minus C cot B by two, तो ये दोनों तो बराबर हो ही नहीं सकते, तो पहला ऑप्शन तो रिजेक्ट हो गया, क्योंकि देखिए यहाँ भी cot A by B by two है और कॉट बी बाई टू यहाँ भी है, तो ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, क्योंकि यहाँ पे भुजाओं a plus B minus C दिया है और यहाँ पे a plus B plus C दिया है, तो ये दोनों नहीं हो सकते, या तो ऑप्शन बी हो सकता है और या तो ऑप्शन सी हो सकता है जो इसके इक्वल हो, है ना। तो हम ऑप्शन नंबर सी को ट्राई कर रहे हैं, बी को भी आप ट्राई कर सकते हैं, चलेगा। देखिए यहाँ पे क्या है, a plus C, A plus C की जगह पे हम रख सकते हैं टू एस माइनस बी, वही सेम, तो ये हो जाएगा टू एस माइनस का बी, माइनस बी वहां पहले से बैठा है तो टू बी हो जाएंगे, और यहाँ पे कॉट सी बाई टू है, कॉट सी बाई टू को आप लिख सकते हैं क्या, S into S minus C divided by S minus A और एस माइनस बी। चलिए टू को रखने दीजिए बाहर, टू को रहने दीजिए बाहर, और एस माइनस बी का होल स्क्वायर ले जाइए अंदर, रूट के अंदर जाएगा तो यहाँ तो एस है और यहाँ एस माइनस सी है। और देखिए एस माइनस बी का होल स्क्वायर अंदर जाएगा, नीचे वाले से काट देगा इसको। तो हमारे पास क्या बचेगा? एक एस माइनस बी ऊपर वाला बचेगा, नीचे वाला कट जाएगा। और डिवाइडेड बाई कितना आ गया? एस माइनस ए सेम आ गया जो उस ब्रैकेट में आया था। देखिए वहाँ पे जो आया था वही सेम यहाँ पे भी आ गया है है ना? अगर आप करना चाहें तो वही कर सकते हैं, दोनों मल्टीप्लाई कर सकते हैं एस माइनस ए से तो ऊपर हमारा टू डेल्टा बन जाएगा और नीचे एस माइनस ए आज़ाद हो जाएगा। यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो जो दसवें में आ रहा था वही सेम कहाँ पे, दसवें के सी वाले विकल्प में भी सेम आ रहा है। तो टेंथ में, टेन में कौन सा सही हो जाएगा? बी वाला जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चलेगा। तो टेंथ में सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बिल्कुल सही अरुण सर, शानदार तरीके से आप जवाब दे रहे हैं, बेहतरीन। ये होता है पार्टिसिपेशन, एक्टिव पार्टिसिपेशन, है ना। चलिएगा, अब आप प्रश्न को हल करेंगे तभी मजा आएगा आपको। आप पढ़ने वाली उम्र में नहीं रहे आप सभी, है ना। अब आपको बस प्रश्नों को हल करना है, आपको साथ में प्रैक्टिस जारी रखनी है, लगातार करते रहना है। देखिए लिखा हुआ टेन ए बाई टू पाँच बटे छः है और टेन सी बाई टू दो बटे पाँच है। हमको निकालना है ए बी सी के बीच में रिलेशन। हमको पता है कि टेन ए बाई टू और टेन सी बाई टू दोनों जो है वो डायरेक्ट कनेक्टेड होते हैं किससे, भुजाओं से, है ना। हमारे पास एक रिलेशन है जो उसकी सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर और भुजाओं के बीच में रिलेशन होता है। तो एक काम करते हैं, हम इन थोड़ों में दोनों में थोड़ा सा काम कर लेते हैं, हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, है ना। हमको रिश्ता तो निकालना ही है। देखिए एक तो tan A by two multiply कर दीजिए टेन सी बाई टू से, है ना। एल एच एस का मल्टीप्लाई एल एच एस से, आर एच एस का मल्टीप्लाई आर एच एस से, पाँच बटे छः का मल्टीप्लाई से कर दीजिए दो बटे पाँच से, पाँच से पाँच काट दीजिए, यहाँ पे दो एक अन्नम दो, दो तैया छः हो जाएंगे। और ये टेन ए बाई टू है, रूट के अंदर इसको ले आओ, रूट के अंदर दोनों के फार्मूले एक्सपेंड किए जाएं, रखे जाएं। ये हो जाएगा S into S minus A और ये आ जाएगा S into S minus C. ऊपर साइन होता है, नीचे क्या होता है कॉस में, आ, नहीं नहीं ऊपर, अरे सॉरी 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 साइन है ना ऊपर, हाँ। तो क्या हो जाएगा भाई, जो एंगल होता है उसे छोड़ देते हैं, ये हो जाएगा एस माइनस बी और एस माइनस सी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा S minus A S minus B divided by, ठीक है, नीचे कॉस आ गया, S into S minus A और S into S minus C हो जाएगा। ठीक है, जो कट रहा है उसे काट दिया जाए, जो बच रहा है उसे बचा लिया जाए। एस माइनस ए से काट दीजिए एस माइनस ए को, एस माइनस सी से एस माइनस सी को काट दीजिए, बराबर में हमारे पास कितना है, एक बटे तीन है, है ना। वैसे ऐसे प्रश्नों के उत्तर आपको याद होने चाहिए, ठीक है। ये बहुत ही मतलब अच्छे क्वेश्चन है। देखिएगा यहाँ पे ऊपर बन गया एस माइनस बी का होल स्क्वायर और नीचे बन गया एस स्क्वायर, एस स्क्वायर, तो ऊपर से वर्गमूल के बाहर निकल के आएगा एस माइनस बी और नीचे से निकल के आएगा एस।
अब क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री एस माइनस का three B equal to S, S वाला इधर ले और थ्री बी को उधर भेज दीजिए या यहीं रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये आ जाएगा, ये इधर हो जाएगा, देखो थ्री एस है, इधर एक एस आके घटेगा टू एस हो जाएगा, two S minus three B equal to zero. और एस की जगह पे एस क्या है, पेरीमीटर हो गया, तो पेरीमीटर क्या होता है, A plus B plus C minus का three B equal to zero. तो ये हो जाएगा ए प्लस थ्री बराबर कितना, बी घट जाएंगे, ए प्लस सी बराबर एक बी घटेगा तो टू बी हो जाएगा, माइनस के रहेंगे इधर, इनको ट्रांसफर कर दीजिएगा। अब आपको पता है कि अगर क्या हो, टू बी बराबर हो जाए A plus C, it means कि A B dot dot C in A P, है ना, ए बी सी क्या है, ए पी में दिए गए हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 11 का बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 11 में बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। वेरी बहुत ही बढ़िया अरुण सर, शानदार, है ना, बी वाला ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे, कह रहा है कि let the angle A B C of a triangle A B C. अच्छा, कह रहा है कि angle A, angle B, angle C ये ए पी में दिए गए हैं, है ना। कौन, angle A, angle B, angle C dot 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 in A P. और आपको पता है कि अगर एंगल ए पी में है तो बीच वाले का जो दो गुना होगा दोनों के सम के इक्वल होता है ना, कि टू बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, ए प्लस सी हो जाएगा। ठीक है, चलिएगा टू बी बराबर ए प्लस सी। और एक आपने रिलेशन पढ़ा है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है वो कितना होता है, 180 अंश होता है। तो ये A plus B plus C बराबर होता है 180। अच्छा, जहाँ पे ए प्लस सी है वहाँ पे हम रख सकते हैं B, two B, two B, तो टू बी और एक बी मिला के कितने हो जाएंगे, तीन बी हो जाएंगे, बराबर कितना हो जाएगा, 180 अंश काट देंगे तो ये 60 आ जाएगा, यानी कि जो कोण बी आ जाएगा वो 60 अंश आ जाएगा। अच्छा, और एक साइन रूल हमने पढ़ा है, चूंकि अनुपात दिया है ना दो भुजाओं में, तो ये बी अनुपात सी बराबर हो जाएगा क्या, according to sine rule sine B बटा साइन सी के इक्वल हो जाएगा। और यहाँ पे रखेंगे हम अंडर रूट तीन और यहाँ रखेंगे अंडर रूट दो, बी अनुपात सी अंडर रूट तीन बटे अंडर रूट दो, साइन बी साइन साठ है ना, साइन साठ और बट्टे में आ जाएगा कितना, साइन सी, है ना। अब अगर हम साइन सी बराबर निकालना चाहें, यहाँ पे साइन सी बराबर तो ये आ जाएगा अंडर रूट दो बटे अंडर रूट तीन इंटू साइन साठ की वैल्यू रख दिया जाए, वो होती है अंडर रूट तीन बटे दो, इसको दोनों को काट दिया जाए साइन सी, देखो ये ऊपर लिखा अंडर रूट दो, नीचे लिखा है दो, है ना? तो हम अंडर रूट दो दो को लिख सकते हैं, अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट दो, काट देंगे तो एक बटे अंडर रूट दो आ जाएगा। यानी साइन सी बराबर आ जाएगा एक बटे अंडर रूट दो, साइन में किसका मान होता है एक बटे अंडर रूट दो? पैंतालीस का। अब एंगल सी जो है वो 45 डिग्री हो गया और एंगल बी 60 डिग्री हो गया, तो हमको अगर एंगल ए निकालना है तो कैसे निकालेंगे? 180 से घटा देंगे इन दोनों को जोड़ के, है ना? तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 180 माइनस साठ और चालीस सौ, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच घटा देंगे तो कितना आ जाएगा? पिचहत्तर डिग्री आ जाएगा एंगल ए, है ना? तो बारहवीं में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ट्वेल्थ में ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आया यहाँ पे राहुल जी का। राहुल सर शानदार। आगे बढ़ते हैं सब। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि इफ आर कैपिटल आर और स्मॉल आर, है ना, कैपिटल आर जो होती है हमारी वो परिवृत्त की त्रिज्या होती है और स्मॉल आर जो होती है अंतःवृत्त की त्रिज्या होती है। कह रहा है कि कैपिटल आर जो है सरकम सर्कल की रेडियस है और इन सर्कल की जो रेडियस है वो स्मॉल आर है। तो कह रहा है कि इन दोनों के बीच में जो आर बराबर होता है वो सूत्र क्या होता है? आर बराबर बताइएगा क्या फार्मूला होता है? तो आपने पढ़ा होगा कि आर बराबर होता है क्या, four R sine A by two sine B by two और साइन सी बाई टू, है ना। ये सूत्र होता है हमारा। स्मॉल आर बराबर कितना, four R sine A by two, sine B by two और साइन सी बाई टू। तो बारह में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर बारह में ऑप्शन सही हो जाएगा बी सही होगा ना। क्वेश्चन नंबर बारह में जो ऑप्शन सही होगा कौन सा सही होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा, है ना। यही तो पढ़ा है, फोर आर बराबर sine A by two, sine B by two, sine C by two, है ना। चलिएगा, हाँ क्वेश्चन नंबर तेरह में ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? बारह नहीं तेरह है, ठीक है, बी वाला ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही जवाब सर, शानदार तरीके से बेहतरीन अंदाज में। चलिएगा, बारह में सी सही था, बिल्कुल सही है। एक छोटा सा क्वेश्चन है ये, बताइएगा इसमें क्या सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये कह रहे हैं कि इन ट्राइंगल एबीसी, एक ट्राइंगल एबीसी है जहां पे बी जो है वो नाइन हंड्रेड है दिया गया है और एक छोटी सी बात दी गई है, ये बी है, बी कितना दिया गया है, सौ डिग्री दिया गया है और ये सी पॉइंट है और ये ए पॉइंट है और ये बताया गया है कि जो बी सी है वो सी ए के बराबर है, बी सी और ए बी ए ये दोनों बराबर हैं और आपको पता है कि equal sides have equal opposite angle, है ना, बराबर भुजाओं के संगत कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये वाला जो कोण है और ये वाला जो कोण है, ये दोनों कोण भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। अगर ये 100 निकल गया तो बचा कितना अब हमारे पास, 80। तो 80 में दो बार डिवाइड कर दीजिए तो ये 40 का हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, 40 का हो जाएगा। यानी कि 14 में जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आया यहाँ पे विनोद सर का, बिल्कुल सही आया है अरुण सर का, शानदार सर। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे।
देखिए क्या कह रहा है कि let A B C be any triangle then A square plus ये दिया हुआ है। चलिएगा, हम जनरली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। हम अगर मान लीजिए कि इस प्रश्न में, है ना, एक तो हम इसको right angle triangle, equilateral triangle में हम इसे सेटिस्फाइड करवाने जा रहे हैं। भुजा ए बराबर भुजा बी बराबर भुजा सी, तो आपको पता है कि इक्विलेटरल ट्राइंगल में ए, बी और सी सभी एंगल बराबर होते हैं और वो सभी क्या होते हैं, 60 अंश होते हैं। ठीक है, जहां भुजाओं का रिलेशन होगा वहां पे हम ए बी सी बराबर रख देंगे दोनों तीनों, और जहां पे कोणों का होगा वहां 60 अंश रख देंगे और इस प्रश्न को हम करने की पूरी कोशिश करेंगे। देखिएगा <clears throat> ये हो जाएगा ए स्क्वायर इंटू, देखिएगा 60 रखेंगे, कॉस 120 माइनस कॉस 120 दोनों जीरो आ जाएंगे कट के, प्लस ये भी हो जाएगा कॉस 120 माइनस कॉस 120, यहाँ भी जीरो आ जाएगा, प्लस ये भी हो जाएगा कॉस 120 माइनस कॉस 120 जीरो आ जाएगा, यानी कि आ जाएगा zero plus zero plus zero, ये आ जाएगा हमारा जीरो, है ना। और जीरो ऑप्शन भी है अपने पास, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, 15 में जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, यानी कि 15 का बी करेक्ट होगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 16। करा एक नदी के पुल के एक बिंदु से नदी के सम्मुख किनारों के अवनमन कोण। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 16 अटेम्प्ट करिएगा इस प्रश्न को। हाँ बिल्कुल सही था अरुण सर। करा एक नदी के पुल के एक बिंदु से नदी के सम्मुख किनारों के अवनमन कोण। हम्म, देखिएगा, एक नदी के पुल के एक बिंदु से, मान लो यहाँ पे पुल है और ये हमारी नदी है, और ये एक नदी का किनारा ये है और एक किनारा ये है, है ना। से नदी के किनारों के अवनमन कोण, अवनमन कोण है तो मतलब कि मामला ऊपर का है, है ना। इस तरह से देखे गए। चलिए, एक एक एंगल जो देखा गया वो देखा गया 45, 30 मान लीजिए एक देखा और दूसरा 45 देखा गया, दूसरे वाले का 45 देखा गया अवनमन कोण। अच्छा, ये आपको एक बात पता है कि कह रहा है यदि पुल किनारों से 3 मीटर की ऊंचाई पर हो, है ना, जो पुल की ऊंचाई है वो कितनी है, 3 मीटर है। अच्छा देखिए, अब आपको पता है कि अगर ये एंगल जो है 45 डिग्री का है तो ये वाला भी 45 का हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, और ये अगर 30 का है तो ये एंगल क्या हो जाएगा हमारा, 30 डिग्री का हो जाएगा। अब देखिए ये 45 है तो इसका मतलब क्या है कि ये वाली भुजा और ये वाली भुजा दोनों बराबर हो गई, इधर वाली ये यहाँ तक की, तो ये 3 हो जाएगी, है ना। ये कितनी हो जाएगी, 3। बस इसमें लगा दीजिए, 45 से तो टेन पैंतालीस में लगाओगे तो लंब बटे आधार हो जाएगा, तो लंब और आधार दोनों बराबर हो जाएंगे क्योंकि टेन पैंतालीस का मान 1 होता है, तो ये 3 मीटर है तो ये भी 3 मीटर हो जाएगी। अच्छा, तो यहाँ पे टेन तीस लगा दिया जाए, टेन तीस, लंब कितना दिया गया है? तीन, और ये आधार हमको नहीं पता, इसको हम एक्स मान लेते हैं, एक्स मान लिया हमने, ठीक है। एक बटे अंडर रूट तीन रखेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा तीन अंडर रूट तीन। हमसे कह रहा है नदी की चौड़ाई, तो ये नदी की चौड़ाई ही तो है, ये नदी की चौड़ाई ही तो है, तो नदी की जो चौड़ाई होगी वो कितनी हो जाएगी? वो हो जाएगी हमारी x प्लस थ्री। एक्स कितना दिया गया है? वो दिया गया है, एक्स दिया गया है तीन अंडर रूट तीन और प्लस थ्री, ले लेंगे थ्री को कॉमन, तो रूट थ्री प्लस वन, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया था, आ, पहला ऑप्शन क्या दिया गया था? Three under root three minus का वन दिया गया था। अच्छा, तो इसमें जो option three under root three शायद मुझे लग रहा है कि सी ऑप्शन रहा होगा, जो भी रहा होगा तो वो करेक्ट आंसर माना जाएगा इसका, है ना। तीन इंटू अंडर रूट तीन प्लस वन, इसमें कोई कोई विकल्प सही नहीं है, है ना। और अगर सही करना चाहते हैं तो इसे कर दीजिए, यही ऑप्शन कर दीजिए, यही ऑप्शन कर दीजिए, ठीक है। तीन under root three plus one, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सोलह का जो ए वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, इतने मीटर आएगी, है ना। चलेगा, बिल्कुल सही जवाब अरुण सर, बहुत बढ़िया। चलेगा, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि एक बहुमंजिल भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण तीस अंश और पैंतालीस अंश दिए गए हैं, ठीक है। दोनों भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखिएगा वो क्या कह रहा है, वो कहना चाह रहा है कि एक बहुमंजिल भवन है, तो मतलब अवनमन कोण दिए गए हैं तो इसका मतलब जो बहुमंजिल भवन है वो ऊंचा है, है ना, वहां से देखा जा रहा है। और इधर आठ मीटर छोटा एक भवन है, ठीक है। वहां से ऊपर से देखे गए हैं अवनमन कोण, ऊपर से देखे गए हैं, इसे मिला लिया जाए, ठीक है। तो जो आ, शिखर का देखा गया है, शिखर का वो तीस अंश है, तो ये वाला जो है तीस अंश है, ये तीस है तो लगे हाथ ये भी तीस बना दीजिए। और आधार का पैंतालीस देखा गया है, तो ये वाला एंगल जो है पैंतालीस, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा। अच्छा, इसकी ऊंचाई कितनी है, ये आठ है, ये वाली हम एच मान लेते हैं, तो ये वाली देखिए यहाँ भी ये वाली भी आठ हो जाएगी, ये भी आठ मीटर हो जाएगी। अच्छा, अब हमें एक बात पता है कि देखिए जो टेन पैंतालीस दिया होता है इसका मतलब ये लंब और आधार दोनों बराबर होते हैं, तो इस दौरान ये भी हमारा जो आधार है वो कितना हो जाएगा, एच प्लस एट हो जाएगा, है ना। भाई यहाँ पे जो आधार है हमारा वो कितना दिया गया है हमको, नहीं दिया गया, और लंब कितना दिया गया है, एच प्लस आठ दिया गया है, एंगल पैंतालीस है तो लंब और आधार बराबर होते हैं तभी तो होता है पैंतालीस, तो ये एच प्लस आठ हो गया। अब अब ये एच प्लस आठ है तो ये वाली भी एच प्लस आठ होगी, है ये भी तो एच प्लस आठ होगी, चलेगा। तो उसमें लगाइए टेन तीस, ऊपर लगाइए टेन तीस, अगर हम ऊपर टेन तीस लगाएँगे तो क्या आ जाएगा? लंब बटे आधार, आधार कितना हमारा? H plus eight, H plus eight, ठीक है। हमें क्या निकालना? दोनों भवनों के बीच की दूरी निकालनी है, एच नहीं निकालना, हमें निकालना दोनों भवनों के बीच की दूरी, यानी कि एच प्लस एट निकालनी है। पहले एच निकाल लिया जाए तभी निकालना हो पाएगा। टेन तीस का मान एक बटे अंडर रूट तीन रखेंगे, उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये बन जाएगा अंडर रूट तीन एच इक्वल टू कितना? एच प्लस एट, है ना, एच प्लस एट, एट मतलब आठ। इसको इधर ले आइए, यह आ जाएगा एच इंटू अंडर रूट तीन माइनस का वन इक्वल टू कितना? एट, तो एच बराबर आ जाएगा एट, और ऊपर नीचे इसका मल्टीप्लाई करेंगे कंजुगेट का तो under root three plus one हो जाएगा, और नीचे क्या हो जाएगा? A plus B A minus B, नीचे दो आ जाएगा, और ये आ जाएगा चार, यानी कि जो हमारे पास एच आ गई वो एच आ गई वो कितनी आ गई? चार अंडर रूट तीन प्लस का चार, ठीक है। दोनों भवनों के बीच की दूरी है ना, ये जो प्रश्न हमसे पूछा गया दोनों भवनों के बीच की दूरी वो कितनी है? H plus eight, H plus eight, H कितनी आ गई है? एच आ गई हमारी चार प्लस चार अंडर रूट तीन प्लस एट, आठ चार कितने हो जाएँगे? बारह, यानी कि हो जाएगा बारह प्लस चार अंडर रूट तीन, चार ले लीजिए कॉमन तो आ जाएगा तीन प्लस अंडर रूट तीन मीटर, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सत्रह का जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आया यहाँ पे अरुण सर का, सत्रह में सी सही होगा, विनोद सर बिल्कुल सही चलेगा। बाकी लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं लेकिन जवाब नहीं दे रहे हैं ना, मतलब कि जवाब भी दीजिए भाई। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, ये क्वेश्चन में कुछ पूछना अलग था लेकिन ये प्रश्न भी अच्छा प्रश्न ही बन गया, लॉजिकल प्रश्न बन गया। देखिएगा क्या कह रहा है कि एक 80 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई के दो खंभे हैं। अच्छा, मान लीजिए कि एक खंभा इधर है और एक खंभा इधर है, इन दोनों के बीच की जो लंबाई है वो कितनी है, सड़क की जो चौड़ाई है वो कितनी है, 80 मीटर है, ठीक है। तो दो खंभे लगे हुए हैं, इन दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से, यहाँ पे मान लीजिए कोई एक बिंदु है, है ना, जो उन्नयन कोण देखे गए वो 60 अंश और 30 अंश देखे गए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, ये 60 अंश हो जाएगा और ये वाला 30 अंश देखे गए, ठीक है। तो हमसे कह रहा है कि खंभों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो अब देखिए जो खंभों के बीच की दूरी है, है ना, अगर हमसे ये कहता कि पहले पोल से बताइए कितनी दूरी पे, दूसरे पोल से कितनी दूरी पे है, तो हम फिर इसको हल करते। लेकिन जब उसने सीधा यही पूछ लिया कि खंभों के बीच की दूरी कितनी है, तो वो 80 मीटर ही रहेगी, है ना, वो 80 मीटर ही रहेगी, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। जितनी सड़क चौड़ी है उतनी दूर पे खंभे लगे हुए हैं, तो दोनों खंभों के बीच की दूरी जो होगी वो 80 मीटर हो जाएगी, है ना। यानी कि यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, इस प्रश्न के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। वो जो दूरी होगी वो 80 मीटर ही रहेगी, है ना, क्योंकि जितनी सड़क चौड़ी है उतने पे ही दोनों खंभे लगाए गए हैं, तो दोनों के बीच की दूरी 80 मीटर ही रहेगी। यानी कि इस प्रश्न में, इस प्रश्न के अकॉर्डिंग अठारहवां का जो डी ऑप्शन, अठारहवें का डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। देखेंगे क्वेश्चन नंबर 19।
आगे बढ़ेंगे। आंचल अग्रहरी, बहुत बढ़िया। क्या समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाजों के अवनमन कोण 30 अंश और 45 अंश देखे गए। चलिए बनाते हैं। और समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस है ना, यहाँ पे लाइट हाउस है मान लीजिए, जिसकी ऊंचाई कितनी दी गई है, वो दी गई है हमको 75 मीटर, ठीक है, 75 मीटर। एंगल देखे गए दो बिंदु हैं, समुद्री जहाज, मान लीजिए कि एक बिंदु ये है और एक बिंदु ये, जहाज अवनमन बनते जरूर हैं लेकिन उन लास्ट में नीचे ही एंगल हम लोग लेते हैं, है ना। तो ये भाई 30 अंश का था और ये वाला जो एंगल है वो 45 डिग्री था, तो ये वाला हमारा 30 बन जाएगा और ये वाला हमारा 45 डिग्री बन जाएगा। यदि लाइट हाउस के एक ही ओर एक जहाज दूसरे जहाज के पीछे हो तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। हमको ये डिस्टेंस चाहिए, हमें ये चाहिए। अब एक सीधी सी बात हमको पता है, अभी हमने बार बार बात की कि ये 75 है और ये एंगल 45 दिया गया है तो आधार और लंब दोनों बराबर रहे होंगे, तो ये भी 75 ही हो जाएगा। अच्छा, ये भी 75 हो गया। अब लगा दीजिए यहाँ पे टेन तीस, अगर हम यहाँ पे टेन तीस लगाएंगे तो आ जाएगा लंब बटे कितना आधार, ये हो जाएगा टेन तीस, है ना। तो टेन तीस का मान कितना होता है, एक बटे अंडर रूट तीन, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो x प्लस पचहत्तर बराबर कितना आ जाएगा, पचहत्तर अंडर रूट तीन, पचहत्तर को आप उधर ले जाइए और पचहत्तर ले लीजिए कॉमन, तो अंडर रूट तीन माइनस का वन मीटर, है ना। तो एक्स ही तो है दोनों जहाजों के बीच, एक जहाज यहाँ पे है, एक जहाज यहाँ पे है, इन दोनों के बीच की दूरी जो कितनी हो जाएगी, पचहत्तर अंडर रूट तीन माइनस वन मीटर, है ना। तो उन्नीस में जो ए वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल सही जो आंसर चालीस मीटर पहले पोल से। हाँ सर, अरुण सर बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन उस प्रश्न में ये नहीं पूछा गया था, इसमें ना थोड़ा सा क्वेश्चन बनाने में दिक्कत हो गई थी, बाकी सही था आंसर आपका वही आना चाहिए था। विनोद सर लाजवाब, अरुण सर लाजवाब, सत्यवीर सर लाजवाब, आचल अग्रहरी बहुत बढ़िया बेटा, अरुण सर लाजवाब। आगे बढ़ते हैं सर, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। कह रहा है कि एक पेडिस्टल के शिखर पर एक एक दशमलव छह मीटर ऊंची मूर्ति लगी है, है ना। पेडिस्टल का मतलब जहां पे कुछ लगाया वगाया जाता है, थोड़ा सा बनाया नहीं जाता ऐसा ऊंचा सा, फिर उसके ऊपर मूर्ति लगाई जाती है। इसके ऊपर मान लीजिए एक मूर्ति लगी है, ठीक है, तो इस मूर्ति की जो ऊंचाई है वो कितनी है, वो है एक दशमलव छः, है ना, ठीक है, एक दशमलव छः मीटर। एक मिनट, हम्म, एक दशमलव कह रहा है कि एक पेडस्टल के शिखर पर एक दशमलव छः नहीं एक दशमलव पाँच थी ये, है ना, ये एक दशमलव पाँच थी, ठीक है, ये सही करवाया गया था लास्ट मोमेंट पे।
यहाँ पे एक दशमलव पाँच मीटर ऊंची है ये। एक मिनट, ठीक है ठीक है, एक दशमलव छः ही रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। देखिएगा एक दशमलव छः, इसकी जो, इसकी ऊंचाई जो है, एक मिनट, अरे भाई थोड़ा सा रुकिएगा, आपसे प्रॉब्लम आ गई, थोड़ी देर में होता है ये। अरे यार, हाँ हाँ थोड़ा सा टाइम देंगे, करते हैं हम इसे। ये पेडेस्टल था हमारा और उसके ऊपर एक ये मूर्ति लगी थी, है ना। मूर्ति की जो हाइट थी वो दी गई थी एक दशमलव छः मीटर ऊंची लगी हुई है। अब भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है। अब भूमि पे कोई एक बिंदु है, उसका जो मूर्ति का उन्नयन कोण है वो हमको दिया गया है कितना, साठ अंश, ठीक है। और ये वाला एंगल हमको दिया गया है, कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है और उस बिंदु से पेडेस्टल के शिखर का, पेडेस्टल के शिखर का, पेडेस्टल के शिखर का यहाँ का ये पैंतालीस हमको दिया गया है। तो हमको पेडेस्टल की ऊंचाई बताना है, है ना, पेडेस्टल की ऊंचाई बताना है। तो एक बात याद रखेंगे, यहाँ पे हमने कई बार आपसे डिस्कस किया कि छोटा सा काम देखिएगा, पैंतालीस दिया है ना, तो आपको जो पेडेस्टल की जितनी हाइट होगी, चूंकि ये आपको पता है कि ये आधार है और ये लंबे दोनों बराबर होंगे, है ना, वो चित्र थोड़ा सा हमारा वैसा बना, अगर 45 डिग्री बन रहा है तो जितना आधार होगा उतना ही लंब होगा। और यहाँ पे टेन साठ लगा दीजिए, टेन साठ, टेन साठ बराबर कितना हो जाएगा, एक दशमलव छः प्लस एच, है ना, ये क्या हो जाएगा, लंब, लंब हमारा एक दशमलव छः प्लस एच हो जाएगा और आधार कितना हो जाएगा, एच, ठीक है। और साठ का मान हो जाएगा अंडर रूट तीन, तो इसका मान हम अंडर रूट तीन रख देते हैं, अंडर रूट तीन एच हो जाएगा, इक्वल टू आ जाएगा एक दशमलव छः और प्लस का एच हो जाएगा, इसको इधर ले आओ तो ये एच बराबर आ जाएगा एक दशमलव छः पहले तो, और डिवाइडेड बाई आ जाएगा root three minus one, minus one आएगा, एच कॉमन लोगे तो रूट थ्री माइनस वन हो जाएगा, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा एक दशमलव छः और ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, A plus B A minus B, तीन माइनस वन दो, दो से इसे काट दीजिए, दशमलव आठ बचेगा यहाँ पे, कितना आ जाएगा जीरो दशमलव आठ, ब्रैकेट में आएगा under root three plus one metre.
तो कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है? डी वाला ऑप्शन सही आ रहा है। मैं जवाब ले लेता हूँ, आपके जवाब सबके आ गए हैं। ठीक है, तो 20 में जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आया है यहाँ पे आंचल अग्रहरी, विनोद गुप्ता सर बहुत बढ़िया सर, सत्यवीर सर शानदार, अरुण सर शानदार। 20 में कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, 21। चलेगा, अटेम्प्ट करिएगा इस क्वेश्चन को, बहुत ही उम्दा क्वेश्चन। ऑप्शंस नहीं दिए हैं, मैं ऑप्शंस इनके लिख देता हूं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, 21 में पहला ऑप्शन दिया गिवन था, वो दिया गया था 3 सेकंड, और ऑप्शन दूसरा दिया गया था 4 सेकंड, ऑप्शन तीसरा दिया गया था 5 सेकंड, और ऑप्शन चौथा दिया गया था 6 सेकंड। ठीक है, अटेम्प्ट करते हैं इस क्वेश्चन को, बेहतरीन क्वेश्चन है। कह रहा है एक सीधा राजमार्ग एक मीनार के पाद, थोड़ा सा लैंग्वेज की प्रॉब्लम आई है, मीनार के पाद मतलब फुट है ना, मीनार के पाद तक जाता है, ये मीनार है हमारी, और ये सीधा रास्ता इसके पाद तक जाता है। ठीक है, मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 अंश के अवनमन कोण पर देखता है, है ना, 30 अंश के अवनमन कोण पे देखता है। चलिए, इसने देखा होगा, ऊपर वो तीसरा होगा, और ये कितना हो गया, ये 30 अंश पर देखता है। फिर के अवनमन कोण पर देखता है जो कि मीनार के पाद की ओर एक समान चाल से जाता है, एक समान चाल से जा रहा है, लगातार इधर जा रहा है, ये कार से ही अपना, है ना, यहाँ जा रहा है, और मान लीजिए किसी बिंदु पर यहाँ पे आके पहुंच गया। इस दौरान जो देख रहा है कि जो कोण है वो 60 अंश हो जाता है, टोटल 60 अंश का बना तो ये 60 अंश हो गया। और कह रहा है इस बीच में इसको ना 6 सेकंड का टाइम लगा है यहाँ से यहाँ तक आने में, कितना, 6 सेकंड का टाइम इसे यहाँ से यहाँ तक आने में लगा है। तो हमसे कह रहा है कि इस बिंदु से, यानी कि जब नए बिंदु पे जो आ गया है, यहाँ से मीनार तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, इस टाइम को हमको बताना है, है ना, ये वाला टाइम हमको बताना है कि ये टाइम कितना लगेगा। तो हमें पहले दूरी पता चल जाए, मतलब उस व्यक्ति की चाल पता चल जाए। तो इस समय तो पता चल चुका है, ये दूरी पता चल जाए तो हम यहाँ पे चाल भी निकाल लेंगे। अच्छा, तो एक छोटा सा काम करते हैं, है ना, यहाँ पे क्या करें भाई, यहाँ पे मीनार की हाइट लेट कर लें। ठीक है, हमने क्या किया, मीनार की हाइट को लेट कर लिया। इसमें ट्रायंगल अब पूरा बना लीजिए, ए बी सी और ये डी। ठीक है, ए से बी तक जाने में 6 सेकंड का समय लग रहा है। हम यहाँ पे उठा रहे हैं ट्रायंगल, टेन साठ इसमें लगा रहे हैं छोटे वाले ट्रायंगल में।
तो ये टेन साठ बराबर हो जाएगा एच बटे बी सी। और अगर हम यहाँ से भुजा बी सी निकालना चाहते हैं तो एच बटे टेन साठ आएगा और टेन साठ का मान रखेंगे तो अंडर रूट तीन आ जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, पूरा ट्राइंगल उठाते हैं। ठीक है, एक मिनट, पूरा आ रहा है ना? ठीक है, अब उठाइए टेन तीस। अब टेन तीस को उठा लीजिए, मतलब हमको ए भी पता चल जाए तो मामला हल कर लेंगे हम। तो ये टेन तीस हम जब लगाएंगे तो कितना आ जाएगा, एच बटे कितना, एक तो ये हो जाएगा बी सी और प्लस हो जाएगा ए बी, है ना, B C plus A B. और टेन तीस का मान रखेंगे तो एक बटे अंडर रूट तीन होता है, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा A B plus B C equal to एक बटे अंडर रूट तीन का इससे गुणा हो जाएगा अंडर रूट तीन का, तो अंडर रूट तीन एच आ जाएगा, है ना। चलिए A B plus B C हमको दिया है, बी सी कितना दिया है, एच बटे अंडर रूट तीन, तो हम चाह रहे हैं कि ये अंडर रूट तीन एच में बी सी को उधर जाके घटा दिया जाए, घटा दिया हमने तो कितना आ जाएगा, अब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा अंडर रूट तीन, ये आ जाएगा तीन एच माइनस एच, यानी कि आ जाएगा दो एच बटे अंडर रूट तीन। तो ये हमारी भुजा ए बी की लंबाई आ गई, यानी कि ए से बी तक की दूरी आ गई। अब हमें निकालना है इस कार की चाल निकाल लेनी है, है ना। तो चाल यहां निकाल लिया जाए, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो दूरी कितनी है हमारी टू एच बटे अंडर रूट तीन, और टाइम कितना लग रहा है यहाँ पे, छः सेकेंड का लग रहा है, है ना। तो दो एक अन्नम दो, दो तीन छः, तो ये आ जाएगा एच बटे तीन अंडर रूट तीन। जो इसकी चाल है वो क्या है, एच बटे तीन अंडर रूट तीन चाल है, ठीक है। अच्छा, बीसी दूरी कितनी है, अब देखिए ये दूरी है, ये जो हमारी ए बी थी वो दूरी कितनी है, ए बी जो है वो दो बट, दो बटे एच अंडर रूट तीन थी, और इसी का देखिए ये दो गुना दूरी थी, ये दो गुना दूरी है दो एच बटे अंडर रूट तीन, और ये क्या है एच बटे अंडर रूट तीन, मतलब ये आधी दूरी है। और इसे चलने में अगर इसको इतनी दूरी चलने में इसे अगर छह सेकंड लगे हैं तो चाहे तो चाल निकालो या ना निकालो, सीधा यहीं से भी निकाला जा सकता है। देखिए बीसी मिल गया, ए बी मिल गया, जो ए बी है वो दो गुनी है तो यहाँ दो गुना टाइम लगेगा, और इसको क्या लगेगा, आधा टाइम लगेगा। तो इस बीसी वाली डिस्टेंस को तय करने में उसको कितना आधा टाइम लगेगा, छह सेकंड लग रहे थे दो गुना डिस्टेंस तय करने में, तो ये हमारा तीन सेकंड का टाइम लेगी और मामले को रफा दफा कर लेगी, मतलब वो जगह पहुंच जाएगी, है ना, पाद तक पहुंच जाएगी। तो कितना टाइम लगेगा, तीन सेकंड लगेगा, है ना, ठीक है। तो 21 में जो ए वाला ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए एक बार जवाब ले लेता हूं फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म ठीक है, बेहतरीन बेहतरीन। इक्कीस में अरुण बिल्कुल, अरुण सर बिल्कुल सही है, और ब्रजेश शर्मा सर बिल्कुल सही, विनोद सर बिल्कुल सही है, लाजवाब ना, तीन सेकंड लगेगा। ठीक है, आगे बढ़ती है। क्वेश्चन रटा हुआ होना चाहिए ना, हाई स्कूल का क्वेश्चन है, चलेगा। हाई स्कूल तो सभी पढ़ा ही रहे हैं कम से कम, है ना, लगे पड़े हैं सब। देखिएगा बाईसवां प्रश्न देखिएगा, कह रहा है कि एक दशमलव पांच मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। चलिए, ये भवन है और ये लड़का है, ठीक है। अब देखिएगा लड़के की जो ऊंचाई है वो दी गई है एक दशमलव पाँच मीटर, है ना। अब लड़के की जब लंबाई ऊंचाई दे दी गई तो मतलब ये भी इसका भी अस्तित्व है, ठीक है। उसके बाद जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है, अच्छा भवन की ऊंचाई दी गई हमको टोटल तीस मीटर दी गई है, ये यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो तीस मीटर दी गई है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण, अब आंख इसकी ऊपर होगी, है ना, ये ध्यान रखना है। तो ये हमारा पहले तीस अंश रहा होगा, फिर जब वो इधर गया होगा तो कुछ चला होगा, मान लो यहां पहुंचा होगा, तो यहां पहुंचने के बाद जो उन्नयन कोण है वो साठ अंश हो जाता है। ज्ञात कीजिए कि भवन की ओर कितना चला, है ना। हमें निकालना है ये वाली दूरी, ये वाली दूरी निकालना है कि वो कितना चला। तो देखिए वो तो हम निकाल लेंगे बहुत आसानी से। पहले हम क्या करें, ट्राइंगल बना लेते हैं, ऊपर है जरूरत है हमको, ये ए और यहाँ पे बिंदु बी, यहाँ पे बिंदु सी और यहाँ पे बिंदु डी हो गया। चलिए अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है यहाँ पे क्या कि वह भवन, वह भवन की ओर कितनी दूरी चला, मतलब एक्स निकालना है, मतलब कि हमें ए बी की लंबाई निकालना है, ठीक है। निकाला जाए इसको, क्वेश्चन नंबर बाईस, टेन साठ पहले लगा दो, पहले टेन साठ लगा दो। अच्छा ये एक दशमलव पाँच है ना, तो ये डी सी कितनी बचेगी भाई, ये इतना जितना आदमी, ये लड़का लंबा है इतनी हाइट हट जाएगी, तो ये कितनी बचेगी, ये बचेगी हमारी अट्ठाईस दशमलव पाँच। तीस में एक दशमलव पाँच घटा देंगे तो अट्ठाईस दशमलव पाँच बचेगी। और लगा दीजिए इसमें टेन साठ ट्रायंगल बी सी डी में, टेन साठ कितना हो जाएगा ये अट्ठाईस दशमलव पाँच बटा हो जाएगा बी सी, यानी कि यहाँ से बी सी बराबर आ जाएगा, इसका मान रख देंगे तो ये आ जाएगा हमारा कितना अट्ठाईस दशमलव पाँच बटे अंडर रूट तीन, तो ऊपर नीचे अंडर रूट तीन का मल्टीप्लाई कर दीजिए भाई, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होगा, तुमने रख दिया। अच्छा नीचे तीन बन जाएगा तो तीन से इसको काट दिया जाए, तीन नौ सत्ताईस हो जाएगा और एक तीन पचे पंद्रह, ये नौ दशमलव पाँच और अंडर रूट तीन आ जाएगी। कौन, बी सी आ गई। अच्छा बी सी मिल गई हमको, ये क्या ए बी, हम लगाएंगे टेन तीस, लगाइए टेन तीस यहाँ पे, टेन तीस बराबर कितना हो जाएगा? लंब लंब हमारा कितना है? अट्ठाईस दशमलव पाँच बटे आधार। आधार कितना है? एक्स प्लस बी सी। अब बी सी कितना दिया गया है हमको? वो दिया गया है नौ दशमलव पाँच अंडर रूट तीन मीटर। अच्छा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, टेन पैंतालीस टेन तीस का मान रखेंगे एक बटे अंडर रूट तीन और एक बटे अंडर रूट तीन का जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा? ये एक तो ये आ जाएगा हमारा x प्लस नौ दशमलव पाँच अंडर रूट तीन इक्वल टू ये हो जाएगा। देखिए एक बटे अंडर रूट तीन रखेंगे तो इसका गुणा हो जाएगा अंडर रूट तीन का, इसके साथ तो ये आ जाएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच अंडर रूट तीन। उधर जाके घटा दीजिए, उधर घटा देंगे तो अट्ठाईस एक दशमलव पाँच दशमलव पाँच सीधे कट गए, हट गए, तो ये बच जाएगा उन्नीस, उन्नीस अंडर रूट तीन बचेंगे, है ना। यानी कि जो ये वाली दूरी है, ये दोनों की जो दोनों के बीच की दूरी है, यानी कि वो भवन कितनी ओर, भवन की ओर कितनी दूरी चला, ए से बी तक वो कितना गया, उन्नीस अंडर रूट तीन मीटर गया। यानी कि बाईस में ए वाला जो ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आया विनोद सर का, अरुण सर, ब्रजेश सर, बिल्कुल सही, शानदार। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, ट्वेंटी थ्री। कह रहा है कि if the side of triangle, triangle are sides of triangle, एक ट्राइंगल्स की साइड्स दी गई हमको, इतनी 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 है। जब भी कभी ऐसा कुछ क्वेश्चन दिया जाएगा ना तो वो राइट एंगल ट्राइंगल में एक बार जरूर ट्राई करिएगा, ज्यादातर क्वेश्चन राइट एंगल ट्राइंगल से ही पूछ लेता है। देखिएगा ये यहाँ पे 625 है, मतलब कि 25 यानी कि 625, 15, 225 और 400, 625 हो जाएगा। मतलब कि जो सबसे बड़ी साइड है वो कर्ण है, है ना, वो क्या है, कर्ण है। और ये हमारा मान लीजिए कि 20 हो गया और ये हमारा हो गया 15। अब देखिए हमको अगर इसका सरकमफ्रेंस पूछा है तो आपको पता है कि जो इसका सरकम सर्किल है, रेडियस ऑफ सरकम सर्किल, परिवृत्त की जो त्रिज्या होती है, आपको पता है कि वो क्या होती है, जो हमारे पास डायगोनल होता है, सॉरी विकर्ण जो होता है, विकर्ण है ना, विकर्ण की हाफ होती है, है ना। सरकम सर्किल क्या होती है, विकर्ण की हाफ होती है, है ना। यानी कि जो कैपिटल आर होती है वो क्या होती है, हमारा जो डायगोनल होगा उसकी क्या होगी, डायगोनल बाई टू कर दी गई, तो ये दिया गया हमको पच्चीस बटे दो, वो साढ़े बारह आ जाएगी, तो ये साढ़े बारह सेंटीमीटर हो जाएगी, है ना। दूसरा तरीका भी है हमारे पास, कैपिटल आर बराबर A B C upon four delta से निकाल सकते हैं, है ना। तीनों भुजाएं दी गई हैं, तो उसको बहुत लंबा चक्कर क्यों काटेंगे जब सीधा सा पता है, है ना, कि कर्ण का मध्य बिंदु ही परिवृत्त, कर्ण का आधा जो होता है वही परिवृत्त की त्रिज्या होती है, ठीक है। तो तेईस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। बिल्कुल सही आ रहा है विनोद सर, ट्वेंटी थ्री में सी आएगा, क्योंकि हमें पता है कि जो परिवृत्त की त्रिज्या होती है ना, रेडियस ऑफ सरकम सर्कल जो होती है वो क्या होती है कि किसी समकोण त्रिभुज के कर्ण का हाफ होती है, आधी होती है। तो तेईस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी। बिल्कुल सही जवाब ब्रजेश सर, अरुण सर बिल्कुल सही। आगे बढ़ेंगे, अरे क्या हुआ भाई आपको? क्वेश्चन नंबर चौबीस देखा जाए। करें the sides of a triangle are, correct triangle की साइड्स इतनी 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 है, then the radius of its in circle. हमें इसकी अंतःवृत्ति की त्रिज्या बतानी है, यानी कि स्मॉल आर बताना है। और स्मॉल आर बराबर क्या होता है? डेल्टा अपान एस। पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस नहीं, ये राइट एंगल ट्राइंगल नहीं है, है ना। राइट एंगल ट्राइंगल नहीं है तो पहले इसका एरिया निकाला जाए, और एरिया निकालने के लिए हम एक छोटा सा काम करेंगे। यहाँ पे हमने हीरोन्स फार्मूला पढ़ा था, तो एस बराबर हो जाएगा हमारा चौदह प्लस तेरह प्लस चौदह प्लस पंद्रह, पंद्रह से एक उठा के इसको दे दो बाई टू, तो ये चौदह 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 हो जाएगा, चौदह तीन हो जाएंगे बयालीस, बयालीस बटे दो का मतलब इक्कीस, हमारा एस आ गया इक्कीस। डेल्टा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा? रूट एस मतलब इक्कीस इंटू एस माइनस ए, है ना। इक्कीस में घटा देंगे तेरह तो कितना आ जाएगा? आठ आ जाएगा। फिर चौदह घटा देंगे एस माइनस बी तो सात आ जाएगा। फिर पंद्रह घटा देंगे तो छः आ जाएगा। तो ये हमारा एस हो गया। अच्छा, मल्टीप्लिकेशन कर लिया जाए, मल्टीप्लाई ना करके फैक्टर कर लिया जाए। सत्तर इक्कीस, सात गुणे तीन, आठ को हम लिख सकते हैं। देखो आठ ये है, अगर छः वाला दो भी इसमें सम्मिलित कर दें तो ये सोलह हो जाएगा। ये सात अपनी जगह पे है और ये तीन है। पेयर बन रहा है सात और सात का एक पेयर है तो सात निकाल लीजिए, तीन निकाल लीजिए, और सोलह का वर्गमूल होता है चार, चार कितना हो जाएगा भाई? इसको चुपचाप यहीं रहने दीजिए, यहाँ आ जाओ। अब आर बराबर निकालना डेल्टा, डेल्टा हमको दिया गया सात गुणे तीन गुणे चार, एस कितना आया इक्कीस, इक्कीस से काट दीजिए सात त्रिक इक्कीस, कितना बचेगा? चार सेंटीमीटर, है ना। तो कितना हो जाएगा? चार सेंटीमीटर इसकी इन सर्कल की रेडियस आ जाएगी, यानी कि ट्वेंटी फोर का जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है ना। विनोद सर लाजवाब, अरुण सर बेहतरीन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, एक छोटा सा क्वेश्चन है और आपके एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है ये। कह रहा है कि the sides of a triangle are in the ration, इस रेशियो में दिया गया है, एक ट्राइंगल की जो साइड्स हैं उनका रेशियो दिया गया है। कोई बात नहीं, एक बात तो हमको पता है ना, साइन रूल ही तो कहता है ये, क्या? Sine A ratio sine B ratio sine C equal to होता है किसके? A ratio B ratio C, है ना, है ना। किसी ट्राइंगल की साइंस का जो रेशियो, एंगल की साइन का जो रेशियो होगा, है ना, कोणों की ज्या का जो अनुपात होता है वो उस त्रिभुज की संगत भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है। साइन रूल है अपना, ठीक है। तो ए हमको कितना दिया है? एक अनुपात है, बी कितना दिया है? अंडर रूट तीन, सी कितना दिया है? दो।
इसमें सब में हमको जुगाड़ करते हैं जिससे कि एंगल बन जाए साइन के। तो देखिए एक बटे दो साइन में होता है, अंडर रूट तीन बटे दो भी होता है। हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे एक बटे दो से सब में भाग दे दें। हमने एक बटे दो भाग या गुणा कर सकते हैं अगर कोई अनुपात दिया गया है। हमने सबको भाग दे दिया, ये कितना आ गया एक बटे दो अनुपाते, ये अंडर रूट तीन बटे दो, और ये कितना हो जाएगा एक अनुपाते दो अनुपाते दो एक आ जाएगा, है ना। अब देखिए साइन ए बराबर एक बटे अंडर रूट दो, यानी कि ए बराबर कितना आ जाएगा तीस डिग्री, और ये साठ किसमें होता है, साइन का साठ का मान होता है साइन साठ, और ये नब्बे। इन कोणों में हमको अनुपात निकालना है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा जीरो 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 काट दीजिए, तीन एक अन्नम तीन, या तीस ले लो, तीस एक अन्नम तीस, तीस दूनी साठ, तीस तिया नब्बे, है ना। तो जो कोणों में अनुपात होगा, है ना, angle of the triangles are. कितनों की तकदीर बदलनी है तुम्हें, कितनों की तकदीर बदलनी है तुम्हें, कितनों को रास्ते पे लाना है तुम्हें। अपने हाथ की लकीरों को मत देखो, इन लकीरों से भी आगे जाना है। क्या हुआ है for a triangle A B C with side A B C the relation of sine A minus B, relation का मतलब रेशियो, रेशियो मतलब अनुपात। हमें अनुपात निकालना है किसमें, एक तो हमको चाहिए साइन ए माइनस बी और दूसरा क्या चाहिए साइन ए प्लस बी का अनुपात। देखते हैं भाई, अच्छा देखिएगा यहाँ पे साइन ए माइनस बी लिखा है, साइन ए माइनस बी निकाल लिया, डिवाइडेड बाई नीचे लिखा हुआ है साइन ए प्लस बी। अच्छा ए प्लस की साइन ए प्लस बी लिखते हैं हम, A plus B plus C equal to एक सौ अस्सी, यानी कि यहाँ हम रख सकते हैं एक सौ अस्सी माइनस सी, तो हम इसको कन्वर्ट कर ले रहे हैं साइन एक सौ अस्सी माइनस का सी, तो ये ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर सा फॉर्मूला खोला जाए, फार्मूला क्या होता है sine A cos B, sine A की जगह पे ए के रख दिया जाए और कॉस बी है ना, कॉस बी की जगह पे रख दिया जाए, क्या हो जाएगा ये C square plus A square minus का B square divided by two C A. फिर क्या होगा, ए माइनस बी है ना, तो बीच में माइनस होगा, फिर, फिर हो जाएगा क्या, ए, साइन ए था कॉस बी, अब इस बार क्या हो जाएगा cos A sine B, sine B की जगह पे बी के रख दिया जाए और क्या हो जाएगा कॉस ए, कॉस ए का मतलब क्या हो गया, ये हो जाएगा हमारा B square plus C square minus का A square upon two B C. अच्छा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ अस्सी माइनस का क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए प्लस बी था ना तो सी हो जाएगा, तो ये नीचे साइन सी आ जाएगा, साइन सी की जगह पे आप सी के रख दीजिए, सी के, सी के रख दिया हमने, ठीक है। ये कितना हो जाएगा भाई, ये ए से ए कट जाएगा और ये बी से बी कट जाएगा, टू सी एलसीएम आ जाएगा। तो इस टू सी को देखो के ऊपर से कॉमन लें, नीचे से कॉमन लें, काट दें, और एक सी ये जो आएगा एलसीएम वाला और एक सी वहां पे पहले से है, तो ये सी स्क्वायर बन जाएगा। टू सी एलसीएम आया था हमने, है ना, टू सी एलसीएम आया ना, तो टू को भी तो रखेंगे साथ में, two C square, two C LCM आया, एक सी ये था रख दिया हमने, के को काट दिया ऊपर से कॉमन लेके, ये क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा C square plus A square minus का B square minus B square minus C square और प्लस का ए स्क्वायर, है ना। काट दिया जाए भाई, ये है सी स्क्वायर और ये सी स्क्वायर दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। फिर क्या हो जाएगा, ये देखिए दो ए स्क्वायर हो जाएंगे, दो ए स्क्वायर माइनस दो बी स्क्वायर, दो कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा A square minus B square upon C square. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 26 का जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 27 यानी कि 27। क्वेश्चन नंबर 27 में कह रहा है कि A B cos C minus A C cos B, इसकी वैल्यू हमको निकालनी है। तो हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ए का मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो ए बी हो जाएगा कॉस सी, और कॉस सी की जगह पे हम क्या करेंगे, कॉस सी की जगह पे वही एंगल कॉस सी वाला फार्मूला रख दिया जाए। क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा B square plus A square, जो एंगल होता है वो साइड माइनस में चली जाती है और बटे में आ जाएगा टू ए बी, है ना, माइनस, अच्छा इसे का मल्टीप्लाई इसके साथ भी होगा, ए सी आ जाएगा, बी है ना तो इस बार बी माइनस में जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा C square, C square plus A square minus B square divided by two C A. तो सी ए सी ए काट दिया जाए, ए बी को ए बी से काट दिया जाए, नीचे बचा दो, दो को ले लिया जाए एल सी एम, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा B square plus A square minus C square minus का सी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर। अच्छा अब फिर क्या करेंगे, यहाँ पे काट दिया जाए जो कट रहा हो, नहीं थोड़ी सी गलती कर गए, माइनस का बी स्क्वायर था ना, प्लस का बी स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का सी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ये ए स्क्वायर ए स्क्वायर से कट जाएगा, देखिए टू बी स्क्वायर और माइनस का टू सी स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर आ जाएगा, B square minus C square, यानी कि 27 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कि कॉस ए बटा ए प्लस कॉस बी बटा बी प्लस कॉस ए। हम इसको पहले इक्विलेटरल ट्रायंगल से लगाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर हल हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर इसके बारे में और सोचा जाएगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब कि हम इस पे लगा रहे हैं समबाहु त्रिभुज से।
समबाहु मतलब जिसकी तीनों भुजाएँ क्या हो, बराबर हो। ए बराबर बी बराबर क्या हो, सी हो, तीनों भुजाएँ बराबर हो और कोण ए बराबर हो, कोण बी बराबर हो, कोण सी, और प्रत्येक कोण होता है इसका 60 डिग्री। तो यहाँ पे रखा जाए। देखिए अगर मान लीजिए हम यहाँ पे रखेंगे कॉस साठ बटे ए, कॉस साठ बटे ए, कॉस साठ बटे ए, मतलब हम सब जगह पे जहाँ जहाँ ए बी सी है वहाँ पे साठ साठ रख रहे हैं और जहाँ पे तीनों भुजाएँ ए बी सी हैं सबकी जगह पे ए रख रहे हैं। तो यानी कि ये कन्वर्ट होके आ जाएगा हमारा क्या, थ्री थ्री कॉस सिक्सटी बटा ए ले लो, एक भुजा ले लो, सभी बराबर हैं ए बी सी, है ना। तो ये आ जाएगा कॉस साठ का मान रख देंगे तो आ जाएगा एक बटे दो, यानी कि ये आ जाएगा तीन बटे तीन बटे दो ए, यानी कि वो ऑप्शन जहाँ पे ए बराबर बी बराबर सी, ए बी सी की जगह सब जगह पे भुजाओं की जगह पे ए रख दिया जाए। देखते हैं क्या आता है, इसे कन्वर्ट किया जाए। देखिए सब जगह ए बी सी की जगह पे अगर हम ए रखेंगे, बी और सी की जगह पे भी ए रख देंगे तो ऊपर आ जाएगा ए क्यूब और नीचे कितना आ जाएगा, एक दो तीन हो जाएँगे, ये तीन ए स्क्वायर आ जाएँगे, तो ये कैंसिल होके आ जाएगा ए बाई थ्री, मतलब ये ऑप्शन नहीं हो सकता फिलहाल। इसके पास चलते हैं तो ये आ जाएगा सब कुछ तो ठीक है, ये आ जाएगा टू ए बाई थ्री आ जाएगा, टू ए बाई थ्री ये भी नहीं आ रहा। इसको देखा जाए ये आ जाएगा कितना, A square, three A square बटे में आ जाएगा कितना, ए बी सी, मतलब ए क्यूब, ये कन्वर्ट होके आ जाएगा हमारा तीन बटे ए, ये भी नहीं आ रहा। यहाँ पे देखा जाए ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर बटे में आ जाएगा कितना, दो ए क्यूब, यानी कि ये आ गया हमारा तीन बटे दो ए, है ना। ऐसा ऑप्शन मैच हो रहा है, देखिएगा यहाँ पे तीन बटे दो ए यहाँ पे आ रहा है, तीन बटे दो आपको ये वाला ऑप्शन दे रहा है, तो कौन सा सही हो जाएगा, डी वाला जो ऑप्शन है ट्वेंटी एट का वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे twenty nine. Question number twenty nine में हमसे कहा गया है कि two into B C cos A, एक बार इसे भी ना इक्विलेटरल ट्रायंगल से लगाया जा सकता है, लेकिन अगर इसका ऑप्शन ए सही होगा तो ही इक्विलेटरल ट्रायंगल से आएगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल से ए बी सी जो है, ए बी और ये सी और डी और ये बी सी डी जो हैं वो सब सेम ऑप्शन आ जाएँगे, है ना। तो हम एक बार इक्विलेटरल ट्रायंगल को लगा के देख लेंगे तब भी वही हमारा सेम कि ए बराबर रखा जाए, बी बराबर सी रखा जाए, कोण ए कोण बी और कोण सी बराबर रख दिया जाए, कितना 60 डिग्री रख दिया हमने। देखिए कन्वर्ट होके आ जाएगा, अंदर क्या बन जाएगा, ये जो क्वेश्चन है ये तो टू चुपचाप बाहर रहेगा। ए बी सी की जगह पे अगर सबकी जगह पे आप रख देंगे, मान लीजिए बी सी लिखा है इन्होंने, B C cos A, cos साठ कॉस साठ कॉस साठ हो जाएगा एक बटे दो, है ना। और बी सी यहाँ भी रख दीजिए, बी और सी की जगह पे ए रखिए, सी और ए की जगह पे ए, सी की जगह पे बी और सी की जगह पे ए रख दीजिए, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, अंदर आ जाएगा तीन ए स्क्वायर हो जाएगा और कितना हो जाएगा, कॉस साठ हो जाएगा, ठीक है। कॉस साठ एक बटे दो है, कट जाएगा, तो ये तीन ए स्क्वायर आएगा। यानी कि अगर कोई ऑप्शन हमको तीन ए स्क्वायर दे देगा ए बी सी की जगह पे ए बराबर बी बराबर सी, है ना, तीनों को बराबर रखने पर अगर ये दे देता है तो हम कन्वर्ट कर लेंगे। चलिए जहाँ पे बी है वहाँ पे सी रखा जाए। देखिए अगर यहाँ पे बाई चांस सबको बराबर करेंगे तो ये ऑप्शन तीनों अलग आएंगे, लेकिन ये पहला वाला जो ऑप्शन है, है ना, फर्स्ट जो ऑप्शन है A square plus A square plus A square बराबर कितना आ जाएगा, तीन ए स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो उनतीस में पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन अगर बाई चांस ये मिशन फेल होता तो फिर हमको कॉस ए का एक्सपेंशन रखना पड़ता, कॉस ए का फार्मूला रखते सब जगह पे, कॉस बी कॉस सी के, फिर उसके बाद हल करते तब भी आ जाता, कोई दिक्कत नहीं होती, है ना। लेकिन इसमें चूंकि ए ऑप्शन करेक्ट है तो कोई आगे सोचने नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तीस क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है कि with usual notation if in a triangle A B C, कह रहा है कि ऐसा दिया गया है। एक काम करते हैं, मान लीजिए इन्होंने दिया है क्या बी प्लस सी बटा ग्यारह equal to C plus A बटा बारह equal to A plus B बटे में तेरह। अच्छा इसके बराबर में एक कुछ ले लीजिए, के ले लीजिए, के ले लीजिए। तो देखिएगा यहाँ से अब होने वाला क्या है, ये हमको मिल जाएगा कितना, एक तो मिल जाएगा बी प्लस सी बराबर तेरह के, फिर सी प्लस ए बराबर मिल जाएगा बारह के, और ए प्लस बी बराबर मिल जाएगा ग्यारह के। सबको जोड़ लिया जाए, सबको जोड़ेंगे तो आ जाएगा two into A plus B plus C बराबर एक इनको दे देंगे तो बारह तिया छत्तीस हो जाएगा, है ना, छत्तीस के। तो यहाँ से आ जाएगा, अगर A plus B plus C बराबर निकालेंगे तो ये आ जाएगा हमारा अठारह के। अच्छा अठारह के, तो देखिए अगर ये सब चीज़ें अठारह के हैं ये, तो हमें अगर ए की वैल्यू निकालनी है यहाँ से इस अठारह से, तो देखो अगर हमको ए निकालना है और बी चाहिए और सी चाहिए, ए बी सी तीनों निकाल लिया जाए, ए कितना हो जाएगा, देखो बी प्लस सी बराबर तेरह है ना, तो अगर हम ए निकालेंगे तो वो आ जाएगा अट्ठारह माइनस पन तेरह, यानी कि आ जाएगा पाँच के। और अगर हम बी निकालते हैं तो बी सी प्लस ए बारह घटा दीजिए अठारह में तो ये छः के आ जाएगा। और इसके बाद अगर ए प्लस बी बराबर ग्यारह है तो इसे घटा देंगे तो ये कितना आ जाएगा, सात के आ जाएगा। कौन आ गया है, भुजा हमको सी मिल गई, तीनों भुजाएं मिल गई। हमको वैल्यू निकालनी है किसकी, कॉस ए की। देखते हैं कॉस ए की वैल्यू कैसे निकलेगी। कॉस ए इक्वल टू कितना आ जाएगा, बी स्क्वायर धन C square minus A square upon two B C, ठीक है।
चलिए बी स्क्वायर, बी की वैल्यू कितनी है छः, तो ये हो जाएगा छत्तीस के square minus C square plus का है ना उनचास के स्क्वायर माइनस कितना आ जाएगा ए स्क्वायर, ए का वैल्यू कितना है पच्चीस है ना, divided by two B, B का वैल्यू है छः के और सी का वैल्यू है सात के, ठीक है, कोई बात नहीं। अब देखिए उनचास में पच्चीस ये के स्क्वायर होगा, उनचास के स्क्वायर में पच्चीस के स्क्वायर चौबीस बचेगा, चौबीस इसको दे देंगे तो ये साठ के स्क्वायर हो जाएगा, है ना, साठ के स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, ये दो है, छः दूनी बारह के स्क्वायर ये हो जाएंगे, बारह के स्क्वायर, और गुणे में क्या है हमारा सात के, है ना, डिवाइड में इसका क्या आएगा बी सी तो रहेगा, सी सी बी सी हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिएगा कन्वर्ट करते हैं इसको, ऊपर कितना आ गया हमारे पास आ गया बारह के, बारह के स्क्वायर, नीचे क्या हो गया ये यहाँ पे बी सी है ना, बी और सी, तो बी और सी छः दिया गया है, छः और सी दिया गया है सात, सात कैसे निकल के आएगा यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे ग्यारह है, अट्ठारह माइनस ग्यारह, तो सी जो निकल के आएगा वो सात ही निकल के आएगा, बिल्कुल सही है, है ना। देखिएगा यहाँ पे A plus B plus C बराबर हमने निकाल लिया तो ये अठारह के आ गया, है ना। अगर मान लीजिए कि ए निकल के आ गया हमारा ए बी प्लस सी, तो ए निकल के आया, ए को घटाएंगे तो अरे राम राम पूरा गलत हो गया, यहाँ पे आठ तेरह पाँच अठारह, ए आ गया हमारा अठारह, चूँकि यहाँ पे बी प्लस सी दिया गया था, बी प्लस सी बराबर ग्यारह के, अच्छा यहाँ पे मामला डेटा में छेड़छाड़ है इसमें, यहाँ पे बी प्लस सी बराबर बटे ग्यारह, ठीक है, बराबर में हो जाएगा सी प्लस ए बटे बारह, ए प्लस बी बटे तेरह, तो बी और बी प्लस सी बराबर आ जाएगा यहाँ पे ग्यारह के, बी प्लस सी बराबर आएगा ग्यारह के, हमने गलत निकाला है ना, सॉरी, ये ग्यारह के आ जाएगा यहाँ पे, ग्यारह के, यही गलती कर रहा था, ठीक है। सी प्लस ए बराबर आ जाएगा बारह के, और तब ये चेंज हो जाएगा, ए प्लस बी बराबर आएगा तेरह के, ठीक है, कोई बात नहीं, तो ये बदल जाएगा, डेटा बदल जाएगा, सॉरी। हाँ देखिए अठारह तो आएगा ही A plus B plus C, ठीक है, तो बी प्लस सी ग्यारह आएगा, तो ये हमारा ए जो है ये सात आ जाएगा, ये सात के आ जाएगा, ठीक है, वो गलती हुई, सात के। हम्म फिर इसके बाद यहाँ पे अगर हम देखेंगे, हाँ, तो एक तो ये आ जाएगा हमारा सात के, थोड़ा सा गड़बड़ हुआ, सात के हो जाएगा, ठीक है। फिर सी प्लस ए बारह है तो बी निकालना है तो ये छः के बचेगा, ये तो छः के हो गया, ठीक है। फिर तेरह को घटाएंगे तो ये आ जाएगा पाँच के, एक मिनट, हम्म फिर बी स्क्वायर तो हो जाएगा छत्तीस के स्क्वायर, सी स्क्वायर हो जाएगा हमारा पाँच के स्क्वायर है तो ये पच्चीस हो जाएगा, एक मिनट रुकेंगे बस, कैलकुलेशन गड़बड़ हो गया था ऊपर से ही ना। तो बी स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा, ये छत्तीस के स्क्वायर हो गया, छत्तीस के स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर कितना हो जाएगा, पाँच पच्चीस हो जाएगा हमारा पच्चीस के स्क्वायर माइनस का सात सत्ते उनचास के स्क्वायर और डिवाइडेड बाई आ जाएगा two into B into C, तो छः इंटू पाँच के स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इनको घटा लिया जाए, एक काम करते हैं उनचास पच्चीस घटा दो माइनस चौबीस, चौबीस इसमें घटा दीजिए तो बारह बच जाएगा, ऊपर बच जाएगा कितना बारह के स्क्वायर और नीचे कितना हो जाएगा ये छः दूनी बारह पंचे साठ, साठ के स्क्वायर काट दिया जाए, एक बट्टे पाँच आ जाएगा। कॉस ए का वैल्यू कितना आ जाएगा एक बटा पाँच, है ना। बी ऑप्शन यहाँ पे तीस में करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इकतीस में हमसे वैल्यू निकालने के लिए बोला है इकतीस का कि मतलब कौन सा ऑप्शन सही होगा। अब देखिएगा यहाँ पे जो रास्ता है हमारे पास वो बहुत ही थोड़ा सा टिपिकल सा रास्ता है, है ना। टिपिकल का मतलब थोड़ा सा इसमें मेहनत करना पड़ेगा। अब देखते हैं हम यहाँ पे, अगर इसने दिया है कि one upon C plus A plus one upon B plus C is equal to three by A plus B plus C, तो हमारे पास एलसीएम लेना ही एक रास्ता है। एलसीएम लीजिए तो ये आ जाएगा B plus C plus C plus A और डिवाइडेड बाई आ जाएगा, एक ब्रैकेट में आ जाएगा हमारे पास ये कितना, ये आ जाएगा सी प्लस ए और दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा B plus C equal to divided by आ जाएगा तीन A plus B plus C, ठीक है। करेंगे इसको मल्टीप्लाई। अब अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दें तो ये जो सी और सी है मिला के टू सी हो जाएंगे। तो एक काम करते हैं, यहीं पे एलसीएम को ही हमने फिर से एरेस करके ऐड कर लिया। भाई बी और सी हो जाएंगे बी प्लस सी, तो सॉरी बी ये हो जाएगा B plus A plus B लिख दें इसको, ए प्लस बी लिख दीजिए, जोड़ेंगे ना इसको, तो देखिए C plus A plus A plus B, तो हम इसको ए प्लस बी लिख देते हैं, उसको टू सी बना देते हैं, A plus B plus two C, ठीक है। अब हो गया ये। अब एक छोटा सा काम करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं। इस वाले ए का गुणा करो इसमें, तो ये आ जाएगा A square plus A B plus two C A. फिर इस बी का गुणा किया जाए, A B plus B square plus two B C. अब सी का गुणा किया जाए, प्लस हो जाएगा ये C A plus B C plus two C square हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू ये आ गया। अब थ्री के साथ थ्री सी का मल्टीप्लाई किया जाए इसमें तो आ जाएगा three B C plus three C square plus, अब थ्री ए का गुणा करें इसमें तो आ जाएगा three A B plus three A C या three C A, three C A. चलिएगा, अब एक काम करते हैं, जो कट रहा है उसे काटा जाए। देखिएगा यहाँ पे सी ए एक है और दो सी ए हैं, तो ये सी ए और सी ए का मामला तो पूरा हो गया बराबर, है ना, तीन सी ए थे, तीन सी ए खत्म।
अच्छा इधर देखिए लिखा हुआ है टू बी सी, तो टू बी सी से मात्र काटेंगे तो यहाँ पे एक बी सी बचेगा, है ना, मतलब कि घटाएंगे तो एक बी सी बचेगा, जनरली हम इसे लिखे दे रहे हैं, नहीं नहीं टू बी सी है और यहाँ पे देखो थ्री बी सी है, तो ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा ही नहीं, खत्म हो गया। फिर A B, A B, A B, दो ए बी ये हैं और एक ए बी उधर है। अच्छा देखिए सी स्क्वायर से हटाएंगे तो ये सी स्क्वायर, दो सी स्क्वायर हैं, ये तीन सी स्क्वायर हैं, एक सी स्क्वायर बच जाएगी प्लस की वो भी, है ना, और इधर बी स्क्वायर है, ठीक है, कोई है ही नहीं उसका। ए बी और ए बी, तो यहाँ पे तीन ए बी है ना, उधर घटेंगी तो अपने पास प्लस की एक ए बी बचेगी, ठीक है। अब देखिए कन्वर्ट होके बचा क्या हमारे पास, ये आ गया, ये आ गया A square plus B square, देखिए उधर प्लस सी स्क्वायर है ना, इधर ले आओ उसको, माइनस का C square is equal to A B. थोड़ा सा इसे और कन्वर्ट करेंगे, है ना, तो ये आ जाएगा कितना, A square plus B square minus का सी स्क्वायर बटे में क्या आ गया ए बी, और बराबर में आ गया एक। एक छोटा सा काम करें, इधर दो से मल्टीप्लाई करें, इधर दो से मल्टीप्लाई करें, तो ये हमारा सूत्र बन जाएगा किसका, कॉस सी का। कॉस सी, तो कॉस सी बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कॉस सिक्सटी, है ना, तो सी बराबर कितना आ जाएगा, साठ डिग्री आ जाएगा। वही हमसे सी पूछा है, है ना, तो इकतीस में जो डी ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है कि इन triangle ABC, triangle ABC में हमको बताना है कि सी माइनस ए बटे, अच्छा ये किसके बराबर होगा हमको ये बताना है, ठीक है, कितना है ये, C minus A, C minus A और ये हो गया कॉस बी डिवाइडेड बाई, एक काम करते हैं पहले हम इसे ही हल कर लेते हैं ना, थर्टी टू को पहले इसे ही हल कर लिया जाए यहीं पे, तो देखिए कितना आ जाएगा, equal to C minus A, अच्छा इंटू ये बी है ना, तो बी का मतलब क्या हो गया, ये हो गया C square plus A square minus B square upon two C A, A से ए काट दीजिए, ठीक है। फिर आ जाइए इसे हल कर लेते हैं हम, देखिए आ जाएगा two C square, two C square minus का सी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर और प्लस का हो जाएगा ये बी स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सी स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर ऊपर आ गया ये, है ना, सी स्क्वायर ये आ गया ना, माइनस हुआ यहाँ पे, माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई माइनस तो होगा ही, तो B square plus C square minus का ए स्क्वायर ऊपर आ गया, और नीचे देखो क्या है, बी सी है, यहाँ सी ए कॉस बी था, नीचे क्या है बी सी है, तो यहाँ पे उम्मीद है कि, अ, यहाँ पे भी कुछ ऐसा जादू होगा, देखते हैं, इसे भी हल कर लिया जाए।
ये आ जाएगा बी माइनस का, हम्म अच्छा, और अपान में जो बचा हुआ इसे भी तो रखा जाए। अपान में क्या है, अपान में है टू सी, यहाँ भी अपान में क्या है टू सी, ठीक है। फिर क्या है ये बी माइनस का ए, बी माइनस का ए हो जाएगा और कॉस सी हो जाएगा, तो ये आ जाएगा बी माइनस का ए, कॉस सी को रख दिया जाए, कितना जाएगा ये A square plus B square minus का C square upon two A B, A से ए काट दीजिए, कन्वर्ट हो जाएगा टू बी, इसका एलसीएम आ जाएगा, है ना, टू बी एलसीएम आ जाएगा। देखिए कितना हो जाएगा टू बी स्क्वायर, तो माइनस का बी स्क्वायर रहेगा, घट जाएगा वो, प्लस का बी स्क्वायर बच जाएगा। अच्छा प्लस का सी स्क्वायर भी हो जाएगा, चूंकि इस माइनस का मल्टीप्लाई होगा अंदर, माइनस का ए स्क्वायर आ जाएगा। दोनों को डिवाइड कर दिया जाए, अगर हम दोनों को डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी, देखो ये सेम आ रहा है ना, B square plus C square minus A square cut जाएगा, तो ये आ जाएगा, ऊपर आएगा हमारे पास कितना टू बी और नीचे कितना आ जाएगा टू सी आ जाएगा, बाकी सेम सेम है कट जाएगा, है ना। तो ये टू से टू कट जाएगा, बी बाई सी, अब बी के सी के कर देंगे तो उसके के साइन बी कर दो इसकी जगह पे, तो इसी को हम लिख सकते हैं क्या, साइन बी बटा साइन सी, है ना। तो बी बाई सी लिख दीजिए या sine B by sine C लिख दीजिए, ये भी सही है ये भी सही है, यानी कि बोथ सही है ए और बी। तो सी वाला ऑप्शन जो है बत्तीस का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तैंतीस में कह रहा है कि अगर ये cot A cot B cot C क्या है, एपी में दिए गए हैं, है ना। देखिएगा बेहतरीन क्वेश्चन है ये, करते हैं इसको हम लेके चलते हैं भाई। हम सूत्र में जानते हैं कि अगर ये एपी में है तो क्या होगा भाई, ये हो जाएगा two cot B equal to कितना, cot A plus cot C, ठीक है, ये हो जाएगा। अच्छा अब एक बात सिंपल सी पता है हमको कि ये टू कॉट बी ऊपर कॉस होगा, कॉस, तो कॉस की जगह पे हम क्या रखेंगे, हम कॉस की जगह पे रखेंगे कितना, सूत्र इसका रखा जाए, कॉस बी है तो यह आ जाएगा सी स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना जाएगा टू सी ए। अच्छा नीचे कौन है, साइन, नीचे कौन है, साइन। तो एक काम करते हैं, साइन बी आएगा नीचे, सॉरी यहाँ पे साइन बी आएगा, कॉस बटे साइन, तो साइन बी की जगह पे हम रख रहे हैं बी के इक्वल टू, इधर आते हैं, ये आ जाएगा हमारा बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर माइनस का A square upon two B C, और साथ में होगा साइन ए, साइन ए की जगह पे रख सकते हैं ए के प्लस, और ये हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का C square upon टू ए बी और साइन सी रहेगा, साइन सी की जगह पे हम रख देंगे सी के, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा ये हो जाएगा two C square plus A square, अरे टू बी इसके साथ भी तो रहेगा टू, तो ये आ जाएगा टू ए स्क्वायर माइनस का two B square equal to, देखिए ए बी सी के टू ए बी सी के सब जगह एलसीएम है, एलसीएम एलसीएम से कट जाएगा और यहाँ बचेगा B square plus C square minus का ए स्क्वायर प्लस का हो जाएगा A square plus B square minus C square. तो एक काम करते हैं, सी स्क्वायर से सी स्क्वायर को काट दिया जाए, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर को काट दिया जाए, है ना। अब कितना बचा टू बी स्क्वायर, तो ये टू बी स्क्वायर बच गया। तो भाई इधर टू बी स्क्वायर है, टू इधर से कॉमन ले लो, दोनों तरफ से काट दीजिए, तो यहाँ बचा C square plus A square minus B square is equal to कितना बी स्क्वायर। ये टू बी स्क्वायर हुआ, दो दोनों तरफ से कॉमन लिया हमने, काट दिया, इसको उधर भेज दीजिए, बी माइनस के बी स्क्वायर को उधर भेजिए, यह आएगा C square plus A square is equal to two B square, है ना। तो टू बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा A square plus C square. तैंतीस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तैंतीस का जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ था UPTGT में। हम्म। करा इन ट्राइंगल ABC cos A बराबर इतना दिया गया, then the then the triangle कैसा होगा, आइसोसेल्स होगा, है ना, सम समद्विबाहु होगा, या राइट एंगल ट्राइंगल होगा, समकोण त्रिभुज होगा, या इक्विलेटरल यानी कि समबाहु त्रिभुज होगा, किस प्रकार का त्रिभुज होगा हमको यहाँ पे बताना है। तो ये देखते हैं क्या रिलेशन देगा। देखिएगा अब यहाँ पे अगर आप समबाहु त्रिभुज की कंडीशन को सेटिस्फाइड करवा देंगे तो कर जाएगा, है ना, लेकिन खतरा हो सकता है। खतरा ये हो सकता है कि वो ये भी है कि उसके साथ ऐसा भी हो सकता है कि वो एक सम आइसोसेल्स ट्राइंगल भी हो, है ना। तो यहाँ पे खतरा हो सकता है, तो यहाँ पे कभी भी सेटिस्फैक्शन मेथड को नहीं लगाएंगे, नहीं तो यहाँ फेल हो जाएंगे फिर, है ना, गलत हो जाएगा। Plus B square plus C square minus का A square upon two B C बराबर। अच्छा आपको पता है साइन बी की जगह पे हम बी के रख सकते हैं और सी की जगह पे हम सी के रख सकते हैं, रख दिया हमने, ठीक है। अब देखिएगा अब क्या करिए, आप काट दीजिए भाई, इस वाले से इस वाले को काटिए, देखिएगा इस सी से इस सी को काट दीजिए, इस टू से इस टू को काट दीजिए, उधर कर दीजिए इसको, ये आ जाएगा B square plus C square, है ना, B square plus C square बराबर माइनस का ए स्क्वायर बराबर B into B, B square हो जाएगा, इस बी स्क्वायर से बी स्क्वायर को काट दीजिए, सी स्क्वायर बराबर में आ जाएगा ए स्क्वायर, दोनों तरफ वर्गमूल लीजिए, सी बराबर ए आ जाएगा। अगर किसी त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर होती हैं, टू साइड्स इक्वल होती हैं, तो उसे हम आइसोसेल्स ट्रायंगल बोलते हैं, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थर्टी फोर का, थर्टी फोर में सही हो जाएगा कौन सा, ए वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखेंगे।
पैंतीस। कह रहा है कि A cos A plus B cos B plus C cos C equal, ये कह रहा है कि किसके इक्वल होगा ये हमको बताना है, है ना। <clears throat> चलिए करते हैं किसके बराबर होगा ये देखा जाए। यहाँ पे ए बी सी, ठीक है, किया जाए, देखते हैं भाई किसके बराबर होगा ये। A cos A plus B cos B plus C, हम एक काम करेंगे छोटा सा काम, बहुत ही छोटा है, देखिएगा हम एक ही जगह पे रखेंगे के साइन ए के साइन बी, सूत्र ए बना ले रहे हैं हम, ए है ना, तो हम चाह रहे हैं कि इसकी जगह पे ए बटा साइन ए बराबर बी बटा साइन बी बराबर सी बटा sine C is equal to K, यानी कि जहाँ पर है वहाँ के साइन ए रखा जा सकता है, रख दीजिए यहाँ पे ए है ना, ए की जगह पे के साइन ए रख दिया जाए तो ये आ जाएगा के साइन ए कॉस ए, चुपचाप रहने दिया जाए। बी की जगह पे हम रख सकते हैं क्या, के साइन बी, साइन बी और ये आ जाएगा कॉस बी प्लस के, और यहाँ पे आ जाएगा साइन सी और साइन, साइन सी और साथ में कॉस सी। अब एक काम करिए, सब में क्या करिए, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड, दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो से डिवाइड कर दीजिए। तो डिवाइड वाले को तो हमने बाहर रख लिया है ना, ये डिवाइड वाले को हमने बाहर कर लिया और अंदर वाले मल्टीप्लाई किया, यहाँ भी मल्टीप्लाई किया दो से, यहाँ भी मल्टीप्लाई किया और यहाँ भी मल्टीप्लाई किया, कर दिया ना। एक बटे दो को चुपचाप रहने दिया जाए, के को भी ले लीजिए बाहर, यहाँ पे बन जाएगा साइन टू ए प्लस, है ना, यहाँ क्या बनेगा ये sine two A plus sine two B plus sine two C. और हमने पढ़ा है कि sine two A plus sine two B plus sine two C ये बराबर होता है किसके, ये बराबर होता है किसके, four sine A sine B और साइन सी के बराबर होता है। ठीक है, कैलकुलेट किए हैं, ये रिजल्ट याद रहे तो बहुत अच्छा रहेगा। Sine two A plus sine two B plus sine two C बराबर क्या होता है, four sine A sine B sine C. ठीक है, कन्वर्ट करते हैं भाई इसको, सभी को हम भुजाओं में कन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पे भुजा ए ले आते हैं, चलो करते हैं भाई। पहले तो हमें देखिए एक को हटाना पड़ेगा, के हटाना है तो एक साइन ए को हमको साइड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो साइन ए बराबर रखोगे ए बाई के, तो ये इससे तो काट दो पहले, तो ये दो बचा हमारे पास। ठीक है, तो आ गया दो, दो ऊपर आ गया दो के, और जहाँ पे साइन ए है, एक मिनट देख लेते हैं, जहाँ पे साइन ए है उसकी जगह पे हम रख सकते हैं ए बाई के, है ना। और देखिए साइन बी है और क्या है, साइन सी है। तो हमने एक सूत्र पढ़ा है, डेल्टा बराबर होता है एक बटे दो सी ए साइन बी, और एक सूत्र पढ़ा है एक बटे दो, है ना, ए बी साइन सी, ये पढ़ा है हमने डेल्टा बराबर। तो जहाँ पे साइन बी है वहाँ पे हम रख सकते हैं टू डेल्टा बटे सी ए, ठीक है, हमने साइन ए की जगह पर रख दिया और ये आ गया हमारा टू डेल्टा बटे सी ए इंटू, ये भी आ गया टू डेल्टा बटे कितना, ए बी, ए बी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, जो कट रहा है उसे काटा जाए। देखिए इस के से एक ए को काट दीजिए, इस वाले ए से इस वाले ए को काट दीजिए, बाकी जो बच रहा है उसे बचा लीजिए। ये आ गया एट डेल्टा स्क्वायर बटे में ए बी सी। कौन सा ऑप्शन सही हो गया, पैंतीस का जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे छत्तीस, थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में कह रहा है कि ना ट्राइंगल, एक ट्राइंगल दिया गया है हमको जहां पे C square plus B square minus A square बटा फोर, तो कह रहा है किसके इक्वल होगा। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करके लिख लिया जाए। B square plus C square minus का ए स्क्वायर बटे में चार। देखिए कॉट ए लिखा गया है तो कॉट ए को हम क्या लिखेंगे, कॉस ए बटे साइन ए, कॉस ए बटे साइन ए, और साइन ए ऊपर चला जाएगा, उसे साइन ए को ऊपर रहने दिया जाए। और यहाँ पे आ जाओ, कॉस ए, कॉस ए की जगह पे हम रखेंगे, ये दोनों इंटू में है, साइन ए ऊपर चला गया, कॉस ए की जगह पे आप रख दीजिए, क्या हो जाएगा ये B square plus C square minus का A square upon two B C. अब देखिएगा जो कट रहा है उसे काटा जाए, जो बच रहा है उसे बचाया जाए। B square plus C square ये काट दिया हमने, है ना, दो से इसको काट दीजिए जिससे कि ये हमारे पास दो बचेगा और ये बी सी ऊपर चला जाएगा, ठीक है। ये आ गया एक बटे दो बी सी साइन ए, और अभी ये सूत्र हमने पढ़ा है किसके बराबर होता है, डेल्टा के बराबर होता है, है ना। तो 36 का जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सैंतीस, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन में कह रहा है कि इन ट्राइंगल, एक ट्राइंगल हमको दिया गया है, जगह बहुत कम है हमारे पास, चलिए हम इसे लिख लेते हैं यहाँ पे tan A by two plus tan C by two बराबर कह रहा है कि दो बट्टे तीन कॉट ए बाई टू। देखिएगा हम इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, है ना। कॉट ए बाई टू है ना, उसको हम एक बट्टे टेन ए बाई टू लिखेंगे और टेन ए बाई टू का इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये sorry tan B by two, तो ये टेन जो कॉट ए बाई टू लिखा था, कॉट बी बाई टू लिखा था, ये हमारे पास कॉट बी बाई टू, इसको हमने लिखा नीचे लिख दिया tan A by two, tan A by two का इधर मल्टीप्लाई आ जाएगा, है ना। चलिए मल्टीप्लाई में आ गया और ये यहाँ पे क्या हो गया, इंटू में आ गया हमारे पास tan A by two plus tan C by two, और इधर इक्वल टू में दिया गया है हमको दो बटा तीन।
दो बट्टा तीन। टेन बी बाई टू को अभी हम चुपचाप रखा रहने देंगे, जैसे रखा है उसे बाद में छेड़ा जाएगा। ठीक है, अगली लाइन में देखिएगा, अभी इसको यही रहने दीजिए, टेन बी बाई टू। यहाँ साइन ए बाई टू का सूत्र, टेन ए बाई टू का सूत्र रखा जाए, रूट के अंदर आ जाएगा एस माइनस ए, साइन है ना, पहले तो साइन ऊपर आएगा, तो कितना आ जाएगा, ये आएगा S minus B S minus C और divided by S into S minus A. ये टेन ए बाई टू का फार्मूला हो गया, plus tan C by two के साथ आ जाइए, तो ये आ जाएगा S minus A S minus B divided by S into S minus C. अब बराबर में आ गया, बटे में आ गया दो बट्टा तीन। ये है tan B by two. Tan B by two की जगह पे हम रख दीजिए रूट की root into tan B by two है ना, तो ये आ जाएगा एस माइनस ए और S minus C divided by S into S minus B equal to, देखिएगा अंदर से हम अगर कॉमन लेंगे ना तो देखिए कॉमन में क्या आएगा, एस माइनस सी यहाँ भी है, एस माइनस बी यहाँ भी है, यहाँ भी है, मतलब कि ऊपर अगर हम ऊपर से कॉमन लेंगे तो रूट का एस माइनस बी आएगा कॉमन, हमने उसको अंदर ही लिख लिया। नीचे से देखिए रूट एस कॉमन आएगा, एस एस है यहाँ भी, एस यहाँ भी है, तो एस को यहाँ उठा लीजिए इक्वल टू। अब यहाँ पे जो बचा हमारे पास है ना, बचा क्या, बी, ये चला गया बाहर निकल गया, यहाँ निकल गया, ये भी बाहर निकल गया, ये भी बाहर निकल गया, यहाँ भी बाहर, ये भी बाहर निकल गया, बचा क्या हमारे पास, एस माइनस ए। तो ये ऊपर एलसीएम ले लीजिए, इंटू में सी साइड में इंटू करिए और एलसीएम ले लीजिए, एस माइनस सी आ जाएगा ये, S minus C plus S minus A divided by root में आ जाएगा कितना, एस माइनस ए एक ब्रैकेट में और एस माइनस सी दूसरे ब्रैकेट में, इक्वल टू आ जाएगा दो बट्टे तीन। अब जो काट रहा है उसे काट दिया जाए, देखिए क्या क्या कट रहा है, S minus B S minus B cut रहा है, ठीक है। देखिएगा यहाँ पे S minus A S minus C root के अंदर है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे बचेगा हमारे पास सिर्फ root one by S S square, यानी कि वर्गमूल के बाहर आएगा एक बटे एस बराबर, यहाँ पे इंटू एक बटे एस ये हो जाएगा, एक बटे एस इंटू देखिए ऊपर भी है, ये है टू एस माइनस का ए माइनस का सी बराबर में आ रहा है दो बटा तीन। अच्छा मल्टीप्लाई कर दिया जाए, इसका उसके साथ मल्टीप्लाई हो दो आ जाएगा, और इधर क्या है दो बट्टे तीन है, हम्म ये है इधर दो बट्टा तीन। तो एक छोटा सा काम कर लेना, इस वाले एस की जगह पे हम रख देते हैं, ये हो जाएगा एस की जगह पर रखेंगे A plus B plus C, A plus B plus C, तो इधर सिर्फ बी बचेगा, है ना, इसकी जगह पर क्या बचेगा बी, यानी कि ये कन्वर्ट हो जाएगा तो ये आ जाएगा B by S equal to दो बटे तीन, यानी कि तीन बी बराबर टू एस, तो ये तीन बी बराबर आ जाएगा A plus B plus C, S का मतलब क्या सेमी पेरीमीटर, तो ये कितना आ जाएगा भाई एक बी घट जाएगा, तो ये आ जाएगा टू बी बराबर कितना ए प्लस सी, और टू बी बराबर ए प्लस सी होता है तो क्या होता है, ए बी सी किस में होते हैं, ए पी में होते हैं, है ना, ए पी में होते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे भाई, यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना? पहला ऑप्शन 37 का करेक्ट हो जाएगा कि ए बी सी किसमें होंगे? एपी में होंगे। आगे बढ़ेंगे साहब। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे 38 कह रहा है कि ना ट्रायंगल एबीसी ये कह रहा है कि एबीसी जो है ना वो एपी में है तो इसकी वैल्यू हमको निकालनी है। अब हमको पता है कि जो ए है और बी है सी है, वो किसमें है? एपी में है। तो सिंपल सी बात है भी पूछा गया क्वेश्चन है टू बी बराबर कितना? ए प्लस सी है ना? अगर एपी में है तो क्या होगा? बीच वाले पद का दो गुना और इन दोनों पदों के आ, दोनों पदों के योगफल के बराबर होता है। हमें cot A by two cot C by two लगा लाना है। कॉट ए बाई टू और इंटू में है कॉट सी बाई टू की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये रूट के अंदर इनको ले आइए। तो ये रूट के अंदर आ जाएगा ऊपर भाई कॉस होगा तो ये आ जाएगा एस एस माइनस का A divided by S minus B हो जाएगा और एस माइनस सी हो जाएगा। इंटू में आ जाएगा S into S minus C divided by ये आ जाएगा एस माइनस ए और एस माइनस बी। ठीक है, काट दिया जाए। दोनों सूत्र रख लिया हमने, रूट के अंदर दोनों को रख लिया, दोनों की वैल्यू चूंकि रूट में होती है तो जो कट रहा है उसे काटा जाए, एस माइनस बी को एस माइनस बी से काट दिया जाए, एस माइनस सी को एस माइनस सी से काट दिया जाए। ऊपर है एस स्क्वायर और नीचे एस माइनस बी का होल स्क्वायर है ना, तो ये बन जाएगा एस बटे कितना, एस बटे S minus B, S minus B. अब देखिए हम क्या करें, दोनों में ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं दो से, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू एस बटे two S minus two B. ऊपर रखेंगे टू एस बराबर क्या होता है, A plus B plus C और डिवाइडेड बाई नीचे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए प्लस सी हो जाएगा माइनस का बी हो जाएगा। अच्छा, जहाँ पे ए प्लस सी है वहाँ पे हम टू बी रख दें तो ये हो जाएगा टू बी प्लस बी और ये हो जाएगा टू बी माइनस का बी। ऊपर कितना हो गया, ये हो गया तीन बी बटे बी, बी से बी को काट देंगे, वैल्यू आएगी तीन, है ना। क्योंकि टू बी बराबर ए प्लस सी है तो ए प्लस सी की जगह पे हमने क्या रख दिया, ए प्लस सी की जगह पे हमने रख दिया टू बी, तो डी वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट आ गया अड़तीस में, है ना। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखा जाए, थर्टी नाइन। थर्टी नाइन में हमसे कह रहा है कि अगर ये दोनों ट्राइंगल जो है ना वो क्या है, हाँ दोनों पैरेलल हैं। तो देखो जो पैरेलल होते हैं ना तो सीधी सी बात आपको याद रखना है, अगर D E parallel B C है तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं, सॉरी क्या कहते हैं, सिमिलर होते हैं, दोनों ट्राइंगल समरूप होते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्यों समरूप होते हैं भाई, दो कोण बराबर होना चाहिए। देखो दोनों ट्राइंगल को उठाइए, ये वाला कोण तो दोनों का कॉमन है, है ना, और देखो ये दोनों पैरेलल हैं तो ये दोनों कोण बराबर हो जाएंगे। बस कोई दो कोण बराबर हो जाएं, दो कोण बराबर हो जाएं, एक ट्राइंगल के दो कोण दूसरे ट्राइंगल के दो कोणों के बराबर हो जाएं, तीसरा तो अपने आप ही हो जाता है, है ना। तो भाई ये क्या होते हैं दोनों, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास जो ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए डी ई समरूप है किसके, ट्राइंगल ए बी सी के। अगर ये दोनों ट्राइंगल समरूप हैं तो इनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात होगा वो बराबर होगा। तो भाई कौन सा कोण, ई वाला, मान लो ए डी लिया है आपने, भुजा लिया ए डी, ई किसके बराबर है, सी के। सी के सामने बड़े वाले ट्राइंगल में देखो कौन सी भुजा है, ए बी।
बराबर हो जाएगा किसके, एक तो हो जाएगा हमारा डी ई, डी की चाहे ए ई ले लो पहले, ए ई, ए किसके बराबर, इस कोण के, डी किसके बराबर है, बी के, बड़े वाले ट्रायंगल में बड़ी साइड कौन सी है, ए सी, जो एंगल बराबर है उसके सामने की भुजा लेते हैं, है ना। छोटे ट्रायंगल की डी ई भुजा जो है डी ई, अब देखिए ए बराबर ए है तो छोटे ट्रायंगल में जो साइड है वो डी ई है, अब बड़े वाले ट्रायंगल में बी सी है तो डी ई बटे बी सी हो जाएगा, है ना। हमें क्या चाहिए, बी डी का मान चाहिए, बी डी कहाँ से मिलेगी, जब हमको ए बी मिल जाए पूरी तो हम बी डी निकाल लेंगे। चलिए वैल्यू रखा जाए तो डी ई ये वैल्यू दे, दोनों अनुपात ले रहे हैं हम, ये दोनों अनुपात ले रहे हैं। ए डी, ए डी कितनी दी गई, दो दशमलव चार बटे में कितना, ए बी बराबर डी ई, डी ई है दो और बी सी कितना है पाँच, इसको काट दिया जाए, ये हो जाएगा दो, सॉरी एक दशमलव दो बचेगा, दो से काटेंगे तो एक दशमलव दो, बारह से गुणा करेंगे तो ए बी बराबर आ जाएगा छः सेंटीमीटर, है ना, छः सेंटीमीटर। और हमको चाहिए क्या, बी डी, तो बी डी कैसे निकालेंगे, पूरी ए बी में अगर हम घटा दें ए डी को, है, पूरी भुजा में अगर इतना पार्ट, इतना पार्ट हटा दें ये वाला दो दशमलव चार वाला, तो ये आ जाएगा छः दशमलव जीरो माइनस दो दशमलव चार, घटा देंगे तो ये आ जाएगा तीन दशमलव छः सेंटीमीटर। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, उनतालीस का जो बी वाला ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे चालीस, फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, है ना। हमें ए बी की वैल्यू निकालनी है, तो देखिए दोनों चूंकि पैरेलल है, वही सेम कॉन्सेप्ट यहाँ भी लग रहा है कि पी क्यू पैरेलल है किसके, बी सी के, ए पी इतना, ए क्यू इतना, सब कुछ दिया गया, चित्र में भी रखा गया, तो हमें क्या निकालना है, ए बी निकालना है। तो ये दोनों ट्राइंगल क्या है, ट्राइंगल हमारा कौन सा, ए पी क्यू समरूप होगा किसके, ट्राइंगल ए बी सी के, और दोनों ट्राइंगल अगर समरूप हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, ए पी बटा ए बी बराबर होगा ए क्यू बटा ए सी बराबर होगा पी क्यू बटा बी सी, ठीक है। ए पी कितना दिया गया है, दो दशमलव चार, ए बी नहीं पता, वही निकालनी है, इज इक्वल टू, फिर ए क्यू, ए क्यू दिया गया है दो, और अगर ए सी लेते हैं तो ए से सी तक कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है, पाँच हो जाएगा, कर दो गुणा इससे, ये एक दशमलव दो बचेगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो यहाँ भी ए बी बराबर छः सेंटीमीटर आ जाएगा, छः सेंटीमीटर। तो कौन सा ऑप्शन चालीस में सही होगा, चालीस का जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे इकतालीस, फोर्टी वन। कराई यदि कोई रेखा त्रिभुज एबीसी की भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः डी और ई पर प्रतिच्छेद करती है। अच्छा, वही सेम थ्योरम है, बस क्वेश्चन को थोड़ा सा इधर उधर चेंज किया गया, घुमाया गया।
हम्म तो चलिए, ये है हमारे पास भुजा कौन सी, ए बी और ए सी, मतलब कि ये ए है, ये बी है और ये सी है। एक भुजा है कोई, एक दो बिंदु हैं, एक ये कौन सी भुजा, और त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः डी और ई पर प्रतिच्छेद करे कोई, और भुजा बी सी के समांतर हो, बी जी बी सी के समांतर है ये, और डी और ई पे प्रतिच्छेद कर रही है। तो कह रहा है ए डी बटे ए बी किसके बराबर होगा, ए डी बटे ए बी। तो देखिए अगर ऐसी सिचुएशन है, है ना, वो क्या है कि जो डी ई पैरेलल है बी सी के, इसका मतलब तो दोनों त्रिभुज है ना, वो क्या होंगे, समरूप होंगे, समरूप होंगे, है ना। तो ये क्या हो जाएगा हमारा ए डी बटा ए बी बराबर हो जाएगा किसके, भाई ये कोण बराबर होगा, दोनों में कॉमन है, ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर हो जाएगा, छोटे ट्रायंगल का ये कोण ये वाले के बराबर हो जाएगा, क्या बोलते हैं इनको, संगत कोण बोलते हैं, और ये कोण जो है हमारा इस वाले कोण के बराबर होगा, ठीक है। तो चलिए जो कोण बराबर है भाई ए डी, हमने कौन सी भुजा लिया, ए डी ले लिया, तो ये कोण इसके बराबर है, हम ए बी आ गई। फिर कौन सा ले रहे हैं, ए ई ले रहे हैं, ए ई बटा, देखिए ये एंगल बराबर है ना, एंगल ए ई के सामने का कोण किसके बराबर है, बी के, बी के सामने की भुजा कौन सी है, ए सी, तो ए ई बटा ए सी हो जाएगा। फिर ए दोनों में कॉमन है, तो छोटे ट्राइंगल में ए के सामने की भुजा डी ई, बड़े ट्राइंगल में ए के सामने की भुजा बी सी, है ना। तो हमसे पूछा है कि ए डी बटा ए बी किसके बराबर होगा, तो ए डी बटा ए बी पहले तो बराबर होगा ए ई बटा ए सी के, ए ई बटा ए सी ये वाला ऑप्शन दिया गया बी, डी ई बटा बी सी है क्या, डी ई बटा बी सी तो है नहीं, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, है ना, ये दोनों बराबर हो जाएंगे, ठीक है, चलेगा। वही संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे बयालीस, फोर्टी टू, फोर्टी टू में भी वही सेम है, दोनों पैरेलल हैं, तो बहुत कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, अब सीधा सीधा बात करते हैं, है ना। देखिएगा, तो हमको पता है कि चूंकि दोनों त्रिभुज ना हमारे पास कौन सा त्रिभुज, एक तो ए पी क्यू समरूप है किसके त्रिभुज के, ए बी सी के, अगर समरूप है तो इसकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा, बराबर होगा। तो यानी कि ए पी, ए पी बटे में A B equal to A Q बटा ए सी। ए पी कितना दिया गया है, चार बटा ए बी कितना दिया गया है, एक तो चार दी गई है, चार प्लस एक्स माइनस चार, याद आया है भाई, पूरा ऐड करोगे ना, ये चार है, ये एक्स माइनस चार है, तो पूरी हो जाएगी ये। ए क्यू कितना हो जाएगा, आठ बटे ये हो जाएगा आठ प्लस तीन एक्स माइनस का नौ, ठीक है भाई। इन दोनों को काट दिया हमने, चार एकन्नम चार, चार दूनी आठ हो गए। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो दो एक्स बराबर आ जाएगा, इन दोनों घटा लो, देखो तीन एक्स माइनस वन बचेगा, तीन एक्स माइनस वन, तीन एक्स माइनस वन, ठीक है। तो अब इसको इधर ले आओ, तो माइनस का एक्स बराबर माइनस का वन, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया, वन सेंटीमीटर आ जाएगा।
तो भाई एक्स का वैल्यू पूछा है हमसे तो पहला ऑप्शन बयालीस का जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे तैंतालीस, फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री में भी वही सेम सेम सी बातें चल रही हैं लगभग, है ना। दोनों त्रिभुज हमको समरूप दिए गए हैं और समरूप इस प्रकार से दिए गए हैं कि देखो ए जो है वो बराबर है ए के, ठीक है, सी बराबर है पी के कोण, है ना, और बी बराबर है क्यू के। तो मतलब जो कोण बी है, ये वाला जो कोण है, चित्र से हम देख रहे हैं, ठीक है, पहले तो ये दोनों आपस में क्या हैं, बराबर हैं, और ये कोण जो है बी वाला है वो कोण क्यू के बराबर है, कोण क्यू के बराबर है, और जो सी वाला कोण है वो जो बचा हुआ कोण है उसके बराबर हो गया। ये ये दिया गया है। तो हमसे कह रहा है कि C A plus A Q का मान निकालो, ठीक है, सब मान उसने दिया है। संगत भुजाओं का अनुपात हमको पता है कि बराबर होगा, क्योंकि दोनों त्रिभुज, एक त्रिभुज के तीनों कोण दूसरे त्रिभुज के तीनों कोण के बराबर हो जाएं तो जो त्रिभुज तो समरूप है ही ना, उसने दिया है। तो आप बताएंगे कि चूंकि क्या है, त्रिभुज ए सी बी समरूप है किसके, त्रिभुज ए पी क्यू के। अगर ये दोनों समरूप त्रिभुज हैं तो क्या हो जाएगा, संगत भुजाओं का जो अनुपात है वो बराबर होगा, है ना। तो भाई चलो छोटा पहले एबीसी त्रिभुज को पहले लिया जाए। ए के सामने की भुजा बीसी बटा ए किसके बराबर है, ए के ही, ए के सामने की भुजा दूसरे वाले ट्रायंगल में पी क्यू। अब बी के सामने की भुजा ले लो सी ए, सी ए, बी किसके बराबर है, क्यू के, क्यू के सामने की भुजा ए पी बराबर। अच्छा फिर सी, सी हो गया ना, सी के सामने की भुजा ले लो इसमें ए बी बटे पी के सामने की भुजा ए क्यू, ठीक है। चलिए बी सी, अब हमें निकालना है यहाँ पे C A plus A Q, ठीक है, हमें सब चाहिए। चलिए बी सी का मान देखते हैं कितना है, आठ सेंटीमीटर रखा गया है, आठ बटे पी क्यू चार दिया गया है, चार बराबर हो जाएगा सी ए, सी ए नहीं पता, ए पी, ए पी पता है दो दशमलव आठ, दो दशमलव आठ, ए बी, ए बी भी नहीं पता, हाँ बी ए डी तो है साढ़े छः, छः दशमलव पाँच बटे ए क्यू, ए क्यू नहीं पता। तो एक बार आप इन दोनों अनुपातों को ले लो, यहाँ पे देखिए चार दूनी आठ है, ये दो बन जाएगा, कितना बन जाएगा, दो बन जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, दो आ जाएगा। अच्छा एक बार इन दोनों अनुपातों को ले लिया जाए तो सी ए दरा बराबर आ जाएगा कितना, एक दशमलव चार, है कि नहीं। इन दोनों को ले लिया जाए फोर्टी थ्री, देखिएगा तो ये आ जाएगा जो सी ए आएगा अट्ठाईस है, दो आया है तो अट्ठाईस दूनी छप्पन हो जाएगा ये, तो ये आ जाएगा, इन दोनों अनुपात को अगर साथ लेंगे तो दो बराबर आ जाएगा कितना, सी ए बटा दो दशमलव आठ, है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो सी ए बराबर आ जाएगा पाँच दशमलव छः। एक बार इन दोनों को ले लिया जाए तो ये आ जाएगा दो बराबर कितना, छः दशमलव पाँच, और बट्टे में आ जाएगा ए क्यू, और ए क्यू बराबर आ जाएगा छः दशमलव पाँच बटा दो, छः दशमलव पाँच बटा दो काट दिया जाए इसको, दो तीन छः हो जाएगा। अच्छा, फिर दो दूनी चार हो जाएगा, ठीक है, फिर दो पंचे दस हो जाएगा ए क्यू, ठीक है। अब दोनों को जोड़ दिया जाए, है ना। क्या चाहिए हमको, चाहिए C A plus A Q. C A कितना दिया गया, पाँच दशमलव छः जीरो लिख लें इसको, और तीन दशमलव दो पाँच, और इनको देते हैं हम जोड़, पाँच तीन तो ये आठ हो जाएंगे और ये भी आठ हो जाएंगे, पिचासी, eight, eight point eight five centimetre, है ना। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फोर्टी थ्री का ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर। कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी पर एक बिंदु डी इस प्रकार है। अच्छा, त्रिभुज एबीसी ले लेते हैं, त्रिभुज एबीसी, यहाँ पे ए है और ये बी है और ये सी है। इसकी भुजा बीसी पे ना एक बिंदु दिया गया है हमको, वो कह रहा है कुछ इस प्रकार है, कहीं भी होगा, ये डी पॉइंट है यहाँ पे एक डी, इस प्रकार है कि इसको मिला लिया जाए। हम्म, A D C, angle A D C ये वाला जो कोण है, और कौन, B A C, B A C बड्डा वाला त्रिभुज में ये कोण, ये दोनों कोण बराबर हैं, है ना। तो हमसे कह रहा है कि सी बी गुणे सी डी की वैल्यू क्या होगी। अच्छा, एक बात समझना है हमको, हमको दो त्रिभुज उठाना है, एक कौन सी सी बी, तो सी बी बी सी तो ये वाली है, ठीक है, बड़े वाले त्रिभुज में है। सी डी, सी डी कहाँ पे, छोटे वाले त्रिभुज में। मतलब कि एक काम हमको करना, दो त्रिभुज उठाने हैं। त्रिभुज कौन सा, एक ए डी सी तथा दूसरा त्रिभुज उठाना है कौन सा, ए बी सी। इन दोनों को उठाइए और इन दोनों को आप समरूप करिए, कुछ रिजल्ट जरूर निकलेगा। देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे एक बात देख रहे हैं इसमें, सी बराबर है सी के, दोनों कोण सी दोनों में उभयनिष्ठ है, सी दोनों में उभयनिष्ठ है। छोटे वाले ट्राइंगल का जो एंगल ए डी सी है, ए डी सी है वो बराबर है बड़े ट्राइंगल के बी ए सी के। अब बताइए, दो ट्राइंगल में, दो ट्राइंगल में अगर दो कोण बराबर हो जाएं, है ना, दो दो कोण दोनों के बराबर हो जाएं तो दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं, है ना, क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तीसरा तो अपने आप बराबर हो गया, तीसरा कौन सा बचा हमारे पास, तीसरा कोण बचा, छोटे ट्राइंगल में कौन सा बचा तीसरा कोण, ये एंगेज हो गया, है ना भाई, ये एडीसी है एंगेज हो गया, ये इसके बराबर है चूंकि, तो ये तो दोनों में कॉमन है, तो बचा क्या, ये वाला कोण बचा।
है भाई, ये कोण बचा, ये कोण, और ये किसके बराबर हो जाएगा? जो बचा हुआ कोण है बड़े वाले ट्राइंगल का, इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। तो त्रिभुज कौन सा? ए डी सी समरूप हो गया किसके? ए बी सी के। चलिए करते हैं इसको, देखते हैं। दोनों त्रिभुज समरूप है तो संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा? बराबर होगा। ठीक है, तो हम पहले ले रहे हैं A D, A D C triangle ले रहे हैं। ठीक है, तो देखिए सी एंगल बराबर है, सी के सामने भुजा कौन सी है? ए डी। तो ये हमारे छोटे ट्राइंगल ए डी सी की है, सी के सामने कौन सी? ए डी भुजा, जबकि इसके सामने कौन सी है? ए बी भुजा है, बराबर। आगे आइएगा, अब देखिए हरा वाला कोण, हरा वाला कोण देख रहे हैं, उसके सामने कौन सी है? छोटे ट्राइंगल की डीसी। जो छोटा ट्राइंगल लिए तो सबसे पहले ऊपर रहेगा वो, है ना, जो ऊपर लिया है पहले आपने उसको ऊपर रखिए। ठीक है, फिर ये हरा वाला इसके सामने कौन सी है? एसी है, बराबर। फिर क्या हो जाएगा? इसके बाद आ जाइए छोटे ट्राइंगल की भुजा जो एसी है वो बराबर आ गई हमारे किसके? आ, फिर ये बीसी के, बीसी के। ठीक है, हमको क्या चाहिए? C D into C B. देखते हैं सी डी कहाँ पे है, ये है और ये है। हमें इन दोनों को ले लेना है, इन दोनों अनुपातों को ले लीजिए, है ना, इन दोनों अनुपातों को लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा A C square is equal to कितना, ये आ गया सी डी, यानी कि वही हमारा सी डी चाहे डी सी लिख दो, C D into C B, C D into C B किसके बराबर आया? ए सी स्क्वायर के बराबर आ गया। चलिए 44 का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 45 हमसे कह रहा है कि 80 सेंटीमीटर लंबाई वाली एक लड़की, लड़की बल्ब लगे एक खंभे के आधार से, अच्छा ठीक है, कितना है उसकी हाइट? हम्म, हम्म, देखते हैं। ये मान लीजिए लड़की है, ये बल्ब लगा हुआ है, कितनी दूरी पे लगा हुआ है ये? 3.6 मीटर की ऊंचाई पे ये यहाँ पे मान लीजिए बल्ब लगा है। ठीक है, कितना है ये? 3.6। उसके बाद और यहाँ पे 80 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर का मतलब ये हुआ कि 0.8 मीटर लंबाई की एक लड़की है। यहाँ पे 0.8 मीटर लंबाई की एक लड़की हो गई। अच्छा, 3.6 मीटर की ऊंचाई पर है और 4 सेकंड बाद उस लड़की की छाया की लंबाई, तो मान लेते हैं कि इसने 4 सेकंड में इतनी दूरी तय किया होगा, है ना, जितना भी तय की होगी हमें नहीं पता। ये एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है। तो हमसे कह रहा है लड़की की छाया की लंबाई। अब देखिए ये लड़की है, ये है लड़की, है ना, ये लड़की है 0.8 मीटर लंबी लड़की है और इसकी छाया यहाँ पे बनेगी। हमें ये डिस्टेंस निकालनी है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पहले ये पता कर लें कि 4 सेकंड में कितना दूरी चली होगी। तो लड़की द्वारा ये इस पॉइंट पे थी और यहाँ से 4 सेकंड में वो यहाँ पहुँची, तो 4 सेकंड में चली गई दूरी।
चार सेकंड में चली गई दूरी। दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुणे समय। तो चाल कितनी इसकी दी गई है? एक दशमलव दो और समय कितना है? चार। तो बारह चौक अड़तालीस, ये चार दशमलव आठ मीटर है ना। तो ये मतलब यहां तक की जो दूरी आई वो कितनी आ गई? चार दशमलव आठ मीटर आ गई। अच्छा, ये चार दशमलव आठ मीटर हो गई, कौन सी डिस्टेंस? ये वाली चार दशमलव आठ। हमको कौन सी निकालनी? ये डिस्टेंस निकालनी है, इसको भी हम मान लेते हैं, इसकी डिस्टेंस को हमने एक्स मान लिया। और देखिए इसमें जब भी हम लगाएंगे क्या? टेन थीटा, तो टेन थीटा भाई हम पहले छोटे ट्राइंगल में लगा रहे हैं टेन थीटा, ठीक है। तो छोटे ट्राइंगल में जो टेन थीटा बराबर होगा, लंब कितना है? जीरो दशमलव आठ बटे आधार वो एक्स है। बड़े ट्राइंगल में आ जाओ, लंब कितना है? तीन दशमलव छह और आधार बटे आधार, आधार आ जाएगा कितना? चार दशमलव आठ प्लस एक्स आ जाएगा। दशमलव से दशमलव हटा दीजिए, हटा दिया हमने, और चार से काट दीजिए, चार दूनी आठ, चार नैया कितना हो जाएगा? छत्तीस, है ना। मल्टीप्लाई करिए, अड़तालीस दूनी छियानवे, मतलब ये नौ दशमलव छः प्लस दो एक्स बराबर कितना? नौ एक्स, ठीक है। तो ये नौ दशमलव छः बराबर सात एक्स, तो ये आ जाएगा कितना? एक्स इज इक्वल टू नौ दशमलव छः बटे सात। अब इसे आप काट दीजिए तो ये आ जाएगा सात इक्यानम सात, ठीक है। दशमलव रख दीजिए, सात इक्कीस और सात छंग कितना हो जाएगा? बयालीस, है ना, पचास हो जाएगा वो। तो ये हो जाएगा सात सते उनचास, उनचास तक जाएगा, पचास हो जाएगा तो सात बार जाएगा। ये इतने मीटर, या फिर इसको सौ से गुणा कर दें तो ये एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर आ जाएगा, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पैंतालीस का जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियालीस, फोर्टी सिक्स देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स कह रहा है कि एक छह मीटर आ, हाँ ऊर्ध्वाधर स्तंभ है, छह मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई चार मीटर है। हम्म और उसी समय, अब देखिए दो बातें हो रही हैं, उसी समय की बात हो रही, जब भी सेम टाइम देगा ना तो वो कहना चाह रहा है कि उस दौरान जो कोण बना होगा, एंगल, आप उन्नयन कोण जो रहा होगा वो सेम रहा होगा। मान लीजिए कि ये हमारे पास क्या है, छः मीटर ऊर्ध्वाधर स्तंभ है, ये छः मीटर ऊर्ध्वाधर स्तंभ है और उसकी जो साइड है वो चार मीटर की बन रही है, तो इस बीच में एंगल बना होगा, है ना, थीटा।
तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा छः बटे चार मतलब कि तीन बटे दो। अच्छा फिर उसके बाद उसने दूसरी वाली कंडीशन फिर से बताया कि उसी समय मतलब कि जो एंगल ऑफ़ एलिवेशन होगा, हमारा उन्नयन कोण होगा, वो वही रहेगा जो पहले था, थीटा। तो मीनार की छाया छाया की लंबाई वो 28 मीटर है। इस दौरान छाया की मीनार की जो छाया है उसकी लंबाई 8 मीटर है। तो हमसे पूछा है कि वो मीनार की ऊंचाई क्या होगी, तो यहाँ भी टेन थीटा लगा लीजिए। टेन थीटा बराबर कितना आ जाएगा, एच बट्टे अट्ठाईस। इसे समीकरण एक बना दें और इसे समीकरण दो बना दें। दोनों समीकरण को कंपेयर करेंगे, दोनों जगह से टेन थीटा दिया गया है, है ना। तो हम एक और दो से अगर प्रयोग करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन बटे दो बराबर आ जाएगा एच बटे कितना, अट्ठाईस। काट दिया जाए, चौदह हो जाएगा। एच बराबर कितना हो जाएगा, चौदह ती बयालीस मीटर, है ना। तो कितनी हो जाएगी ऊंचाई, बयालीस मीटर की ऊंचाई हो जाएगी। तो छियालीस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सैंतालीस, फोर्टी सेवन। कह रहा है कि सीधी सड़क पे चल रहा व्यक्ति देखता है कि एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं पर उस व्यक्ति के सामने खंभे पर, अच्छा देखिएगा ये हो गया और ये हो गया। मान लीजिए वो कह रहा है सीधी सड़क पर चल रहा व्यक्ति देखता है कि एक किलोमीटर की दूरी पे दो पॉइंट हैं, एक ये ए है और यहाँ पे पॉइंट बी है, ठीक है। चलेगा, ये सभी आंसर जो दिए गए हैं वो मीटर में दिए गए हैं, है ना, मीटर दिए गए हैं, इतने मीटर, इतने मीटर, इतने मीटर, इतने मीटर। तो ये हम दोनों के बीच की दूरी चूंकि एक, एक किलोमीटर कह रहा तो हम इसको एक हज़ार मीटर बना लेते हैं। अच्छा, एंगल देखा क्या गया कि भाई जब ऐसे उसकी तरफ बढ़ा गया, पहले तीस डिग्री का था, फिर वो पचहत्तर डिग्री बन गया, ठीक है। एंगल बढ़ रहा होगा तो इधर चलना है, एकदम क्लियर रहना चाहिए वो। देखिएगा अब ये हो गया टेन पचहत्तर। टेन पचहत्तर का मतलब हो गया अगर हम इसको हाइट को एच ले लें और ये पॉइंट इसको सी मान लेते हैं, उसको डी मान लेते हैं, उठा लीजिए यहाँ पे टेन पचहत्तर है ना, तो टेन पचहत्तर बराबर हो जाएगा हमारा एच बटा बी सी। टेन पचहत्तर यानी कि काट पंद्रह, काट पंद्रह का मतलब हो गया कि दो प्लस अंडर रूट तीन, है ना, दो प्लस अंडर रूट तीन बराबर हो गया एच बी सी, एच बटे बी सी। अगर आप यहाँ से बी सी निकालना चाहते हैं तो बी सी बराबर आप निकाल सकते हैं, आ जाएगा एच बटे में आएगा कितना, दो प्लस अंडर रूट तीन, और उसका कंजुगेट का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आ जाएगा टू माइनस का अंडर रूट तीन, ठीक है। चलिएगा अब पूरा ट्राइंगल उठा लीजिए, बड़ा वाला, पूरा बड़ा ट्राइंगल उठा लिया जाए तो यहां से आ जाएगा टेन थर्टी, बराबर ये आ जाएगा एच बटे कितना, ये आ जाएगा एक हज़ार, ये हो जाएंगे प्लस का हो जाएगा B C plus B C. अब बी सी का वैल्यू हमने निकाल लिया है, वैसे हमको हाइट ही चाहिए चूंकि, है ना, चलिए कोई बात नहीं, हम बी सी की वैल्यू रखे हैं यहाँ पे। ये हो जाएगा टू एच माइनस का अंडर रूट तीन एच। टेन तीस की वैल्यू रखेंगे कि बेटा अंडर रूट तीन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के बाद ये हो जाएगा एक हज़ार plus two H minus under root तीन H equal to under root तीन एच। ठीक है, अब देखिएगा सबको उधर ले जाइए, सबको उधर ले जाएंगे तो एक हज़ार आ जाएगा बराबर, ये दो अंडर रूट तीन हो जाएंगे, तो दो अंडर रूट तीन से आप ले लीजिए कॉमन अंडर रूट तीन, ये भाई प्लस का हो गया उधर जाके, और ये माइनस का वन हो जाएगा और इंटू एच हो जाएगा, इससे काट देंगे तो ये आ जाएगा हमको पाँच सौ मिल जाएगा। तो अच्छा एच बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच सौ बटे में आ जाएगा कितना, डिवाइडेड बाई अंडर रूट तीन माइनस वन, अल्टो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, अंडर रूट तीन प्लस वन, अंडर रूट तीन प्लस वन। ठीक है, ये कितना आ जाएगा, अब देखिए आ जाएगा नीचे दो, दो से काट देंगे तो ये आ जाएगा ढाई सौ इंटू अंडर रूट तीन प्लस वन। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन जो है सैंतालीस का वो होगा करेक्ट, है ना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़तालीस। कह रहा है कि यह देखा गया कि क्षैतिज पर एक मीनार की ओर एक्स मीटर उसके आधार से चलते हुए शिखर का जो उन्नयन कोण है वो तीस अंश है, से बढ़कर साठ अंश परिवर्तित हो गया, मतलब उधर जा रहा है। वही सेम क्वेश्चन था जैसे अभी ऊपर किया हम लोगों ने, ऐसे टाइप का। ठीक है, चलिए अगर उधर जा रहा है भाई एक्स चला, ये यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी चला होगा, एक्स चला, पहले तीस अंश था, बाद में साठ अंश हो गया। अच्छा ये एच रहा होगा तो ये पक्का एच बटे अंडर रूट तीन हो जाएगी, हैं ये कितनी हो जाएगी, एच बटे अंडर रूट तीन। क्यों? क्योंकि भाई अगर हम दोनों का अनुपात निकालेंगे लंब बटे आधार तो अंडर रूट तीन आना चाहिए, टेन साठ बन जाएगा अपने आप। तो हमने एच बाई थ्री ले लिया। हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए इस मीनार की ऊंचाई, है ना, इस मीनार की ऊंचाई मतलब एच की वैल्यू चाहिए। तो साठ वाला हमने प्रयोग कर लिया, उस ट्रायंगल को यूज करने का कोई मतलब नहीं है, वो एच हमने माना था, उसी के आधार पे हमने इसको एच बटे अंडर रूट तीन कर दिया है, है ना। ठीक है भाई, टेन साठ का मान क्या होता है अंडर रूट तीन, तो उसको एच बटे अंडर रूट तीन, एच बटे एच बटे अंडर रूट तीन, तो अंडर रूट तीन ऊपर चला जाएगा, एच से कट जाएगा अंडर रूट तीन, तो टेन साठ हमको तो मिल ही जाएगा। तो टेन तीस लगा दिया जाए यहाँ पे, तो टेन तीस कितना हो जाएगा, लंब बटे आधार, लंब है एच, आधार कितना है एक्स प्लस एच बटे अंडर रूट तीन। टेन तीस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, एक तो हो जाएगा एक्स प्लस एच बटे अंडर रूट तीन और ये अंडर रूट तीन एच हो जाएगा। ठीक है, उधर जब भेजा जाए उसको, X बराबर अंडर रूट तीन एच माइनस का एच बटे अंडर रूट तीन एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा ऊपर? ये आ जाएगा तीन एच माइनस एच यानी कि टू एच बटे अंडर रूट तीन। हमको क्या चाहिए? मीनार की ऊंचाई। तो एक्स बराबर दिया गया है, मीनार की ऊंचाई निकालेंगे तो एच के पदों में आ जाएगी। वो कितनी आ जाएगी? अंडर रूट तीन एक्स बटे दो, अंडर रूट तीन एक्स बटे दो, है ना? यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 49 यानी कि उनचास। कह रहा है कि 12 मीटर ऊंचा एक पेड़ तेज हवा के कारण इस प्रकार टूटता है कि इसका शिखर जमीन पर 36 से 60 अंश का कोण बनाता है। मान लीजिए कि पेड़ था, ये पेड़ रहा होगा और ये टूटा होगा, ठीक है, टूटा, टूट जाने दीजिए, यहां से टूटा, मान लीजिए यहां से टूटा, यहां से टूटा, ठीक है, इतना टूटा होगा। चलिए, ये टोटल बारह था, टोटल कितना था? बारह था। और मान लेते हैं ये एच रहा होगा, तो हमसे पूछा है कि जमीन से कितनी ऊंचाई पर पेड़ टूटा, मतलब एच की वैल्यू चाहिए। तो बताओ ये जो टूटा हुआ भाग होगा वो कितना होगा? बारह माइनस एच, बारह माइनस एच। और ये जो टूटा है यही तो यहां लटका है, ये बारह माइनस एच जहां से टूटा वही तो ये पेड़ वही है, उधर ऊपर का टूटा है बस यहां आके झुक गया है। और कितने का कोण बना रहा है? साठ अंश का कोण बना रहा है। तो हमको वैल्यू निकालनी है किसकी? एच की, ठीक है, निकालते हैं। टेन ना लगा के अब यहाँ पे लंब दिया है और कर, कर्ण दिया है तो साइन लगा दिया जाए, कितना आ जाएगा? साइन साठ लंब एच बटे कर्ण, कर्ण हो जाएगा बारह माइनस एच। साइन साठ का मान रखेंगे तो कितना आ जाएगा? अंडर रूट तीन बटा दो बराबर एच बटे हो जाएगा बारह माइनस एच, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया जाए, करेंगे तो यह आ जाएगा बारह अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट तीन H is equal to two H आ जाएगा, ठीक है। अब यहां से अगर हम एच बराबर निकालेंगे तो एच बराबर आ जाएगा, भाई ये उधर जाएगा तो एच बराबर में आ जाएगा कितना? बारह अंडर रूट तीन बटे, ये उधर प्लस में जाएगा, दो प्लस अंडर रूट तीन है ना, दो प्लस अंडर रूट तीन बटे में आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये आ जाएगा टू माइनस अंडर रूट तीन और टू माइनस अंडर रूट तीन। चूंकि अभी यहाँ पे अंडर रूट तीन की वैल्यू रखना थोड़ा घातक है, है ना, तो देखिएगा एच बराबर, देखिए यहाँ पे हो जाएगा चार माइनस तीन, नीचे एक बचेगा और ये हो जाएगा बारह अंडर रूट तीन इंटू ये आ जाएगा दो माइनस का अंडर रूट तीन, ठीक है। सब जगह वैल्यू रख दीजिए अंडर रूट तीन की, बारह गुणे एक दशमलव सात तीन दो, ठीक है। फिर ये दो माइनस का आ जाएगा एक दशमलव सात तीन दो। कैलकुलेट करेंगे, इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा बारह चौ, बारह दूनी चौबीस की चार आ जाएगा, दो हो जाएंगे बारह तीन छत्तीस, दो अड़तीस, अड़तीस की हो जाएंगी आठ, है ना, तीन आएगा बारह सत्ते चौरासी, चौरासी तीन सत्तासी की सात आ जाएंगी, फिर इसके बाद आठ आ जाएगा, बारह का नंबर बारह आठ बीस, यानी तीन अंकों के बाद दशमलव, तो बीस दशमलव सात चार आठ हो जाएगा। और इसको हम घटाएंगे अगर तो ये यहाँ पे बचने वाला है हमारे पास जीरो पॉइंट टू सिक्स एट, है ना। इनका मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, मल्टीप्लाई करने पे आएगा पाँच दशमलव पाँच सात जीरो, लगभग ऐसा आएगा। तो ये हमारा जो पहला वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। उनचास का जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचास। क्वेश्चन नंबर पचास कह रहा है कि एक जेट हवाई जहाज का जमीनी सतह पर स्थित एक बिंदु ए से किसी क्षण उन्नयन कोण साठ अंश है। ठीक है, देखते हैं इसका उन्नयन कोण जो दिया गया है वो कह रहा है साठ अंश का है। देखिए, हम्म देखते हैं भाई, इसका उन्नयन कोण साठ अंश है। यदि पंद्रह सेकंड के पश्चात कोई जेट है, मान लीजिए वो उड़ रहा होगा, ये जेट है, यहां पे है, ये उड़ रहा है। अच्छा, समान ऊंचाई, ऊंचाई भी दी गई, हवाई जहाज का ऊंचाई जो दिया गया है वो कह रहा है कि डेढ़ सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अंडर रूट तीन मीटर, ये ऊंचाई है यहां तक की। ठीक है, पहले था वो तीस अंश, फिर क्या कह रहा है तीस अंश, पंद्रह सेकंड के पश्चात जेट हवाई जहाज का उन्नयन कोण तीस अंश हो जाता, पहले साठ था बाद में तीस हो गया। अच्छा, मान लीजिए पहले यहाँ रहा होगा तो यहाँ वो साठ रहा होगा, फिर इसके बाद वो तीस हो गया होगा, तो इतनी दूरी को उसे तय करने में पंद्रह सेकंड लगे। कितना सेकंड लगा? पंद्रह सेकंड लगे। तो हमसे वो पूछना ये चाह रहे हैं कि हवाई जहाज की चाल क्या है। चाल मतलब पहले दूरी पता चल जाए कि जो पंद्रह सेकंड में चली गई दूरी है, इन दोनों बिंदुओं के बीच की जो दूरी है वो कितनी है। अच्छा, अब देखिए ये साठ है ना, वो पंद्रह सौ अंडर रूट तीन है, तो हमें सिर्फ अंडर रूट तीन बचना चाहिए, तो मतलब कि लंब बटे आधार पंद्रह सौ अंडर रूट तीन बटे पंद्रह सौ कर दिया जाए, यानी कि ये वाली भुजा भी कितनी हो जाए, पंद्रह सौ अगर हो जाए तो ये साठ बन जाएगा, बन गया तो ये पंद्रह सौ अंडर रूट तीन हो गया, पंद्रह सौ हो गया तो साठ आ जाएगा। ठीक है, अब टेन तीस यहां पे आप लगा दीजिए, टेन तीस बराबर, इसको एक्स मान लिया जाए, दूरी है, समय दिया है, दूरी हमको पता करना पहले एक्स, तो भाई कितना हो जाएगा लंब, वो दिया गया है पंद्रह सौ अंडर रूट तीन बटे एक्स प्लस पंद्रह सौ, एक्स प्लस पंद्रह सौ, ठीक है, टेन अंडर रूट तीन, एक बटे अंडर रूट तीन हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, एक्स प्लस आ जाएगा पंद्रह सौ बराबर अंडर रूट तीन किसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ जाएगा पैंतालीस सौ, है ना, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा भाई तीन हजार। ये दूरी कितनी आ गई, तीन हजार आ गई। अब हमें क्या करना है, हमें निकालना है चाल।
तो चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, दूरी और बटे में कितना टाइम। देखते हैं भाई दूरी बटे समय निकाला जाए, है ना। देखिएगा करते हैं इसको बहुत आसानी के साथ कर देंगे। चलेगा, दूरी कितना है, दूरी दी गई देखो पंद्रह सेकंड लग रहा है तीन हजार बटे समय कितना है पंद्रह सेकंड का काट दीजिए तो कितना आ जाएगा भाई, पंद्रह दूनी तीस, दो सौ आ जाएगा। अच्छा ये दो सौ आया है अभी ये मीटर प्रति सेकंड, लेकिन आंसर जो आ रहा है वो सभी क्या है किलोमीटर। तो एक काम करेंगे, तो हम क्या करेंगे अठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार चालीस, अठारह चौक कितना हो जाएगा बहत्तर, सात सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएगा और पचास में बी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। जब तक तू हार कर भी हार नहीं मानेगा, जब तक तू हार कर भी हार नहीं मानेगा, तब तक तू हार कर भी जीता हुआ माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि a person walking 20 metre towards a chimney, कह रहा है कि एक व्यक्ति चिमनी की ओर 20 मीटर वॉक कर रहा है, टहल रहा है। देखते हैं, ये मान लेते हैं यहां रहा होगा व्यक्ति और ये है ऊपर चिमनी, ठीक है, ये चिमनी है हमारी। चिमनी की तरफ ये आदमी मान लो इस बिंदु से वो गया होगा, इस बिंदु तक पहुंचा होगा, कितना वॉक किया उसने, 20 मीटर वॉक किया। तो उसने देखा क्या, through its base observe that it angle of elevation changes 30 degree to 45 degree. कह रहा है इस दौरान जो एंगल ऑफ एलिवेशन थे था वो 30 डिग्री से चेंज हो गया, कितना मान लो जाके यहाँ पहुंचा होगा, यहाँ पहुंचा होगा तो ये कितना हो गया 30 डिग्री के बाद ये हो गया 45 डिग्री। अच्छा, कह रहा है हाइट ऑफ द चिमनी, तो हाइट ऑफ द चिमनी हम मान लेते हैं कि चिमनी की जो हाइट है वो एच हो जाएगी। अच्छा, चूंकि ये एंगल ऑफ एलिवेशन, ये एंगल कितना है 45 है, तो इसका मतलब क्या है कि इसके आधार और लंब दोनों बराबर रहे होंगे। अगर ये एच है तो ये भी कितना हो जाएगा एच हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा एच। भाई 45 डिग्री का मतलब क्या है कि लंब और आधार दोनों बराबर हो जाएं, ठीक है। तो हमने ये एच माना था, ये हो गया टेन पैंतालीस बराबर एच बटे आधार, तो आधार भी बराबर आ जाएगा जब उसका मान वन रखेंगे तो, ठीक है। अब लगा दिया जाए इस त्रिभुज में टेन तीस लगा दीजिए, तो टेन थर्टी बराबर हो जाएगा लंब यानी कि एच बटे आधार, आधार कितना है पूरी भुजा यानी कि 20 प्लस में एच। टेन तीस का मान रखेंगे कि बेटे अंडर रूट तीन, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा तो ये आ जाएगा 20 plus H equal to H under root तीन या अंडर रूट तीन एच लिख दीजिए, इसको उधर भेज दिया जाए। अच्छा, ये आ जाएगा हमारा 20 इक्वल टू में आ जाएगा एच लेंगे कॉमन तो आ जाएगा अंडर रूट तीन माइनस वन, यानी कि अगर यहाँ से हम एच का वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगा 20 बट्टे में आएगा अंडर रूट तीन माइनस वन, ऊपर नीचे अंडर रूट तीन प्लस वन, यानी कि इसकी कॉन्जुगेट से करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा 20 under root three plus one divided by कितना हो जाएगा? तीन माइनस एक मतलब दो काट दिया जाए, दस आ जाएगा। यानी कि दस into under root three plus one metre, है ना? यानी कि करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया इसमें हमारा? बी वाला जो ऑप्शन है वो क्या हुआ? करेक्ट हो गया। तो पहले का कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इक्यावन का। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बावन की तरफ़, फिफ्टी टू। फिफ्टी टू में भी कह रहा है कि the distance of between, हम्म देखते हैं, कह रहा है the distance between two pillar of length 16 metre और 9 मीटर। दो पिलर है हमारे पास, एक कितना है 16 मीटर का है और एक क्या है 9 मीटर का है। दो पिलर यहाँ पे गिवन है। अच्छा, हम्म बेहतरीन क्वेश्चन है ये। कह रहा the distance between the two pillars, two pillars हैं हमारे पास, ठीक है। इफ द टू एंगल, दो उनके बीच की दूरी कितनी है एक्स मीटर, तो एक ये ले लेते हैं और एक ये ले लेते हैं, हम्म ठीक है। तो इनके बीच का जो दूरी है ना वो एक्स मीटर दी गई है ये, और यहाँ के बीच की जो दूरी है वो एक्स मीटर हमको गिवन है। अच्छा, एक की 9 मीटर है लेंथ और दूसरे की है ये मान लो 9 मीटर हो गई और ये हो गई हमारी 16 मीटर, 9 मीटर और 16 मीटर, ये हो गई 9 मीटर और 16 मीटर, ठीक है। कह रहा है कि if the two angle of elevation of their respective tops from the bottom bottom, कह रहा है कि इनके टॉप से इनके बॉटम के बीच के जो एंगल हैं अदर आर, वो है कॉम्प्लीमेंट्री, है ना, वो है क्या है, पूरक कोण दिए गए हैं। मतलब कि इसके टॉप से इसके बॉटम का जो एंगल है और इसके टॉप से इसके जो बॉटम का एंगल है, है ना, बॉटम मतलब नीचे पाद, तो इन दो, ये दोनों एक दूसरे का, यानी कि ये एंगल और ये एंगल दोनों क्या है, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। तो चलिए ये ले लेते हैं हम 90 माइनस थीटा और ये हमारा हो जाएगा थीटा। इन दोनों का एंगल का सम कितना होना चाहिए 90, वही कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, वही पूरक कोण या कोटि पूरक कोण कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अब हमको क्या करना है, पहले तो इस त्रिभुज को उठा लीजिए, है ना, टेन थीटा वाला त्रिभुज उठाइए, तो ये आ जाएगा टेन थीटा इक्वल टू लंब बटे आधार, लंब कितना है 9 और आधार कितना है एक्स, इसको समीकरण एक बना के चुपचाप छोड़ दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं। दूसरे के पास आइएगा, इस त्रिभुज में आइएगा, 16 वाले में, 16 और एक्स वाले में देखते हैं, ये आ जाएगा कॉट टेन, टेन लगाइए 90 हो जाएगा और एंगल कितना दिया 90 माइनस थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा हो गया बराबर लंब कितना है 16 और आधार कितना है एक्स। अच्छा ये है tan ninety minus theta cot theta, कॉट थीटा इक्वल टू हो जाएगा सोलह बटे एक्स। पलट दिया जाए वैल्यू को, टेन कॉट थीटा को हम टेन क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा अगर लिखेंगे तो वैल्यू पलट जाएगी ना, एक बटे टेन थीटा लिखेंगे तो आ जाएगा एक्स बटे सोलह। अब समीकरण एक और समीकरण दो की कंपेरिजन किया जाए, तुलना किया जाए। समीकरण एक और समीकरण दो से देखिएगा, टेन थीटा बराबर नौ बटे एक्स है, टेन थीटा बराबर एक्स बटे सोलह है, यानी कि ये आ जाएगा nine by x is equal to x by sixteen. Cross multiplication करेंगे तो x square is equal to आ जाएगा nine into sixteen, x is equal to आ जाएगा तीन इंटू चार, यानी कि एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह। ठीक है, तो बावन में यानी कि 52 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 52 में बी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, बावन का बी करेक्ट होगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 53 यानी कि तिरपन। कह रहा है एक वायुयान दो मकानों के ऊपर से उड़ रहा है जिनके बीच की न्यूनतम दूरी जो है वो कितनी है, 300 मीटर है, है ना। दोनों के बीच की दो, दो मकान है हमारे पास, उनके जो बीच की दूरी है वो 300 मीटर दी गई है। देखते हैं, तो एक मकान हमारा हो गया, ये हो गया, और एक मकान ये हो गया। तो हमें वायुयान की ऊंचाई निकालनी है, हम वायुयान की ऊंचाई निकालेंगे। एक वायुयान दो मकानों के ऊपर से उड़ रहा है जिनके बीच की न्यूनतम दूरी, चलो एक ये ले लेते हैं, न्यूनतम दूरी मतलब कम से कम दूरी जो है वो कितनी है, 300 मीटर है। हम्म, देखते हैं एक मिनट। अब देखिए दो वायुयान हैं, उनके बीच की न्यूनतम दूरी की वो बात कर रहा है, यानी कि कम से कम दूरी क्या होनी चाहिए। अब करते हैं इनके दोनों के बीच की दूरी, कम दूरी लगाते हैं। हम्म भाई एक पॉइंट ये ले लीजिए यहाँ पे और एक पॉइंट ये ले लीजिए, दोनों के बीच की जो न्यूनतम दूरी है वो कितनी है, 300 मीटर। ठीक है, 300 मीटर की दूरी पे हैं दोनों मकान। अच्छा, यदि वायुयान में बैठे व्यक्ति को विपरीत दिशा में स्थित दोनों मकानों के अवनमन कोण, अब मान लो वायुयान यहाँ पे है, व्यक्ति देख रहा है, तो दोनों मकान विपरीत दिशा में स्थित हैं, एक इधर स्थित है एक इधर स्थित है। ठीक है, उसको कह रहा है कि एंगल ऑफ जो एलिवेशन है इस दौरान, एंगल ऑफ अवमन, अवनमन कोण की वो बात कर रहा है, एंगल ऑफ डिपर्शन कितना दिया गया है, एक दिया गया है 45 डिग्री, तो मान लेते हैं ये भी हो जाएगा 45, है ना। दोनों क्या होते हैं भाई, ये जेड वाले कोण जैसे बनते हैं, दो समांतर रेखाएं हैं काट रही, दोनों का एकांतर कोण होंगे। अच्छा, इधर देखते हैं, इधर जो है दूसरे वाला जो मकान है उसकी साइड जो अवनमन कोण बन रहा है वो 60 अंश का बन रहा है, ये 60 है और ये भी क्या हो जाएगा, 60 अंश हो जाएगा। तो हमें वायुयान की ऊंचाई बतानी कि कितनी होगी, तो ये हमारा वायुयान है और इसको मान लीजिए एच, ये ऊंचाई हमको बतानी है। देखते हैं, लगाते हैं फॉर्मूला, टेन साठ, एक काम करेंगे छोटा सा, इसे एक्स ले लिया जाए। अब एक बात पता, देखिए मैंने बताया ना 45 है ये, तो इस त्रिभुज में आ जाओ, ये 45 है तो ये भी एच हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? एच, क्योंकि हमें पता है कि आधार और लंब बराबर होंगे तभी 45 होता है। तो ये और ये दोनों सेम हो जाएंगे, इसको आप मान लीजिए एक्स, इसमें लगा दीजिए टेन साठ, तो ये हो जाएगा टेन साठ इक्वल टू लंब बटे आधार एच बटे एक्स। टेन साठ का मान कितना आ जाएगा? अंडर रूट तीन इक्वल टू एच बटा एक्स। ठीक है, यानी कि यहां से हम अगर निकालेंगे तो ये आ जाएगा x is equal to H बटे अंडर रूट तीन। अच्छा ठीक है, हमें x बराबर पता चल गया कि h बटे अंडर रूट तीन है। अब देखिए एक रिलेशन देखिए, ये h प्लस x, ये पूरी भुजा कितनी है? 300 मीटर। कितनी है? 300 मीटर। और देखिए यहाँ पे h प्लस x, 300 मीटर में कौन कौन सम्मिलित है? x में h है और x है। देखो ये वाला h है और ये x है, तो h प्लस x, हमें h चाहिए तो x का मान यहाँ पे उठा के रख लिया जाए, तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा h प्लस h प्लस कितना, h बट्टे अंडर रूट तीन, और इधर कितना है 300, तो ये आ जाएगा 300 इक्वल टू, भाई एलसीएम लेंगे, h ले लेंगे कॉमन, h लेंगे कॉमन यहाँ पे, और एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा अंडर रूट तीन प्लस वन और डिवाइडेड बाई आ जाएगा अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन का इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए। अच्छा, यानी कि अगर हम h की वैल्यू यहाँ से फाइंड करना चाहें तो h इक्वल टू आपको मिलेगा, h इक्वल टू कितना आ जाएगा 300 और साथ में आ जाएगा अंडर रूट तीन, अब बटे में आ जाएगा अंडर रूट तीन प्लस वन, तो अंडर रूट तीन माइनस वन से ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए, कर दिया हमने। ये कितना आ जाएगा भाई, देखो इधर तीन माइनस एक यानी कि दो हो जाएगा, दो से इसे काट देंगे तो ये आ जाएगा डेढ़ सौ, अंडर रूट तीन आ जाएगा, अंडर रूट तीन माइनस वन, ये प्लस भी ये माइनस भी हो जाएगा, तीन माइनस एक दो बचेगा, दो से हमने काट दिया तो कितना आ गया ये, अब आ गया ये डेढ़ सौ अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन माइनस वन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तिरपन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। यानी कि जो मकान की ऊंचाई होगी, वायुयान की जो ऊंचाई होगी वो क्या होगी, एच होगी, है ना, एच हो जाएगी। ठीक है, एच और एच की वैल्यू कितनी आ गई, डेढ़ सौ अंडर रूट तीन और अंडर रूट तीन माइनस वन मीटर। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौवन देखेंगे, फिफ्टी फोर। कह रहा है कि P one, P two, P three are the perspective the perpendicular from the vertices of the triangle of the opposite sides. ठीक है, देखिएगा यहाँ पे ये है, ये है, ये एक ट्राइंगल है। हम्म, और कह रहा है जो P1 है ये P1 हो जाएगा, वो लेंथ हमारी परपेंडिकुलर है, ये P1 हो जाएगा, और इसकी जो लेंथ है वो P2 हो जाएगा, ये P2 लेंथ दी गई है, और इसकी जो लेंथ है ये परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब खींचा गया लंब, ये जो हो जाएगी वो पी थ्री हो जाएगी। P one P two P three अच्छा इसके सामने की भुजा का नाम दे दें ए, इसके सामने की भुजा का नाम दे दें बी, और इसके सामने की भुजा का नाम दे देते हैं सी। ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये निकालना है। तो देखिएगा, हमें एक बात पता है कि हम इसका एरिया निकाल सकते हैं, और एरिया बराबर क्या होता है, एक बटे दो त्रिभुज का क्षेत्रफल। डेल्टा इक्वल टू कितना हो जाएगा, इसी त्रिभुज का निकाल रहे हैं, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, मान लो ये निकाल रहे हैं तो आधार हमारा ए है और ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई है इसकी पी वन। ठीक है, इसी तरह से इसका क्षेत्रफल और एक निकाला जा सकता है, डेल्टा इज इक्वल टू, देखो इधर ये हो जाएगा, आधार कितना है बी, आधार कितना है बी, बी और पी टू है ना, शीर्ष लंब, आधार गुणे शीर्ष लंब, एक बटे दो गुणे आधार गुणे शीर्ष लंब, और इसी तरह से निकाला जा सकता है एक बटे दो सी इंटू पी थ्री। हमने तीनों क्षेत्रफल निकाले हैं और वो तीनों क्षेत्रफल इसी त्रिभुज के हैं। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एक बटे पी वन प्लस एक बटे पी टू प्लस एक बटे पी थ्री का मान चाहिए। हम यहाँ से अगर पी वन निकालना चाहेंगे तो देखिएगा पहले वाले से पी वन कितना मिल जाएगा, पी वन बराबर, तो पी वन बराबर मिल जाएगा कितना, एक तो हमको मिल जाएगा टू डेल्टा, दूसरा बटे ए आ जाएगा, है ना। ठीक है, तो वन बाई पी वन कितना हो जाएगा, चूंकि हमें वैल्यू निकालनी है क्या, one by P one plus one by P two plus one by P three, तो वन बाई पी वन इसका हो जाएगा ए बटे टू डेल्टा, ए बटे टू डेल्टा। अच्छा, इसी तरह से वन बाई पी टू निकाला जा सकता है, वो कितना आ जाएगा, देखिए बी बटे टू डेल्टा आ जाएगा, बी बटे टू डेल्टा। और इसी तरह से पी थ्री निकाला जा सकता है, वो आ जाएगा सी बटे टू डेल्टा। हमसे वैल्यू किसकी पूछा है, one upon P one plus one upon P two plus one upon P three. देखते हैं किसके बराबर होगा, ये निकालना है। तो कितना हो जाएगा, one upon P one plus one upon P two plus one upon P three equal to हो जाएगा कितना, जोड़ दिया जाए सबको, ये आ जाएगा ए प्लस, देखो ए प्लस ए बटे दो लेम दो डेल्टा, बी बटे दो डेल्टा, सी बटे दो डेल्टा, तो ये आ जाएगा ऊपर A plus B plus C बटे टू डेल्टा। अब आपको पता होना चाहिए कि A plus B plus C क्या होता है, टू एस होता है। टू एस मतलब पेरीमीटर होता है, तो टू डेल्टा हो गया, टू डेल्टा, टू से टू काट दिया जाए। देखिए अब हम नो, हमें पता है कि ये क्या हो जाएगा, एक बटे आर के बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमको पता है कि आर बराबर होता है डेल्टा अपान एस, ये एस अपान डेल्टा है तो इसलिए एक बटे आर हो जाएगा, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आप चौवन का जो बी वाला ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। 54 में बी करेक्ट होगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचपन।
अच्छा अभी देखिए बातचीत हो ही गई हमारी पूरी ना P1, P2, P3 के बारे में। हमने P1 का मान निकाला था ना ऊपर वाले क्वेश्चन में। P1 का मान कितना आया था? P1 equal to आ चुका था हमारा two delta upon A, two delta upon A. तो हमें निकालना किसकी वैल्यू, हम पूरा निकाल ले रहे हैं। हमें निकालना है P1 into P two into P three. तो ये पहला क्या हो गया भाई, ये हो गया two delta upon A into ये two delta upon B into two delta upon C. ये आ गया कि नहीं, अभी हम लोगों ने निकाला है, ठीक है। तो देखिएगा इनका सबका मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा आठ डेल्टा क्यूब बटे ए बी सी। अब उत्तर में हम देख रहे हैं कि डेल्टा को उसने हटाया है, है ना, तो आर कैपिटल आर लाया है, तो एक कैपिटल आर के साथ रिलेशन होता है, आर इज इक्वल टू होता है A B C upon four delta, है ना। तो अगर हम यहां से डेल्टा निकालेंगे तो वो आ जाएगा A B C upon four R, A B C upon four R. तो ये हो जाएगा एट। तो हमें डेल्टा को हटाना है, तो डेल्टा के एक तो पहले तो ये रख दीजिए एट बटा में आ जाएगा ए बी सी, और जहां पे हमारा डेल्टा है वहां हम रख सकते हैं क्या, ए बी सी अब बटे में फोर are और उसकी घात में कितना, तीन। तो ये आ जाएगा eight by A B C into ये आ जाएगा ए की घात तीन, बी की घात तीन, सी की घात तीन बटे ये आएगा चौंसठ आर क्यूब. आठ से काट दिया जाए, आठ अट्ठे चौंसठ हो जाएगा। ए बी सी को काटेंगे तो ऊपर स्क्वायर बचेगा बस, यानी कि A square plus B square plus C square बटे एट आर क्यूब, है ना। A square plus B square plus C square बटे एट आर क्यूब. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये सी वाला ऑप्शन जो है पचपन का करेक्ट हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे छप्पन। कह रहा है कि in triangle cos A cos B cos C equal to किसके इक्वल होगा, ये हमको बताना है। देखिएगा एक बेहतरीन क्वेश्चन है ये छप्पन, है ना। <clears throat> देखते हैं, एक काम करते हैं ना, हमको पता है इक्विलेटरल ट्राइंगल में इसको अगर हम ले लें, है ना, इन इक्विलेटरल ट्राइंगल, एक समबाहु त्रिभुज में, एक समबाहु त्रिभुज में सेटिस्फाइड कर दें, अगर जो ऑप्शन सेटिस्फाइड कर जाएगा ठीक है। समबाहु त्रिभुज में क्या होता है भाई, एक तो जो तीनों कोण होते हैं वो क्या होते हैं भाई, साठ अंश के होते हैं, और तीनों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, है ना। और क्या होता है, अगर स्मॉल are की बात करोगे, अंतःवृत्त की त्रिज्या की बात करोगे तो ये याद होने चाहिए हमको, तो ये होती है A upon two under root three, और इसकी परिवृत्त की त्रिज्या की बात करो तो ये आती है A upon under root three. इतना होता है, ये याद रखना है हमको। चलिए हमको वैल्यू किसकी निकालनी है, हमें वैल्यू निकालनी है cos A plus cos B plus cos C. देखिए सबकी जगह पे जब आप साठ रखेंगे तो थ्री कॉस साठ के बराबर हो जाएगा। थ्री कॉस साठ का मतलब कितना हो गया, तीन गुणे एक बट्टे दो, इसका मतलब हो गया तीन बटे दो।
तीन बटे दो हो गया। अच्छा अब हमें क्या करना है, पहले तो कैपिटल आर बटे स्मॉल आर ये ऑप्शन निकाला जाए, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन प्लस, देखिए कैपिटल आर कितना है, ए बटे अंडर रूट तीन, ए बटे अंडर रूट तीन में भाग देंगे ए बटे दो अंडर रूट तीन, तो ये क्या बचेगा भाई, ये हो जाएगा हमारे पास, एक तो दो चीज़ें निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से एक आप निकाल लो, आर बटे आर निकाल लो, काम आएगा, तो ये आ जाएगा ए बटे दो अंडर रूट तीन, अब बटे में आ जाएगा ए बटे अंडर रूट तीन, दोनों काट देंगे, ए से ए कट जाएगा, तो ये तो एक बटे दो आ जाएगा, और कैपिटल आर बटे स्मॉल आर कितना आ जाएगा दो, तो ये आ जाएगा एक दो, यानी कि तीन आना चाहिए, इसके हिसाब से तीन आना चाहिए आंसर, नहीं लेकिन आंसर हमको क्या चाहिए तीन बटे दो। इसके साथ आ जाओ वन प्लस आर बटे कैपिटल आर की वैल्यू कितनी आई है एक बटे दो, कितना आ गया ये तीन बटे दो। अब ऐसा भी हो सकता है किसी और ऑप्शन में भी आ जाए इतना सेम। अच्छा इसके पास देखो तो ये आ जाएगा वन माइनस टू, तो ये तो माइनस का वन हो जाएगा, और यहाँ पे आ जाओ वन माइनस एक बटे दो यानी कि एक बटे दो आ जाएगा। हमको चाहिए क्या था तीन बटे दो, तीन बटे दो कौन सा ऑप्शन दिया हमको, तीन बटे दो हमको बी वाला ऑप्शन दे रहा है, तो बी वाला ऑप्शन छप्पन में करेक्ट हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तावन, फिफ्टी सेवन। कह रहा है कि इन ट्राइंगल एबीसी, एक कह रहा है ट्राइंगल एबीसी है हमारे पास जिसकी भुजाएं वगैरह सब कुछ दी गई हैं, लेकिन हमको बस वो एक बात बताना, एक बात बता गया। इस ट्राइंगल को देखने के बाद हमको पता चल रहा है कि इसकी जो भुजा कोण बी जो है वो नब्बे अंश का है, है ना, कितना है ये नब्बे अंश का है, और बी के सामने की भुजा जो है वो तेरह है, और ये मान लीजिए सी है हमारी, सी बारह हो गई, और ए जो है वो पाँच है, है ना। क्यों? क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए कोण बी बराबर क्या होगा नब्बे अंश होगा। कोण बी बराबर नब्बे अंश हो गया, यहाँ पे कोण बी कितना हो गया नब्बे अंश हो गया। हमको वैल्यू निकालनी है किसकी, हमको वैल्यू निकालनी टेन बी बाई फोर। ये क्लियर हो गया ना भाई। इसमें सबसे बड़ी भुजा है तेरह, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर और पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस एक सौ उनहत्तर, यानी कि ये क्या है हमारा एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में बी के सामने का कोण जो होगा वो नब्बे अंश का होगा, तो बी बराबर नब्बे अंश हो गया। अब हमको वैल्यू किसकी निकालनी है, वैल्यू हमको निकालनी है टेन बी बाई फोर की। टेन बी बाई फोर का मतलब यहाँ पे रखा जाए तो नब्बे बटे चार, नब्बे बटे चार का मतलब हो गया पहले आधा हुआ फिर आधा, यानी कि साढ़े बाईस। हमें किसका मान निकालना है टेन साढ़े बाईस अंश, और टेन साढ़े बाईस अंश का मान आपको याद रहे तो बहुत अच्छा होगा, नहीं आ रहा तो फिर आप इसको टेन साढ़े बाईस को आप पैंतालीस बटे दो करके आप इसे कन्वर्ट करिए, टेन पैंतालीस का सूत्र लगा के हाफ एंगल में कन्वर्ट करके क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के हल करिए, ठीक है। तो टेन पैंतालीस का जो मान होता है वो कितना होता है अंडर रूट टू माइनस का वन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्तावन का जो डी है वो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठावन यानी कि फिफ्टी एट।
कह रहा है कि एक त्रिभुज एबीसी का परिमाप उसके कोणों की जा, एक त्रिभुज का परिमाप है। परिमाप का मतलब क्या होता है? A plus B plus C equal to, कह रहा है उसके कोणों की ज्या के समांतर माध्य, तो इसका समांतर माध्य पहले निकालो, sine A plus sine B plus sine C बटे तीन हो जाएगा। तो ये कोणों की ज्या का समांतर माध्य हो गया। कह रहा है इसका छह गुना है, कौन? परिमाप। तो परिमाप तो हमने ले लिया, इसका छह गुना कर दीजिए, कर दिया, तीन एक अन्नम तीन, तीन दूनी हो जाएगा छः, ठीक है। फिर क्या हो गया ये, फिर कह रहा है A plus B plus C equal to, यहाँ पे ए की जगह साइन ए की जगह पे ए के रख दीजिए, तो ये आ जाएगा टू इंटू कितना, A K plus B K plus C K. ये सूत्र पड़ा है ना साइन रूल का, साइन रूल होता है हमारा, क्या हो जाएगा साइन ए बटा ए साइन बी बटा बी हो जाएगा और साइन सी बटा सी हो जाएगा, ये बराबर किसके होता है के के। तो हम साइन ए की जगह पे ए के, बी की जगह पे बी के, सी की जगह पे साइन सी की जगह पे सी के रख सकते हैं, रख दिया हमने। तो आ जाएगा A plus B plus C equal to two K और आ जाएगा A plus B plus C. तो इन दोनों को काट दिया जाए, के बराबर कितना आ जाएगा एक बटे दो। के का मान एक बटे दो आ गया हमको। अब निकालना क्या है, हमें निकालना है यहाँ से एंगल ए, तो ये वाला रेशियो ले लीजिए। हमने अभी पढ़ा ना साइन ए बराबर क्या होता है ए के, साइन ए इक्वल टू कितना ए के। ए कितना दिया गया है देखो, ए की वैल्यू उसने वन दे दी है, वन इंटू के की वैल्यू वन बाई टू, यानी कि यहाँ पे आ गया हमारे पास साइन ए बराबर एक बटे दो। इट मीन्स साइन ए बराबर एक बटे दो किसका मान होता है, पाई बाई सिक्स का, ठीक है। तो ए बराबर कितना आ गया भाई, पाई बाई सिक्स आ गया, मतलब तीस अंश आ गया। एक बटे दो साइन का होता है मान, साइन तीस का, तो पाई बाई सिक्स आ जाएगा, अट्ठावन का ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर उनसठ की तरफ, fifty nine. Question number fifty nine में कह रहा है कि अगर इसका एंगल ए इतना है, एंगल बी इतना है, तो हमें वैल्यू निकालनी है ए प्लस इसकी। अब देखिएगा, अगर इसका जो एंगल ए है वो हमको दिया है 45 डिग्री और एंगल बी जो है वो 75 डिग्री, दोनों को जोड़ दिया जाए तो कितना हो जाएगा भाई, 120 हो जाएगा। यानी कि जो कोण सी हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा, है ना। तो ये हमको कोण सी मिल गया 60 डिग्री। अब लगा दिया जाए यहाँ पे साइन रूल, साइन रूल लगाएंगे तो कितना हो जाएगा ये ए बट्टे में आ जाएगा साइन 45 बराबर बी के बट्टे में आ जाएगा साइन 75 और सी के बट्टे में आ जाएगा साइन 60।
अब इनके सबके मान रखे जाएं, ठीक है, रखते हैं माइन साइन, साइन पैंतालीस का मान एक बटे अंडर रूट दो आएगा, एक बटे अंडर रूट दो, अंडर रूट दो ऊपर चला जाएगा, यानी कि आ जाएगा अंडर रूट दो ए बराबर, और साइन पचहत्तर का मान रखेंगे, साइन पचहत्तर का मतलब कॉस पंद्रह, कॉस पंद्रह का मान होता है अंडर रूट तीन प्लस वन बटे दो अंडर रूट दो, मतलब दो अंडर रूट दो ऊपर गया, दो अंडर रूट दो, और ये नीचे रहेगा कितना, अंडर रूट तीन plus one equal to sine साठ, अंडर रूट तीन यानी कि दो ऊपर चला जाएगा, तो दो बटे अंडर रूट तीन सी, ऊपर सी हो जाएगा, तो दो बटे अंडर रूट तीन सी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा दोनों रेशियो हो गए, हमको क्या चाहिए, ए और सी के मान निकाल के दोनों को जोड़ देना है, वो ऐसा कह रहा है। ए निकालिए, इन दोनों से निकालिए, ये अनुपात हमारा फर्स्ट हो गया और ये सेकंड हो गया और ये थर्ड हो गया। तो आप फर्स्ट और सेकंड से उठाइए, फर्स्ट और सेकंड वाला अनुपात उठाइए, कितना दिया है, under root two A is equal to दो अंडर रूट दो बी बटा अंडर रूट तीन प्लस वन। तो ये अंडर रूट दो से अंडर रूट दो काट दीजिए, यानी कि यहाँ से हमको मिला बी इज इक्वल टू कितना, दो B, A is equal to मिल गया दो बी बटा में अंडर रूट तीन प्लस वन, एक तो ये मिल गया, दूसरा सेकंड और थर्ड से देखिएगा ये कितना आ जाएगा, दो अंडर रूट दो बी बटे आ जाएगा under root three plus one, और ये आ जाएगा टू सी बटे अंडर रूट तीन। इस टू से इस टू को काट दीजिए, काट दिया हमने ना, यहाँ से सी अगर हमको निकालना है तो सी कितना आ जाएगा, एक तो ये हो जाएगा हमारा अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन का मल्टीप्लाई अंडर रूट छः बी, और बटे में यही रहने दीजिए अंडर रूट तीन प्लस वन इक्वल टू हो जाएगा सी। अच्छा ये सी की वैल्यू मिल गई। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, यहाँ पे प्रश्न में हमको वैल्यू निकालनी है A plus A plus C under root दो की, ठीक है। ए कितना आ गया है, ए दिया गया है हमको टू बी बटे में अंडर रूट तीन प्लस वन प्लस, और देखिए सी कितना हो जाएगा भाई, ये हमारा अंडर रूट दो इसमें मल्टीप्लाई भी करना है तो अंडर रूट दो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा अंडर रूट बारह बी बटे में आ जाएगा अंडर रूट तीन प्लस वन। इसको लिख सकते हैं चार तिया बारह, यानी कि ऊपर से दो बी कॉमन हो जाएगा, आराम से दो बी कॉमन लिया जा सकता है, दो बी लेंगे कॉमन तो यहाँ वन बचेगा प्लस, और देखो चार तिया बारह को हम लिख सकते हैं दो अंडर रूट तीन, दो निकल गया बाहर तो अंडर रूट तीन यहाँ बचा, और डिवाइड में आ गया अंडर रूट तीन प्लस वन, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और बचेगा क्या, टू बी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, उनसठ का डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे साठ।
क्वेश्चन नंबर साठ में कह रहा है कि in triangle A B C R one R two R three are in harmonic progression. एक बात याद रखेंगे, इसे हम इस तरह के जो प्रश्नों को जहां पे आर आएगा, कैपिटल आर आएगा, आर वन आएगा, आर टू आएगा, आर थ्री आएगा, तो एक रिलेशन मेरा याद रखेंगे, ये काम कर जाएगा। देखिएगा एक त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल में ये वर्क करेगा, सिर्फ जहां पे राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है वहां पे ये वर्क करेगा। ये हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। तो इसकी तीन भुजाएं ले लेते हैं, एक भुजा ले रहे हैं हम क्रम से, तो ये एक बात याद रखना है हमको, two R one, R one बराबर याद रखेंगे, आर वन बराबर होता है टू आर टू बराबर होता है three R three, three R three, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। इसके बाद ये हो गया आर वन। अब हमें क्या करिए, यहीं से शुरुआत करिए, तो ये सी की वैल्यू यहाँ होती है तीन, ठीक है, और बी की जो वैल्यू होती है वो होती है चार, और ए की जो वैल्यू होती है वो होती है पाँच, ठीक है। मतलब एक समकोण त्रिभुज हम ले रहे हैं, देखो तीन चार पाँच भुजाएं हैं ना, ये लिए आर थ्री, सी से शुरुआत कर दीजिए, फिर लौटते आइए बी का मान चार लीजिए, ए का मान पाँच लीजिए। अच्छा, अब यहाँ पे प्रोपोर्शनल वैल्यू, प्रोपोर्शन वैल्यू निकाला जाए, देखिएगा यहाँ पे आर वन जो आ जाएगा, आर वन आएगा, एलसीएम लेंगे, दो और तीन का छः आएगा, भाग दीजिए सबसे छः में, सबसे छः में भाग दे दीजिए तो आर वन की वैल्यू छः आ जाएगी, और आर टू की जो वैल्यू आ जाएगी वो तीन आ जाएगी, और आर थ्री की जो वैल्यू आ जाएगी प्रोपोर्शनल वैल्यू वो दो आ जाएगी। तो तीनों चीज़ें क्लियर हो गई, एक आर वन, एक आर टू, एक आर थ्री। कह रहा है कि ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है, तो एक बार हम देख लेते हैं। तो इन्हीं R one, R two, R three के लिए जो भुजाएं आती हैं वो क्या आती हैं, पाँच चार तीन आती हैं। तो कह रहा है कि ये हम देख लेते हैं कि जो आर वन है, आर वन और आर टू और आर थ्री, ये कह रहा है कि ये कह रहे हैं कि एच पी में है, तो हम चेक कर लेते हैं कि क्या सच में एच पी में है। तो हमारा क्या है, आर वन क्या है, छः है, और ये क्या है, तीन है, और ये क्या है, दो है। देखते हैं एच पी में है कि नहीं। एच पी में होने के लिए क्या होगा भाई, है ना, इसका जो हार्मोनिक मीन है यानी कि एच एम है, यानी कि एच एन मतलब कितना है, वो तीन हो जाएगा, बीच वाला होता है हार्मोनिक मीन, ठीक है, वो एच एम हो गया। और क्या हो जाएगा, टू इंटू ए बी, तो छः और दो, तो ये हो गया छः गुणे दो बटे ए प्लस बी, यानी कि छः प्लस दो यानी कि आठ। कितना आना चाहिए, अगर तीन आ जाता तो हार्मोनिक में मान लेंगे, तो कितना हो जाएगा भाई, छः चौका चौबीस, या काट दीजिए इसको, छः चौका चौबीस हो गया और चौबीस बटे आठ हो गया, आठ एक नौ आठ, आठ त्रिक चौबीस, तो देखिए दोनों आ गया तीन बटा तीन। मतलब कि जो यहाँ पे R one, R two, R three है, यानी कि छः तीन और दो जो है वो हार्मोनिक प्रोग्रेशन में हैं, और इन्हीं के लिए हमारे पास ए बी सी कितना निकल के आया, ए बी सी आया पाँच, तो भाई ए बी सी यानी कि पाँच कॉमा चार कॉमा तीन जो है वो किस में है, वो हैं एच पी में।
एपी में। किसमें है? एपी में है। अगर R1, R2, R3 यानी जिनकी वैल्यू हमने निकाली वो छः तीन दो हैं तो क्या होगा? पाँच चार तीन ये एपी में होंगे। यानी कि R1, R2, R3 अगर हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है तो एबीसी किसमें होंगे? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होंगे। यानी कि 60 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 61। कह रहा है कि एक एन भुजाओं वाले सम बहुभुज, सम बहुभुज, एम भुजाओं वाले समबहुभुज जिसकी भुजा ए है के अंतःवृत्त एवं परिवृत्त की त्रिज्याओं का योग हम ले रहे हैं भुजाओं की संख्या। समबहुभुज का मतलब होता है जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर हों। तीनों भुजाएँ हम समबहुभुज ले रहे हैं, बहुभुज तो बहुभुज होता है, तो हमने ले लिया ए ए ए, मतलब कि ये हमने एक ले लिया समबहुभुज का जिसका नाम है समबाहु। क्या नाम है? समबाहु त्रिभुज ले लिया हमने, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे कह रहा है अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्याओं का योग। तो एक काम करते हैं, पहले अंतःवृत्त की त्रिज्या बताओ कितनी होती है इसकी। अगर भुजा ए होती है तो इसके अंतःवृत्त की त्रिज्या होती है ए बटे दो अंडर रूट तीन, और परिवृत्त की त्रिज्या होती है ए बटे अंडर रूट तीन। तो इन दोनों को हल कर लिया जाए। वो कह रहा है दोनों का योग, तो स्मॉल are और कैपिटल आर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ए बटे हो जाएगा दो अंडर रूट तीन प्लस ए बटे अंडर रूट तीन। एक काम करते हैं, कॉमन ले लेते हैं ए प्लस अंडर रूट तीन को, ये कितना आ जाएगा एक बटे दो प्लस वन आ जाएगा, और ये आ जाएगा ए बटे अंडर रूट तीन, और ये हो जाएगा तीन बटे दो। काट देंगे अंडर रूट तीन है, ऊपर वाले को अंडर रूट तीन को अंडर रूट तीन रखेंगे, तो ये आ जाएगा ए अंडर रूट तीन बटा दो। अच्छा, अब वो ऑप्शन जहां पे एन का मान थ्री रख दिया जाए और एन का मान थ्री रखा जाए, तो अगर कोई ऑप्शन हमको ए बटे अंडर रूट तीन दे देगा तो वही इसका करेक्ट आंसर होगा। रखा जाए यहाँ पे पहला ऑप्शन देखा जाए ये वाला, ये कितना हो जाएगा ए बटा में चार। एन का मान तीन रखेंगे ना तो कॉट पाई बाई सिक्स हो जाएगा। कॉट पाई बाई सिक्स का मतलब कितना हो गया कॉट तीस, और कॉट तीस का मान क्या होता है अंडर रूट तीन, है ना, अंडर रूट तीन बटा अंडर रूट तीन ही तो होगा, यानी कि ये कितना आ गया अंडर रूट तीन ए, ये कितना हो गया अंडर रूट तीन ए बटा चार, ये तो नहीं होगा, इसके पास आइए, ये आ जाएगा A pi by three, pi by three, N का मान थ्री है, एन बराबर कितना है थ्री, एन क्या है भुजाओं की संख्या, एन का मान थ्री है, तो रखा भाई जाए भाई पाई बाई थ्री मतलब साठ, साठ का मतलब कितना हो गया एक बटे अंडर रूट तीन, यानी कि ये आ जाएगा ए बटे अंडर रूट तीन। इसके पास चलते हैं, ये आ जाएगा ए बट्टे दो, और ये कितना हो जाएगा pi by six. Pi by six का मतलब अंडर रूट तीन। पाई बाई सिक्स का मतलब क्या हो गया? Cot pi by six, under root तीन हो जाएगा उसका मान। अरे कॉस साठ, कॉस तीस का मान कितना हो जाएगा? अंडर रूट तीन। तो ए अंडर रूट तीन बटे दो कौन सा ऑप्शन दे रहा है? यही तो लाना है हमको। तो ये सी वाला ऑप्शन दे तो रहा है। तो ये ये ऑप्शन और ये ऑप्शन दोनों मैच हो गए। दोनों मैच हो गए तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी वन का, है ना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखेंगे। कह रहा है कि किसी त्रिभुज एबीसी में जो सी बराबर दिया गया है वो हमको दिया गया है pi by two, angle C बराबर नब्बे अंश दे दिया गया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा, अभी थोड़ी देर पहले बातचीत भी हुई थी, तो अगर एंगल सी बराबर जो है वो पाई बाई टू दिया गया है, नब्बे अंश दिया गया है, सिक्सटी टू की हम बात कर रहे हैं, तो करते हैं इसको हम भी आसानी से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिएगा, मान लेते हैं कि नब्बे अंश है तो एक नब्बे अंश का त्रिभुज ले लीजिए, समकोण त्रिभुज एक ले लीजिए, ये हो गया हमारा सी है ना नब्बे अंश, तो ये सी हो जाएगा, और सी के सामने की भुजा जो होगी वो कर्ण हो गई, उसे हमने पाँच ले लिया, ठीक है, और एक हमारी थ्री हो जाएगी, मान लो ये ए हो जाएगा और ये बी हो जाएगा, और बी के सामने की भुजा चार हो जाएगी। ये हम अपने से लेट कर रहे हैं, दिया नहीं है कहीं, ठीक। तो हमने ले लिया भाई, हमने एंगल देखा कि सी बराबर पाई बाई टू नब्बे अंश है, तो हमने सी को नब्बे अंश लिया, समकोण त्रिभुज हमने ले लिया। अच्छा, इस दौरान इसके जो अंतःवृत्त की त्रिज्या होगी, अंतःवृत्त की त्रिज्या वो क्या होगी भाई, स्मॉल are बराबर क्या होता है, delta upon S, delta upon S. तो डेल्टा कितना हो जाएगा, देखो एक बटे दो तीन गुणे चार है ना, एक बटे एक बटे दो गुणे बारह यानी कि छः आ गया, छः, इनका सबको जोड़ लो तो ये हो जाएगा पाँच तीन आठ चार बारह बटे दो छः, वो भी आ जाएगा छः बटे छः, यानी कि डेल्टा का मान, आर का मान कितना आ गया, वन आ गया। कैपिटल आर देखिए परिवृत्त की त्रिज्या, आपको पता है कि जो परिवृत्त होता है वो कर्ण का मध्य बिंदु होता है, है ना, किसी समकोण त्रिभुज का जो परिवृत्त होता है वो कर्ण का मध्य बिंदु होता है, तो ये आ जाएगा पाँच बटे दो। तो हमसे कह रहा है कि अंतःवृत्त और परिवृत्त की त्रिज्याओं का योग, त्रिज्याएं कैपिटल आर हो तो हमको ये निकालना है। देखिएगा भाई, तो हमको निकालना क्या है, two into R plus R, तो आ जाएगा टू इंटू आर कितना दिया गया है एक, और ये कितना दिया गया है पाँच बटा दो, ये कितना आ जाएगा टू इंटू सात बटा दो, दो से दो काट दें कितना आया सात आ गया, ठीक है सात आ गया। अच्छा अब देखिए चेक कर लेते हैं, जो ऑप्शन हमको सात दे देगा वो करेक्ट हो जाएगा। ए का वैल्यू कितना है तीन प्लस चार, ये तो सात दे दिया, और आगे देखते हैं कोई दूसरा तो नहीं दे रहा। बी प्लस सी, बी और सी को जोड़ेंगे तो नौ आएगा, सी प्लस ए, सी और ए को जोड़ेंगे तो आठ आएगा, और इन सबको जोड़ेंगे तो बारह आएगा। हमें क्या चाहिए, जो ऑप्शन हमारा सात दे रहा है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 62 का जो ए ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 63।
63 में हमसे कह रहा है कि डेल्टा इज इक्वल टू दिया गया है A square minus B minus C का whole square then the tan A tan A का मान क्या होगा? देखिएगा यहाँ पे। डेल्टा इक्वल टू दिया है हमको ए स्क्वायर माइनस का बी माइनस सी का स्क्वायर। एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, है ना? देखिए यहाँ पे तो ए प्लस हो जाएगा बी माइनस सी, एक ब्रैकेट में हो गया, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा? A minus B plus C. अच्छा देखिए ए प्लस बी की जगह पे हम रख सकते हैं, एक बात हमको पता है कि टू एस बराबर होता है A plus B plus C, तो हम A plus B plus C की जगह पे क्या रख सकते हैं? तो वो रख सकते हैं हम टू एस माइनस सी, यहाँ पे हमने रख दिया टू एस माइनस सी, ठीक है, टू एस माइनस सी और एक माइनस सी पहले से है। और यहाँ पे ए प्लस सी की जगह पे भी हम रख सकते हैं क्या, टू एस माइनस बी और एक बी पहले से है वहाँ पे, ठीक है, इतना आ गया। अच्छा ये डेल्टा दिया गया है तो हम डेल्टा को अगर थोड़ा सा काम करेंगे तो डेल्टा की जगह पे हम लिख सकते हैं क्या, डेल्टा की जगह पे हम लिख सकते हैं, अच्छा हम्म टेन ए चाहिए हमको ना, ठीक है, तो डेल्टा की जगह पे हम लिख सकते हैं क्या, S into S minus A, root होता नहीं है, रूट के अंदर हो जाएगा कितना हो जाएगा, रूट के अंदर S into S minus A, S minus B और S minus C equal to, देखिए टू, ये हो जाएगा two S minus two C और ये हो जाएगा two S minus two B, दोनों जगह से दो दो कॉमन लेंगे, चार आ जाएगा और ये आ जाएगा एक एस माइनस सी और दूसरा क्या आ जाएगा एस माइनस बी, दोनों तरफ वर्ग कर दिया जाए तो आ जाएगा एस, या छोटा सा काम किया जाए, हम्म हम्म वर्ग ही कर दो, वर्ग कर दिया जाए, वर्ग करेंगे तो ये आ जाएगा S into S minus A S minus B S minus C equal to four into ये हो जाएगा एस माइनस सी का स्क्वायर और एस माइनस बी का स्क्वायर, और फोर का वो सोलह हो जाएगा ना, वर्ग कर रहे हैं सोलह हो जाएगा ये। अब जो कट रहा है उसे काट दिया जाए तो देखिएगा एस माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया, तो ये एस माइनस बी कट जाएगी, एस माइनस सी कट जाएगी, ये ये कट जाएंगी, एक एक घातें हमारे पास बचेंगी। अब ये आ जाएगा हमारे पास S into S minus A और डिवाइडेड बाई आ जाएगा कितना, एस माइनस सी और S minus B equal to कितना, सोलह। अच्छा अब ये टेन ये वैल्यू होती है, अगर रूट लगा होता तो टेन ए की वैल्यू होती है, टेन ए बाई टू की वैल्यू होती, तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी किसकी, tan square A by two की, tan square A by two की, रूट नहीं लगा ना इसलिए स्क्वायर कर लेते हैं, ठीक है। रूट लगा होता, अगर इसी में रूट लगा होता तो किसकी वैल्यू हो जाती फिर वो tan square tan A by two.
हम्म तो स्क्वायर के लिए लिया हमने सोलह, वर्ग ले लो, वर्गमूल ले लो दोनों तरफ, तो ये आ जाएगा tan A by two. Tan A by two का जो वैल्यू आ गया वो कितना आ गया, वो आ गया हमारा, हम्म, ये था हमारे पास एस माइनस सी था, ठीक है, एस माइनस बी था, काट दिया हमने, उधर एस माइनस बी बचा। हम्म तो अब आ गया हमारे पास वैल्यू जो आई, भाई ये सूत्र बन गया हमारा साइन का। ओहो, ये उल्टा हमने लिख दिया, ये साइन नहीं, ये बन रहा है कॉट का, ये कॉट का बन रहा है ना, ये क्या बन रहा है हमारा cot square A by two बना। ये कॉट का सूत्र होता है, S into S minus A, ऊपर कॉस है ना, तो ये कॉट का होगा, cot square A by two. तो यह यहाँ से आ गया हमारा कॉट ए बाई टू कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा चार। तो हम टेन ए बाई टू यहाँ से निकालेंगे तो टेन ए बाई टू बराबर आ जाएगा एक बटे चार। लेकिन हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है टेन ए। टेन ए बराबर सूत्र क्या होता है, two tan A by two बटे में one minus tan square A by two, two into tan A by two एक बटे चार हो जाएगा, बटे वन माइनस एक बटे सोलह हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा, दो बटे चार गुणे आ जाएगा सोलह बटे पंद्रह, काट दिया जाए तो ये चार आ जाएगा, है ना, चार दूनी आठ बटे पंद्रह। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, टेन ए की जो वैल्यू होगी वो आठ बटे पंद्रह होगी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, देखते हैं कह रहा है कि किसी त्रिभुज की भुजाएं three x plus four y, और ये किसी त्रिभुज की भुजाएं दी गई हैं हमको। एक बात इन्होंने बोला है कि x का है, x और जो y है वो क्या है, ग्रेटर देन जीरो है। x और y के जो मान है वो क्या है, जीरो से बड़े हैं। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे हम x की वैल्यू वन ले लेते हैं, y की वैल्यू टू ले लेते हैं, ठीक है। हमने ले लिया, जीरो से बड़े मान ले लिया हमने, और देखते हैं तीनों भुजाएं क्या क्या आ रही हैं। देखिएगा ये क्या है, तीन एक्स प्लस फोर वाई, तीन एक्स प्लस फोर वाई, तो भाई x का मान वन लो तो आ जाएगा तीन प्लस y का मान दो लेंगे आठ आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा ग्यारह। फिर अगली वाली भुजा देखा जाए क्या है, अगली भुजा है हमारी फोर एक्स प्लस तीन y equal to, equal to कितना हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, x की जगह पे वन रखेंगे प्लस छः हो जाएगा, तीन दूनी छः, छः चार दस हो जाएंगे, है ना, तो दस हो गए। फिर आगे ये चार एक्स प्लस तीन है ना, चार एक्स ये है, वाई का मान हमने दो लिया है, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा चार और ये हो जाएगा छः, ठीक है, कितना हो गया भाई? ये हो गया चार और ये हो गया छः, तो छः चार दस हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। ये हो गया पाँच एक्स प्लस पाँच वाई अगली है भुजा, तो कितना हो जाएगा ये? पाँच हो जाएगा प्लस दस हो जाएगा, पाँच प्लस दस कितना हो जाएगा? पंद्रह। अच्छा, इसमें सबसे बड़ी भुजा देखा जाए कौन सी है, तो हम देख रहे हैं कि जो सबसे बड़ी भुजा है उसका वर्ग किया जाए, है ना। दो चीज़ें होती हैं कि अगर मान लीजिए कि सबसे बड़ी भुजा क्या है, वो बड़ी है, सबसे बड़ी भुजा का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग से बड़ा है, तो इस कंडीशन में अधिक कोण त्रिभुज होगा। लेकिन अगर सबसे बड़ी भुजा का वर्ग क्या है, छोटा है, है ना, अब वो किस किससे छोटा है, A square plus B square से, तो इस कंडीशन में ये हमारे पास होगा न्यून कोण त्रिभुज, है ना, ये क्या हो जाएगा, न्यून कोण त्रिभुज। और अगर सी स्क्वायर बराबर है A square plus B square के, तो इस कंडीशन में इक्विलेटरल ट्राइंगल, सॉरी समकोण त्रिभुज होता है, है ना, समकोण त्रिभुज होता है। तो ठीक है, देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला। सबसे बड़ी भुजा देखा जाए बात पंद्रह, पंद्रह का वर्ग कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस। अच्छा, और इसके बाद ग्यारह का वर्ग कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस प्लस हो जाएगा सौ, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास दो सौ इक्कीस। अब हम ये देख रहे हैं कि जो दो सौ इक्कीस है, दो सौ पच्चीस है जो, यानी कि सी स्क्वायर है वो बड़ा है किससे, A square plus B square से। और ऐसी कंडीशन को कौन सा त्रिभुज बनता है, इस कंडीशन में हमको बनता है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, यानी कि अधिक कोण होगा। ये क्या होगा, अधिक कोण त्रिभुज होगा, यानी कि इसमें एक कोण क्या होगा, ऑब्ट्यूस एंगल होगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, मेरी बात समझ में आई ना। सबसे बड़ी भुजा का वर्ग अगर शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग से बड़ा है तो अधिक कोण त्रिभुज होगा, छोटा है तो न्यून कोण त्रिभुज होगा, बराबर है तो समकोण त्रिभुज होगा। आगे बढ़ेंगे साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पैंसठ, क्रय यदि त्रिभुज ए बी सी के कोण समांतर श्रेणी में हो तो, अब बताइए अगर किसी त्रिभुज के कोण समांतर श्रेणी में होते हैं तो होता क्या है भाई। मान लीजिए कि कोण ए और कोण बी और कोण C dot dot in A P, अब ये समांतर श्रेणी में हैं तो कितना हो जाएगा, टू बी बराबर हो जाएगा ए प्लस सी। तो भाई A plus B plus C बराबर होता है एक सौ अस्सी अंश, तो ए प्लस सी की जगह पे अगर हम टू बी रख देंगे तो टू बी प्लस बी बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी अंश, यानी कि यहां से हमको मिल जाएगा बी इक्वल टू साठ अंश, है ना। बी कितना मिला, साठ अंश। तो हम लगा देते हैं यहाँ पे फॉर्मूला किसका, कॉस बी का। कॉस बी का सूत्र क्या होता है, वो होता है C square plus ए स्क्वायर माइनस का B square divided by two C A. Cos साठ कॉस साठ का मान कितना होता है? एक बट्टे दो इक्वल टू कितना आ जाएगा? C square plus A square minus B square upon two C A. Two से टू को काट दिया जाए, यानी कि ये आ जाएगा सी ए इक्वल टू कितना? C square plus A square minus B square. अच्छा देखिए यहाँ ऑप्शन सभी बी स्क्वायर में दिए गए हैं, तो बी स्क्वायर वाला निकाल दो। तो अगर इसमें हम बी स्क्वायर को इधर ले आएँ तो इधर कितना हो जाएगा? C square plus A square minus का सी ए। तो बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा C square plus A square minus C A. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पैंसठ का जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर छाछठ, सिक्सटी सिक्स। अच्छा अब देखिएगा यहाँ पे कह रहा था कि फोर आर, देखिए कि मैंने आपको क्या बताया था, अभी थोड़ी देर पहले मेरी बातचीत हुई थी कि अगर मान लीजिए कि ये इसने ऑप्शन दिया राइट एंगल का, तो हम एक बार राइट एंगल ट्रायंगल वाली कंडीशन सेटिस्फाइड करवा लेते हैं। हमने क्या लिया था, हमने लिया था कि अगर सी का मान क्या हो भाई, पाँच ले लिया जाए, ठीक है, वो अगर सेटिस्फाइड कर गया तो मामला सेटिस्फाइड हो जाएगा, राइट एंगल ट्रायंगल हम बोल देंगे। हम राइट एंगल ट्रायंगल को पहले सेटिस्फाइड करवा रहे हैं। ये हो गया पाँच, ये मान लो जो सी कोण है तो ये हमारी सी भुजा हो जाएगी, ये ए कोण है तो सामने हमारी ए भुजा हो जाएगी, वो तीन हो गई, और ये बी भी जब बी कोण है तो ये बी भुजा हो जाएगी और बी हो गया चार, ठीक है। हम इसको सेटिस्फाइड करवाते हैं। आपको पता है कि इसका और परिवृत्त की जो त्रिज्या होगी वो कितनी हो जाएगी भाई, पाँच बटे दो, क्योंकि कर्ण का मध्य बिंदु होता है परिकेंद्र, कर्ण का मध्य बिंदु होता है परिकेंद्र, तो यही इसकी त्रिज्या हो जाएगी। व्यास हो गया है पूरा, त्रिज्या कितनी हो जाएगी, यानी कि कैपिटल आर बराबर कितना आ जाएगा, पाँच बटे दो, ठीक है। रखते हैं यहाँ पे, ये अगर इस कंडीशन को सेटिस्फाइड कर गया तो हम राइट एंगल ट्राइंगल बोल देंगे, नहीं होगा तो फिर सोचेंगे, फिर नॉर्मल लगाएंगे इसको, A square plus B square plus C square. अच्छा ये आ गया एट, आर की जगह पे हमें क्या रखना है, आर की जगह पे रखना पाँच बटे दो, यानी कि ये आ जाएगा पच्चीस बटे चार बराबर, इधर कितना आ गया ए स्क्वायर, ए का कितना हो जाएगा नौ प्लस बी स्क्वायर सोलह प्लस सी स्क्वायर पच्चीस, ये कितना हो जाएगा चार एक अन्नम चार, चार दूनी आठ, ये हो गया पच्चीस दूनी पचास, और ये कितना हो गया सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस प्लस पचास, है ना, दोनों पचास हो गया ना। ये संतुष्ट कर रहा है ना, सेटिस्फाइड कर रहा है कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल ही है, है ना। कौन सा ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल है, तो ट्राइंगल कैसा है, राइट एंगल ट्राइंगल है, है ना, राइट एंगल ट्राइंगल है, यानी कि छाछठ में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि इन ट्राइंगल ए बी सी कह रहा है कि sine A sine B sine C equal to इतना दिया गया है। अच्छा अब हमको एक बात पता है कि क्या बात पता है? हमको बात ये पता है कि इस दौरान अगर कोणों में अनुपात दिया गया तो यही क्या होता है हमारा? ये होता है ए अनुपाते बी, ए अनुपाते बी अनुपाते सी, है ना? साइन रूल क्या कहता है? ज्याओं में अनुपात और भुजाओं में अनुपात दोनों बराबर होते हैं, है ना? तो ए अनुपाते बी अनुपाते सी वही आ गया हमारा, एक अनुपाते दो अनुपाते तीन। अच्छा अब देखिए इन्होंने बी को बनाया है कितना? दो। बी का अनुपात जो है दो और ए का क्या है? एक, और सी का क्या है? दो। हमें एक काम करना है, पेरीमीटर तो निकालना निकालना है, लेकिन देखिए यहाँ बी का उन्होंने मान दिया है, है ना? अब क्वेश्चन में बी का मान नहीं दिया, लेकिन यहाँ पे बी का मान दिया था, बी इज इक्वल टू कितना दिया था? फोर, है ना? इसी साथ में और दिया था क्या? बी इक्वल टू फोर। हमको बी की वैल्यू फोर दी गई है। अब देखिए, अब अगर हम थोड़ा सा काम करें, है ना, तो ए बराबर हमको के मिल सकता है, ए बराबर के, बी बराबर टू के, सी बराबर ये तीन है, तीन के, ठीक है। अब देखिए बी का मान चार दिया है हमको, यही रख लो, चार बराबर टू के, तो यहाँ से चार बराबर टू के यानी कि के बराबर कितना आ गया? दो आ गया। के का मान कितना आ गया साहब? दो आ गया। अच्छा, हमको निकालना क्या है? पेरीमीटर। पेरीमीटर, तो पेरीमीटर का मतलब क्या होता है? तीनों भुजाओं का योग, यानी कि A plus B plus C. A कितना है? K plus two K plus three K, तो कितना हो जाएगा ये? छः के हो जाएगा। तो छः गुणे के का मान कितना है? दो, छः दूनी कितना हो जाएगा? बारह। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सड़सठ का जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट यानी कि अड़सठ। अड़सठ में कह रहा है कि sine A sine B minus C. देखिए साइन ए की जगह पे हम ये रख सकते हैं, हमको पता है कि A plus B plus C बराबर कितना होता है? पाई। तो ए की जगह पे हम रख सकते हैं sine B sorry pi minus B plus C, है ना। तो रखिए भाई, तो ये बन जाएगा साइन एक सौ अस्सी माइनस बी प्लस सी यानी कि साइन बी प्लस सी, यानी कि ए की जगह पे बी प्लस सी आ जाएगा into sine B minus C ये हो गया, बी प्लस सी ये हो गया इक्वल टू, यहाँ पे साइन सी है ना, साइन सी की जगह पे हम रख सकते हैं ए प्लस बी। भाई यहाँ पे 180 माइनस ए प्लस बी रखोगे तो 180 माइनस थीटा वो साइन थीटा के ही बराबर होता है, तो ये आ जाएगा साइन ए प्लस बी और ये इनटू में आ गया साइन ए माइनस बी। अच्छा ये कितना हो जाएगा? Sine sine B plus C sine B minus C, ये सूत्र हो जाता है किसका? ये हो जाएगा sine square B minus sine square C equal to, ये हो जाएगा sine square A minus sine square B, ठीक है। अच्छा साइन बी की जगह पे हम बी के रख सकते हैं, सी की जगह पे सी के रख सकते हैं साइन सी की जगह पे तो ये कितना हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा B square K square minus C square K square equal to A square K square minus B square K square. K square दोनों तरफ़ से कॉमन लेके काट दिया जाए, यानी कि आ जाएगा बी स्क्वायर माइनस का C square is equal to A square minus का बी स्क्वायर। अब कितना हो जाएगा ये? बी स्क्वायर बी यानी कि टू बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा A square plus C square. यहाँ से हमको ये पता चल रहा है कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर और सी स्क्वायर किसमें हो जाएँगे? ए पी में हो जाएँगे, है ना? किसमें हो जाएँगे? ए पी में हो जाएँगे। A square B square C square होंगे ए पी में, यानी कि अड़सठ का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देखेंगे, सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन में हमसे कह रहा है कि अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बात बताई थी पूरी, है ना, कि कहानी फिर से एक बार हम आपको दोहरा देते हैं क्योंकि काम आएगी इस कहानी को राइट एंगल ट्रायंगल में लेके चलिएगा। हमने आपको अभी एक दो बातें बताई थी कि अगर मान लीजिए कि हमारे पास क्या है, आर वन दिया गया है, तो आर वन बराबर होता है टू are to बराबर थ्री आर थ्री, ठीक है। प्रोपोर्शनल वैल्यू निकालेंगे इनकी तो रासा कितना आएगा, दो और तीन का छः आएगा, छः से सब में भाग देंगे तो यहाँ से हमको मिलने वाला है कितना, आर वन इक्वल टू मिल जाएगा छः, आर टू इक्वल टू मिलेगा दो तीन छः तीन, और R three is equal to कितना मिल जाएगा दो। ये मिल गया वैल्यू हमको, आर वन मिल गई, are to मिल गई, आर थ्री मिल गई। अच्छा, यहीं से शुरुआत होती है एक नई कहानी की जिसे जानना है हमको। देखिएगा, सी, सी का मान हो जाएगा तीन, भुजा सी जो हो गई वो तीन हो जाएगी, और भुजा बी जो है, सी के बाद बी आएगा, बी जो हो जाएगी वो हमारी हो जाएगी चार, और जो ए हो जाएगी वो ए हो जाएगी पाँच। ये हम एक समकोण त्रिभुज की कंडीशन से लेके चल रहे हैं, है ना, जिसमें R one R two R three का जो रेशियो होता है ये होता है, यानी कि आर वन छः होती है, are to तीन होती है, आर थ्री दो होती है। भुजाएँ हमारी हमारे सामने हैं, और जो इसकी कैपिटल आर होगी वो कितनी हो जाएगी, पाँच बटे दो हो जाएगी, कैपिटल आर पाँच बटे दो होती है, और स्मॉल are जो होती है वो वन होती है, अभी हमने निकाला भी था डेल्टा अपान एस से, ठीक है, और आर वन are to मिल ही गया है आपको पहले से ही, सब कुछ मिल गया, पूरा क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। देखिएगा, और एस जो होता है डेल्टा त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, ये हो जाएगा भाई समकोण त्रिभुज है तो चार और तीन बारह यानी कि छह हो जाएगा, और एस भी हो जाएगा इसका छह। ये आता जहां जहां काम आएगा सब जगह काम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। देखिएगा, एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to, ये ऐसे करके दिया गया है। हाँ, तो हम इस डेटा का भी इस्तेमाल करके इसे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दूसरा तरीका भी, इसका नॉर्मल तरीका भी बहुत आसान हो सकता है। एक बटे आर वन है ना, आर वन बराबर क्या होता है, delta upon S minus A, इस ब्रैकेट में आ जाइए, तो हम इसे लिख सकते हैं delta upon S minus A, तो इसे हम लिख सकते हैं एस माइनस ए बटे डेल्टा प्लस एस माइनस बी बटे डेल्टा, ये हो जाएगा। और फिर हो जाएगा एस माइनस बी बटे delta plus S minus C बटे डेल्टा, और फिर ये आ जाएगा एस माइनस सी बटे delta plus S minus A बटे डेल्टा। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे डेल्टा एलसीएम आ जाए, आ गया, तो ये डेल्टा आ गया एलसीएम, ये आ गया S minus A plus S minus B, तो two S minus A minus B, two S की जगह पे रखेंगे A plus B plus C, तो ए माइनस का ए माइनस का बी कट जाएंगे, तो यहाँ पे सिर्फ सी बचेगा, और यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ भी बचेगा ए बचेगा, ए बटे डेल्टा, और यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ बचेगा बी बटे डेल्टा। ठीक है भाई, चलो सबका मल्टीप्लाई कर लिया हमने, वो कितना आ गया ए बी सी बटे डेल्टा क्यूब, डेल्टा क्यूब। अब आर के साथ रिलेशन होता है, है ना, डेल्टा क्यूब तो हो गया, लेकिन अब आर के साथ रिलेशन निकाल लिया जाए। अच्छा ए बी सी, अच्छा ए बी सी नहीं आ रहा ऑप्शन में, तो देखिएगा आर बराबर हमने रिलेशन पढ़ा है क्या, A B C upon four delta. ठीक है, तो यहां से हमें क्या चाहिए, ए बी सी की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, चार डेल्टा आर रख लिया जाए। तो ए बी सी की जगह पे हम रख सकते हैं चार डेल्टा आर बटे डेल्टा क्यूब, एक डेल्टा काट देंगे तो ये आ जाएगा चार आर बटे डेल्टा स्क्वायर। तो उनहत्तर का जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है भैया, चलेगा, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सत्तर की तरफ। देखिएगा सत्तर में कह क्या रहा है, हम सत्तर में फिर से हम वही आपको बता रहे हैं, आपको शुरू करना है। आर वन आर टू होता है क्या हमारा, टू आर थ्री. अब तो वैल्यू याद होनी चाहिए ना। अब आर वन की वैल्यू कितनी ले लिया हमने, राइट एंगल ट्राइंगल लिया एक हमने, है ना। आर वन की वैल्यू कितनी मिल गई हमको, छः मिली थी। आर टू का मान कितना मिला था, थ्री मिला था। आर थ्री का मान कितना मिला था, टू मिला था। अच्छा, R one R two R three. और यहाँ पे जो हमको ए मिली थी, ए मिला था पाँच, बी मिला था चार, सी मिली थी तीन। ठीक है, और डेल्टा जो मिला था, डेल्टा मिला था छः, कैपिटल आर मिला था पाँच बटे दो, और एस भी मिला था छः। ठीक है, ये इतनी वैल्यू तो याद ही रहेंगी सब, दो चार बार करोगे सब याद हो जाएगा अपने आप। अब देखिएगा जिसकी वैल्यू निकालनी वो निकाला जाए, क्या लाना है। तो यह आ गया बी माइनस सी बटे R one plus C minus A बटे आर टू। भाई ये समकोण त्रिभुज को अगर सेटिस्फाइड करेगा तो सबको सेटिस्फाइड करेगा, कोई दिक्कत नहीं, वो भी तो एक त्रिभुज ही है। चलिए बी माइनस सी, तो बी कितना दिया गया है हमको, बी दिया गया है चार और ये दिया गया है तीन, है ना, तो दोनों को घटा लिया जाए तो कितना आएगा एक, बटे आर वन, आर वन का मान है हमारे पास छः plus C minus A, C है तीन और ये तो ये माइनस का दो हो जाएगा, माइनस का दो बटे आर टू, आर टू हो जाएगा तीन प्लस ए माइनस बी, तो ए माइनस बी कितना आ जाएगा, ए कितना है पाँच और ये कितना है एक, तो एक आ जाएगा, एक बटे कितना, बटे में आ जाएगा आर थ्री, आर थ्री का मान कितना है टू, एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम में कितना आ जाएगा छः, कितना हो जाएगा one minus four plus three हो जाएगा दो तिया छः, कितना आ जाएगा चार माइनस चार बटे छः, कितना आ गया जीरो बटा छः, मतलब कितना आ गया जीरो, है ना, इसकी वैल्यू कितनी आ गई जीरो। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्तर में ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे इकहत्तर, सेवेंटी वन, सेवेंटी वन में हमको वैल्यू निकालनी है इसकी, वो लिखा हुआ है A cos square C by two. A को तो चुप रह, चुपचाप रहने दीजिए, और इस कॉस है ना, तो कॉस में क्या हो जाएगा S into S minus C और divided by B A, A B या B A plus C into S into S minus A अपान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सी बी, यानी कि बी सी इक्वल टू आ जाएगा ये तीन बटे दो। अब एक छोटा सा काम करना है हमको, देखिएगा इस ए से ये ए काट देंगे, हम्म, और इस सी से ये सी काट देंगे, बी एलसीएम आया, बी एलसीएम आया, इनको करेंगे मल्टीप्लाई। देखिएगा ये कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा एस स्क्वायर, या चाहे तो एस ले लो कॉमन, देखो एस ऊपर से कॉमन आ जाएगा, है ना, एस ऊपर से कॉमन लेंगे तो देखिए एस ऊपर से कॉमन आ जाएगा और नीचे से बी कॉमन आ जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा S minus C plus S minus A equal to कितना हो जाएगा तीन बी बटा दो, ठीक है। अच्छा ये हो गया एस बटे बी, देखो यहाँ पे हो जाएगा two S minus A minus C, two S की जगह पे रखोगे A plus B plus C तो सिर्फ बी बचेगा यहाँ पे, बी बराबर कितना आ जाएगा तीन बी बटे दो। तो अब कितना हो जाएगा ये, हम चाहें तो जो इसमें ये वाली बी है ये वाली बी को काट देगा, है ना, आराम से काट देगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। चलिए अब कितना आ जाएगा भाई, अब आ जाएगा two S is equal to तीन B, two S equal to कितना आ गया तीन बी, एक ही जगह पे रख दीजिए A plus B plus C बराबर तीन बी, एक बी जाके उधर घटा दीजिए तो ए प्लस सी बराबर आ जाएगा तीन बी, यानी कि टू बी बराबर क्या आ गया ए प्लस सी, इस मीन्स क्या है ए बी सी किसमें है ए पी में है, किसमें है ए पी में है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा सेवेंटी वन का जो पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू।
सेवेंटी टू, बहत्तर। बहत्तर में कह रहा है कि अगर ए इतना है, बी इतना है, सी इतना है, then the value of R one, हमें आर वन की वैल्यू चाहिए सेवेंटी टू। ठीक है, हमें क्या करना है पहले इस त्रिभुज का, भाई आर वन है ना, आर वन बराबर हमारे पास सूत्र है, क्या होता है, delta upon S minus A, delta upon S minus A. तो डेल्टा का मतलब क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लिया जाए, तो एस पहले निकाल लिया जाए। एस बराबर कितना हो जाएगा, तेरह प्लस चौदह प्लस पंद्रह बटे कितना आ जाएगा, दो, है ना, कितना हो जाएगा, चौदह तीन बयालीस, इक्कीस आ जाएगा एस। तो डेल्टा बराबर सूत्र क्या होता है, डेल्टा बराबर हमने सूत्र पढ़ा एस, तो इक्कीस हो गया, इंटू एस माइनस ए, इक्कीस माइनस तेरह, इक्कीस माइनस तेरह का मतलब आठ, है ना, फिर इक्कीस माइनस चौदह यानी कि सात, फिर इक्कीस माइनस पंद्रह यानी कि, अरे इक्कीस माइनस चौदह हो गया तो वो कितना आ जाएगा हमारा, आ जाएगा सात ही तो आएगा, ठीक है, और ये छः आ जाएगा, इक्कीस माइनस पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, ठीक है, कैलकुलेट किया जाए, इनको थोड़ा सा ध्यान दिया जाए। इक्कीस को हम लिख सकते हैं सात गुणे तीन, और आठ को देखो ये वाला दो लगा लगा लो, सोलह लिख दीजिए, और ये सात को चुपचाप रहने दीजिए, और यहाँ पे देखिए एक तीन बचा हमारे पास, दो तीन छः था ना, दो हमने इसके साथ एडजस्ट कर दिया, ठीक है, वर्गमूल लेंगे सात आ जाएगा, एक तीन आ जाएगा निकल के, और कौन सोलह का चार आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये? सत्रह इक्कीस चौका चौरासी, है ना, डेल्टा कितना आ गया? चौरासी। आ जाओ इसके पास, रखते हैं वैल्यूज को, पुट किया जाए, डेल्टा कितना आ गया? चौरासी बटे एस माइनस ए, तो आ गया इक्कीस माइनस तेरह, तो ये आ जाएगा चौरासी बटे इक्कीस में तेरह घट गए तो कितना आ गया, ये आ जाएगा आठ, आठ आ जाएगा, काट दिया जाए, आठ इक्यानम आठ, आठ इक्यानम आठ, आठ शून्य शून्य, दशमलव लगाएंगे आठ पंचे चालीस, भाग नहीं जाएगा ना, दस दशमलव पाँच आ जाएगा, है ना, कितना एरिया आ जाएगा? दस दशमलव पाँच यूनिट स्क्वायर। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बहत्तर का जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर देखेंगे सेवेंटी थ्री यानी कि तिहत्तर। सेवेंटी थ्री में थोड़ा सा प्रॉब्लम थी, यहाँ पे ये होता है cot square A by two, cot square B by two, cot square C by two, ये था, ठीक है। चलिएगा अब देखिएगा इसी को कैलकुलेट करते हैं हम, इसी को कैलकुलेट करते हैं, यहीं से उठाते हैं, इक्वल टू ये कितना आ जाएगा, आर क्यूब को तो चुपचाप रहने दीजिए, cot square A by two है ऊपर कॉस है, ये आ जाएगा S into S minus A divided by नीचे कितना हो जाएगा एस माइनस बी और एस माइनस सी, और ये क्या हो जाएगा S into S minus B divided by नीचे कितना हो जाएगा S minus C S minus A.
हम्म ये आ जाएगा एस माइनस सी और S minus A. C by two के पास आएंगे, S into S minus C और डिवाइडेड बाई आ जाएगा एस माइनस ए और एस माइनस बी। जो कट रहा है उसे काट दिया जाए। देखते हैं यहाँ पे एस माइनस बी को एस माइनस बी से काट दीजिए, एस माइनस सी को एस माइनस सी से काट दीजिए, एस माइनस ए को एस माइनस ए से काट दीजिए। ये कितना हो गया, ये हो गया आर की पावर थ्री। और देखिए ऊपर कितना हो गया, S into S into S. ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास एस थ्री, एस की पावर थ्री बटे कितना आ जाएगा, S minus A, S minus B, S minus C, S minus A, S minus B, S minus C. ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करिए एस से, ये कितना हो जाएगा, अब ये हो जाएगा आर की घात तीन एस की घात चार बटे नीचे देखिए डेल्टा बन गया, वो भी डेल्टा का स्क्वायर है, ये डेल्टा स्क्वायर है ना, S minus A, S minus B, S minus C का होल स्क्वायर है, तो इसे बन जाएगा। अच्छा अब एक काम करते हैं यहाँ पे छोटा सा, है ना, देखिएगा यहाँ करेंगे क्या, ये अपना हमारा हो गया डेल्टा क्यूब। एक छोटा सा काम करेंगे, आर क्यूब हो गया, एस की पावर फोर हो गया ये। हम्म हम डेल्टा की जगह पे रख सकते हैं क्या, डेल्टा बराबर क्या होता है भाई, हमने पढ़ा है आर बराबर पढ़ा डेल्टा अपान एस, और अगर डेल्टा रखें तो डेल्टा की जगह पे हम आर और एस रख सकते हैं, रख दिया जाए। यहाँ पे हो जाएगा आर क्यूब और यहाँ पे हो जाएगा आर की एस की पावर फोर बटे, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, R square S square. Calculate किया जाए, दोनों काट दिया जाए तो ऊपर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा। हमने क्या किया भाई, डेल्टा की जगह पे हमने रख लिया, हम्म ठीक है, आर और एस ले लीजिए या यहीं रहने दीजिए, यही कर लीजिए। क्या था, आर क्यूब थी, ये हो गया हमारे पास आर क्यूब, ठीक है, आर क्यूब, आर क्यूब बटे एस की पावर फोर था, वो एस की पावर फोर आया था हमारे पास, है ना। अच्छा तो हमने क्या किया, क्या किया क्या था, नीचे आ गया डेल्टा स्क्वायर, नीचे का डेल्टा स्क्वायर हो गया। एक काम करते हैं, यहाँ पे डेल्टा की जगह पे एस आर ही रख देते हैं, तो एक तो ये हो जाएगा आर क्यूब और ये एस की पावर फोर हो जाएगा डिवाइडेड बाई डेल्टा की जगह हम रखेंगे आर एस, यानी कि R square S square, R square S square. Calculate करेंगे तो कट जाएगा भाई, ये आर बचेगा ऊपर एस स्क्वायर बचेगा, है ना, आर और एस स्क्वायर बचेगा, ठीक है। ये तो डेल्टा स्क्वायर ही होगा ना, S into S minus A, ऊपर एस हमने मल्टीप्लाई किया ऊपर नीचे, तो ये हो गया एस की पावर में हो जाएगा कितना, आर क्यूब हो गया और एस क्यूब था तो एस की पावर फोर हो जाएगा। अच्छा फिर देखते हैं आगे, ये आर इंटू एस क्यूब हो गया हमारा। हमने काटा इसको, यहाँ पे डेल्टा की जगह हमने रखा था आर एस, भाई आर बराबर डेल्टा अपान एस होता है, तो हमने डेल्टा की जगह पर रख दिया आर इंटू एस, तो आर स्क्वायर एस स्क्वायर काट दिया, तो ऊपर कितना बचा, आर की घातें कितनी बची दो, तो आर डेल्टा स्क्वायर आ गया। ठीक है, अच्छा हम इसे कन्वर्ट करना चाहें तो डेल्टा इंटू एस रख सकते हैं, आर की जगह पर रख दीजिए, आर बराबर कितना आ जाएगा यहाँ से डेल्टा अपान एस, तो ये आ जाएगा delta upon S into S square, ये कट जाएगा, यानी कि कितना आ जाएगा डेल्टा एस, तो यहाँ से डेल्टा एस आ गया। अच्छा यहाँ पे option number C by option C उठा लीजिए, सभी ऑप्शन को लेके कर सकते हैं, लेकिन सी वाले को हम कर रहे हैं, सी वाले से हमको ज़्यादा उम्मीदें हैं। R one R two R three, ठीक है, चलिएगा। आर वन कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा delta upon S, delta upon S minus A, delta upon S minus B, delta upon S minus C. एक काम करते हैं, ऊपर हम क्या करें, ऊपर ये क्या लिखा हुआ है, इन्होंने लिखा डेल्टा की घात तीन, अच्छा ये डेल्टा की घात तीन हो गया, एक एस का ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो नीचे बन जाएगा S into S minus A, S minus B, S minus C, यानी कि नीचे बन गया डेल्टा स्क्वायर। तो देखो काट दिया जाए इसको, एक डेल्टा ऊपर बचेगा नीचे एस, डेल्टा एस यहाँ पे आ रहा था हल करने पे, डेल्टा एस यहाँ भी आ रहा है, तो सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अच्छा अच्छा दूसरा तरीका भी था इसे करने का, है ना, हम उसको ट्रायंगल वाले मेथड से भी कर सकते थे, राइट एंगल ट्रायंगल वाले मेथड से भी इसको हम कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, है ना। हम यहीं पे वैल्यू रख देते सब और कैलकुलेट कर लेते, ये जो आता वही यहाँ पे आता, वही सेम यहाँ पे आता, R one into R three, R one का वैल्यू छः, are to का वैल्यू तीन, आर थ्री का वैल्यू दो रखने पे, है ना, वही सेम आता है यहाँ भी। आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे जैसे कि इन्होंने चौहत्तर दिया, सेवेंटी फोर क्वेश्चन नंबर दिया है, R square cot A by two cot B by two cot C by two, ये उन्होंने दिया है। करते हैं इसको, आर स्क्वायर आर की घात दो into cot A by two का मतलब हो गया कि आपके पास एस है, एस माइनस ए बटे डिवाइड में आ जाएगा एस माइनस बी और एस माइनस सी इंटू ये हो जाएगा S into S minus B और divided by S minus A और एस माइनस सी इंटू ये आ जाएगा S into S minus C divided by S minus A और एस माइनस बी। काट लिया जाए जो कट रहा है, जो बचेगा उसके बारे में सोचेंगे। भाई एस माइनस बी को एस माइनस बी से काट दिया जाए, एस माइनस ए को एस माइनस ए से काट दिया जाए, एस माइनस सी को एस माइनस सी से काट दिया जाए, बचा क्या हमारे पास? एक तो ये हो गया आर स्क्वायर इंटू, भाई ये एस क्यूब हो गया है ना, कितना हो गया एस क्यूब, एक एस का ऊपर और मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक एस का मल्टीप्लाई नीचे ऊपर करेंगे तो नीचे देखो क्या हो जाएगा, एस इंटू एक ऊपर नीचे एस का मल्टीप्लाई किया है हमने, तो एक एस ऊपर है, नीचे वाला क्या हो गया S into S minus A S minus B S minus C, यानी कि ये बन जाएगा डेल्टा स्क्वायर। क्या बनेगा? डेल्टा स्क्वायर, ठीक है।
अच्छा डेल्टा की जगह पर हमने पढ़ाना आर बराबर पढ़ाना क्या होता है? डेल्टा रहने दो, छोड़ो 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 छोड़ो, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा, ये आर स्क्वायर है ना, ये हो जाएगा आर स्क्वायर इंटू डेल्टा की घात में कितना हो जाएगा हमारा? ओ, रूट भी लगा हुआ है, रूट लगेगा ना इनमें, सब में रूट लगेगा, स्क्वायर थोड़ी है भाई, रूट भी लगेगा। ठीक है, रूट लगा लो, इसमें रूट लगा लीजिए, ये रूट हो गया, मामला उतना रहेगा, रूट के अंदर हो गया बस। आर स्क्वायर इंटू एस की पावर फोर है तो वो एस स्क्वायर हो जाएगा, अपान नीचे कितना हो जाएगा, डेल्टा, और इसे हम क्या लिख सकते हैं, आर एस, आर एस बटे डेल्टा, ऊपर स्क्वायर हो गया। अच्छा डेल्टा इसकी जगह पर हम डेल्टा स्क्वायर रख सकते हैं, बटे डेल्टा कितना आ गया, डेल्टा क्यों रख सकते हैं भाई, क्योंकि हमने पढ़ा है कि आर बराबर क्या होता है, डेल्टा अपान एस, तो डेल्टा बराबर कितना हो जाएगा, R into S, R S की जगह क्या रख दिया हमने, डेल्टा, तो डेल्टा स्क्वायर बटे डेल्टा, एक डेल्टा बचा, यानी कि चौहत्तर में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे पिचहत्तर, पिचहत्तर ये लिखा हुआ है टू ए बी बटे ए प्लस बी, ठीक है रखते हैं इसको, हम्म सारी वैल्यू पुट किया जाए, आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। देखिएगा ये आ जाएगा टू ए बी सी बटे में क्या आ गया, A plus B plus C, और रूट के अंदर देखिए सभी आ जाएंगे चुपचाप। Cos A by two, cos A by two को रखेंगे तो क्या आ जाएगा, S into S minus A बटे में क्या होता है B C into cot B by two, sorry cos B by two तो आ जाएगा एस माइनस का बी बटे में आ जाएगा हमारा ए सी, और ये आ जाएगा S into S minus C बटे में आ जाएगा सी हो गया ना ए बी। ठीक है, देखिएगा यहाँ पे S into S into S कई बार आ चुका है ना, एक दो तीन चार। ठीक है, अब अगर हम एक एस को निकाल दें, ठीक है, ये आ गया टू ए बी सी बटे में आ जाएगा हमारा A plus B plus C. एक एस इंटू एस को हम निकाल देते हैं, हमने एक एस निकाल दिया और यहाँ बचा क्या, देखो रूट के अंदर बचा एस, ऊपर S, S minus S minus B, वो डेल्टा हो जाएगा। नीचे देखो ऊपर का हमने हिसाब कर लिया भाई, एस को हमने एस की घात तीन था, एक एस एडजस्ट कर दिया डेल्टा के साथ और एस स्क्वायर का हम एस निकाल दिए, तो जो डेल्टा के साथ एस एडजस्ट हुआ वो रूट के अंदर रहा, root S into S minus S minus B S minus C, वो डेल्टा के बराबर होता है। और यहाँ पे देखो A square B square C square है, नीचे से आ जाएगा ए बी सी, तो ए बी सी को ए बी सी से काट दिया जाए। और अब क्या रखा जाए भाई, ये हो जाएगा टू एस इंटू डेल्टा बटे A plus B plus C. तो भाई टू एस की जगह पे हम रख देंगे टू एस इंटू डेल्टा बटे ये है हमारा टू एस, टू एस से टू एस काट दीजिए, A plus B plus C का मतलब क्या होता है टू एस है ना, परिमाप होता है परिमाप, तो डेल्टा आ गया। पिचहत्तर का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेवेंटी फाइव का जो सी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। और इस तरह से हमने कंप्लीट किया यूनिट टेस्ट टू पूरी तरह से कंप्लीट।